हेलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया, आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है हमारे पास क्लास ट्वेल्थ, और क्लास ट्वेल्थ में हम आज पढ़ेंगे alcohol phenol ttha ईथर। तो इस ये जो चैप्टर है हमारा, ये यूनिट नंबर सात है नए सिलेबस के अकॉर्डिंग, और आज हम इस पूरे चैप्टर को एक ही लेक्चर में इसका रिवीजन करेंगे। तो हमारे पास है यूनिट नंबर सेवन का one shot revision. क्या है? One shot revision. तो आज हमें one shot revision करना है, इस पूरे चैप्टर को एक ही लेक्चर में पूरा कवर करना है। और आप यदि पूरी बुक के one shot revision वाले लेक्चर देखना चाहते हो तो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, one shot revision class twelfth one shot revision के नाम से एक प्लेलिस्ट मिलेगी, जिसमें हमने अब तक पहले छः चैप्टर के one shot revision कर लिए हैं। और ये हमारे पास सातवां चैप्टर है यूनिट नंबर सात, जिसका नाम है alcohol phenol and ether. इसका one shot revision आज हम करने जा रहे हैं। बस आपको ध्यान ये रखना है कि आपको हर एक चीज़ को बिल्कुल ध्यान से समझते रहना है, ठीक है। लिखना कुछ नहीं है, ये one shot revision है। ये लेक्चर उन सभी बच्चों के लिए बहुत अच्छा है जिन्होंने एक बार इस चैप्टर को पूरा पढ़ रखा है और जिन्हें एग्ज़ाम में बैठना है। तो ये one shot revision है, ठीक है बेटे। स्टार्ट करें। तो आज की पढ़ाई स्टार्ट करने से पहले सभी बच्चों को गुड इवनिंग, नमस्ते, प्रणाम, आयुष्मान भवे, दीर्घायु भवे, उत्तीर्ण भवे, यशस्वी भवे, शतायु भवे। जल्दी से आज की पढ़ाई हम स्टार्ट करते हैं। आपको हर एक चीज़ को ध्यान से समझते रहना है, बस पूरा फोकस रखना। ये हमारा सातवां चैप्टर है बेटे, यूनिट नंबर सेवन, जिसका नाम है alcohol phenol and ether. Alcohol को हम ऐसे प्रदर्शित करते हैं, जब आर के आगे क्या जुड़ा होता है, ओ एच, तो इसका मतलब होता है अल्कोहल। और जब बेंजीन रिंग के ऊपर क्या होता है, ओ एच जुड़ा हुआ होता है, तो इसे कहते हैं हम फिनॉल। और जब दो एल्काइल ग्रुप के बीच में एक ऑक्सीजन आ जाए, या एक एराइल और एक एल्काइल ग्रुप के बीच में ऑक्सीजन आ जाए, या फिर दो एराइल ग्रुप के बीच में ऑक्सीजन आ जाए, तो इसे हम कहते हैं ईथर। तो आपको जनरल बात पता होनी चाहिए कि अल्कोहल को हम इस तरीके से प्रदर्शित करते हैं, फिनॉल को ऐसे, और ईथर को प्रदर्शित करने के ये तीन तरीके हैं। तो हमारा सबसे पहला टारगेट रहेगा अल्कोहल। अल्कोहल आपको पता है जब एक एल्काइल ग्रुप के साथ OH ग्रुप जुड़ जाता है तो उसे हम अल्कोहल कहते हैं। जहां R का मतलब क्या है, एल्काइल ग्रुप है, और OH का मतलब क्या है, हाइड्रोक्सी ग्रुप। हाइड्रोक्सी ग्रुप को आप अल्कोहलिक ग्रुप भी कह सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट, ध्यान से समझना। अब हम बात करेंगे अल्कोहल का वर्गीकरण। किसकी बात करेंगे? अल्कोहल का वर्गीकरण। तो अल्कोहल का वर्गीकरण का जो सबसे पहला आधार है वो है OH ग्रुप की संख्या के आधार पर। OH ग्रुप की संख्या के आधार पर हम अल्कोहल का वर्गीकरण कर सकते हैं, जिसमें सबसे पहले आता है मोनोहाइड्रिक अल्कोहल।
मोनोहाइड्रिक अल्कोहल कौन से होते हैं? मोनो माने एक, हाइड्रिक माने OH ग्रुप। इनमें एक OH ग्रुप प्रेजेंट होगा। यदि किसी अल्कोहल में केवल एक OH ग्रुप प्रेजेंट होता है तो उसे हम कहते हैं मोनोहाइड्रिक अल्कोहल। जैसे आपका ये है C S three O H, इसमें एक OH है। जैसे C two H five O H, इसमें भी एक ही OH ग्रुप है और इसमें भी एक ही OH ग्रुप है। इसका नाम आपको पता है, एक कार्बन वाला अल्कोहल है तो इसका नाम मिथाइल अल्कोहल है। दो कार्बन वाला अल्कोहल है तो इसे हम कहते हैं इथाइल अल्कोहल। और ये तीन कार्बन वाला ऐसा अल्कोहल है जिसमें बीच में OH जुड़ा हुआ है। इस ग्रुप को हम क्या कहते हैं? आइसोप्रोपाइल, आइसोप्रोपाइल अल्कोहल। यदि आपको नॉर्मल आइसो नियो में कंफ्यूजन है तो क्लास ट्वेल्थ 2024-25 की प्लेलिस्ट के शुरू के 11 लेक्चर देख लेना। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और पूरी केमिस्ट्री के बेसिक कॉन्सेप्ट सारे क्लियर हो जाएंगे। तो मोनोहाइड्रिक अल्कोहल वो होता है जिसमें एक OH ग्रुप प्रेजेंट होता है। डाईहाइड्रिक अल्कोहल उसे कहते हैं जिसमें दो OH ग्रुप प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और दोनों OH ग्रुप कहाँ होते हैं? डिफरेंट कार्बन एटम्स पर, अलग अलग कार्बन परमाणु पर दोनों OH ग्रुप प्रेजेंट हों तो उसे हम कहेंगे डाईहाइड्रिक अल्कोहल। जैसे आप इस इस कंपाउंड को देखो, इसमें दो OH ग्रुप हैं, एक तो ये है, एक तो ये है, तो ये एक डाईहाइड्रिक अल्कोहल है, इसे हम कहते हैं इथाइलिन ग्लाइकोल, ठीक है, इथाइलिन ग्लूकोल। अब इसे देखो यहाँ, इसमें कितने OH हैं? दो ही OH हैं, इसे हम कहते हैं प्रोपेन वन टू डाईओल। देखो यहाँ जो ये नोट लिखा हुआ है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या लिखा हुआ है देखो, इसमें लिखा हुआ है कि एक कार्बन के ऊपर एक OH है तो वो स्टेबल होगा। यदि एक कार्बन के ऊपर दो OH हैं, देखो एक OH ये रहा, एक ये रहा, यदि दो OH ग्रुप एक कार्बन एटम के ऊपर अटैच हो जाते हैं तो ये जो भी यौगिक होगा, जो स्पीसीज है, वो स्टेबल नहीं होगा। नीचे लिखा हुआ है अनस्टेबल। इसमें से इस तरीके से क्या निकल जाएगा? H2O निकल जाएगा। इसमें से ये निकल गया H2O, तो C के साथ डबल बॉन्ड से ऑक्सीजन जुड़ेगा तो हम कार्बोनिल कंपाउंड हमें मिलेगा। कार्बोनिल कंपाउंड की ये पहचान होती है कि कार्बोनिल कंपाउंड में ऐसा ग्रुप प्रेजेंट होता है। तो यदि एक कार्बन के ऊपर दो OH हैं तो उसे स्टेबल होने के लिए H2O निकालकर कार्बोनिल कंपाउंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा अपने आप को। और यदि एक कार्बन के ऊपर तीन OH हैं तो ये भी अनस्टेबल होता है। इसमें से भी देखो क्या निकल रहा है, H2O, H2O निकल जाएगा और H2O निकलने से COOH यानी ये बनेगा कार्बोक्सिलिक एसिड। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है, आपको सिखाई थी फ्रेश लेक्चर में ये बात बहुत अच्छे तरीके से। नेक्स्ट आगे चलते हैं। देखो तीसरा होता है बेटे ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल, जिसमें तीन OH ग्रुप प्रेजेंट होते हो। जैसे देखो इसमें तीन OH ग्रुप प्रेजेंट है, इसका नाम होता है ग्लिसरॉल या ग्लिसरीन भी कह सकते हो या प्रोपेन वन टू थ्री ट्राइओल कह सकते हो। फिर एक होता है polyhydric alcohol, poly means many, तीन से अधिक OH ग्रुप प्रेजेंट होते हैं पॉलीहाइड्रिक अल्कोहल में। जैसे इस कंपाउंड को देखो कितने OH हैं, एक दो तीन चार पाँच छः हैं। तो hexane one two three four five six hex ol, hex माने छः, ऑल माने OH ग्रुप। तो मोनोहाइड्रिक, डाईहाइड्रिक, ट्राईहाइड्रिक और पॉलीहाइड्रिक अल्कोहल, पता चल गया। ये वर्गीकरण था on the basis of number of OH group present in in alcohol. अब हम आगे बात करते हैं कार्बन परमाणु की प्रकृति के आधार पर। कार्बन परमाणु की प्रकृति का मतलब वो वाला कार्बन परमाणु जिसके ऊपर OH ग्रुप प्रेजेंट होता है। जिस कार्बन के ऊपर OH ग्रुप जुड़ा होता है उस कार्बन परमाणु की प्रकृति की बात हम कर रहे हैं। इसके आधार पर पहला होता है प्राइमरी अल्कोहल। प्राइमरी अल्कोहल की खासियत यह होती है कि OH ग्रुप प्राइमरी कार्बन से अटैच होता है। देखो यहाँ इस OH ग्रुप को देखो, इस प्राइमरी कार्बन से अटैच है, तो मिथाइल अल्कोहल एक प्राइमरी अल्कोहल है। इस OH को देखो, ये भी, ये कार्बन कैसा है, प्राइमरी कार्बन है। यदि आपको प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी कार्बन समझ में नहीं आते हैं तो क्या हैं, तो आपके पास एक बहुत बढ़िया तरीका है। आप क्लास ट्वेल्थ 2024-25 की जो प्लेलिस्ट है उसके शुरू के 11 लेक्चर देख लो, ये चीज़ भी आपको समझ में आ जाएगी कि नॉर्मल, आइसो, नियो क्या होता है और प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी और क्वाटरनरी कार्बन एटम क्या होते हैं। यहाँ इस OH को देखो तो ये OH भी प्राइमरी कार्बन से ही अटैच है, इसलिए इस अल्कोहल को जिसे आप आइसोब्यूटाइल अल्कोहल कहोगे ये भी एक प्राइमरी अल्कोहल है और ऊपर ये इथाइल अल्कोहल भी एक प्राइमरी अल्कोहल है। तो प्राइमरी अल्कोहल वे होते हैं जिनमें OH group primary carbon atom से अटैच होता है। फिर आते हैं सेकेंडरी अल्कोहल। प्राइमरी अल्कोहल को आप प्राथमिक अल्कोहल कह सकते हो, सेकेंडरी अल्कोहल को आप द्वितीयक अल्कोहल कह सकते हो। द्वितीयक अल्कोहल में OH group secondary carbon atom से अटैच होता है, यानी द्वितीयक कार्बन परमाणु से। जैसे इस OH को देख लो, इस कार्बन परमाणु से अटैच है और ये कार्बन परमाणु डायरेक्टली दो कार्बन से अटैच है, इसलिए ये सेकेंडरी कार्बन एटम है। तो इसका मतलब आइसोप्रोपाइल अल्कोहल या सेकेंडरी प्रोपाइल अल्कोहल एक सेकेंडरी अल्कोहल है। इस कंपाउंड में देखो ये OH ग्रुप जिस कार्बन एटम से अटैच है वो एक सेकेंडरी कार्बन है, क्योंकि ये डायरेक्टली दो कार्बन से अटैच है। तो आपका सेकेंडरी ब्यूटाइल अल्कोहल भी एक सेकेंडरी अल्कोहल है, ठीक है। सेकेंडरी अल्कोहल के बाद नेक्स्ट आता है हमारा टर्सरी अल्कोहल। इसमें OH ग्रुप तृतीयक कार्बन परमाणु से अटैच होता है, टर्सरी कार्बन एटम से अटैच होता है। जैसे इस कंपाउंड को देखो, इसमें OH इस कार्बन से अटैच है और ये कार्बन एक टर्सरी कार्बन है जो डायरेक्टली तीन कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है। तो टर्सरी ब्यूटाइल अल्कोहल एक टर्सरी अल्कोहल है। आई समझ में बात। उसके बाद आता है, पहला वर्गीकरण देखा हमने OH ग्रुप की संख्या के आधार पर, दूसरा देखा OH ग्रुप जिस कार्बन एटम से अटैच है उस कार्बन एटम की प्रकृति के आधार पर।
उसके बाद तीसरा आता है हाइड्रोकार्बन की प्रकृति के आधार पर कि जो हमारा जो हमारा अल्कोहल है उसमें एक आर है और ओ एच है। ये जो एल्काइल ग्रुप है ना, इसे मैं हाइड्रोकार्बन कह सकता हूँ। तो इसकी प्रकृति के आधार पर भी आप अल्कोहल का वर्गीकरण कर सकते हो। जैसे संतृप्त अल्कोहल, इनमें एकल बंद होते हैं, यानी जो एल्काइल ग्रुप है ना ये वाला, इसमें सारे सिंगल बॉन्ड होंगे। जैसे इसे देखो C S three O H single bond है, मिथाइल अल्कोहल एक संतृप्त अल्कोहल है यानी सैचुरेटेड अल्कोहल है। इसे देखो C S three C S two O H ethyl alcohol, इसमें भी सारे सिंगल बॉन्ड है, तो इथाइल अल्कोहल भी एक संतृप्त अल्कोहल है। C S two O H single bond C S two O H, इसमें भी सिंगल बॉन्ड है, तो इथाइलिन ग्लूकोल भी एक क्या है, संतृप्त अल्कोहल है। तो संतृप्त अल्कोहल वो होता है जिसमें एल्काइल ग्रुप में या हाइड्रोकार्बन कैसे होते हैं, सिंगल बॉन्डेड होते हैं। फिर एक होता है असंतृप्त अल्कोहल, इनमें डबल या ट्रिपल बॉन्ड होते हैं, डबल या ट्रिपल बॉन्ड होते हैं असंतृप्त अल्कोहल में। जैसे आप इसे देखो, इस इस वाले ग्रुप को देखो, इतना डबल बॉन्ड है ना, तो विनाइल अल्कोहल एक असंतृप्त अल्कोहल यानी अनसेचुरेटेड अल्कोहल है, और इसमें एल्काइल ग्रुप ये है, इसमें भी डबल बॉन्ड आ गया, देखो ये क्या है, डबल बॉन्ड। तो एलाइल अल्कोहल भी एक क्या है, असंतृप्त अल्कोहल। तो ऐसे होते हैं असंतृप्त अल्कोहल। अब चलते हैं आगे, अब हमें सीखना है नोमेनक्लेचर ऑफ अल्कोहल। तो नोमेनक्लेचर ऑफ अल्कोहल का मतलब अल्कोहल का नामकरण हम कैसे करते हैं। नामकरण की पहली पद्धति है सामान्य पद्धति या निरर्थक पद्धति या कॉमन मेथड और ट्राइवियल सिस्टम ऑफ नोमेनक्लेचर। इसमें क्या होता है, आपको नाम लिखना होता है एल्काइल अल्कोहल की तरह। सामान्य पद्धति का शॉर्टकट है एल्काइल अल्कोहल। कैसे, एल्काइल अल्कोहल ऐसे लिखते हैं नाम हम, एल्काइल अल्कोहल, ठीक है। एल्काइल की जगह एल्काइल ग्रुप आ जाएगा, जैसे मिथाइल, इथाइल, प्रोपाइल, ब्यूटाइल। जैसे सी एस थ्री ओ एच है, इसे देख लो, सी एस थ्री ओ एच को एक कार्बन है तो मिथाइल ही तो कहोगे आप एल्काइल की जगह, मिथाइल अल्कोहल। जैसे दो कार्बन वाला अल्कोहल है तो क्या नाम हो जाएगा, दो कार्बन वाले एल्काइल ग्रुप को हम कहते हैं इथाइल, इथाइल अल्कोहल। ये तीन कार्बन वाला अल्कोहल है और ये भी एक तीन कार्बन वाला अल्कोहल है, दोनों में डिफरेंस है। इसमें तो जुड़ा है ओ एच यहाँ, इसमें ओ एच यहाँ जुड़ा है, तो ये जो तीन कार्बन वाला एल्काइल होता है इसे प्रोपाइल कहते हैं। तो ये वाला प्रोपाइल और ये वाला प्रोपाइल दोनों में डिफरेंस है। इस प्रोपाइल के तो इधर बॉन्ड है और इस प्रोपाइल के नीचे यहाँ बॉन्ड है, तो वो वाला प्रोपाइल तो है नॉर्मल प्रोपाइल और ये है आइसोप्रोपाइल। तो ऊपर वाला होगा नॉर्मल प्रोपाइल अल्कोहल, नीचे वाला होगा आइसोप्रोपाइल अल्कोहल। यदि आपको नॉर्मल प्रोपाइल, आइसोप्रोपाइल और नियो प्रोपाइल समझ में नहीं आता है तो आप क्लास ट्वेल्थ 2024-25 की जो प्ले लिस्ट है उसके शुरू के 11 लेक्चर देख लो, ये चीज़ भी आपको क्लियर हो जाएगी कि नॉर्मल, आइसो, नियो, एल्काइल का मतलब क्या होता है। ठीक है, अब इसे देख लो जरा ध्यान से।
इसमें OH जुड़ा हुआ है इस कार्बन के ऊपर जो एक टर्सरी कार्बन है। तो और कार्बन कितने हैं? एक दो तीन चार, एक दो तीन चार कार्बन है। चार कार्बन वाले एल्काइल को आप कहते हो ब्यूटाइल, पर ये नॉर्मल ब्यूटाइल नहीं है, ये आइसोब्यूटाइल नहीं है, ये, ये जो है ब्यूटाइल ग्रुप ऐसा है कि इसमें OH यहाँ जुड़ा हुआ है, तो आप इसे थ्री डिग्री ब्यूटाइल अल्कोहल कह सकते हो। और यहाँ देखो क्या नाम है इसका, इसका नाम है इथाइलिन ग्लाइकोल। क्या नाम है? इथाइलिन ग्लाइकोल। ठीक है, समझ में आई बात, इथाइलिन ग्लाइकोल। अब यहाँ कुछ बच्चे पूछते हैं सर इथाइलिन क्यों कहा, ईन तो वहाँ लगता है जहाँ डबल बॉन्ड आता हो। जब इसमें OH नहीं था और यहाँ भी OH नहीं था तो बीच में डबल बॉन्ड ही था, यानी इथाइलिन से ही बनने वाली चीज़ है ये, इथाइलिन का डेरिवेटिव है, इथाइलिन का व्युत्पन्न है। तो कुल मिला के बात यह है एल्काइल अल्कोहल, ये ध्यान रखो एल्काइल अल्कोहल। जैसे इसे देखो, इसमें कितने, यहाँ डबल बॉन्ड था कभी, यदि डबल बॉन्ड था तो इसका नाम था प्रोपाइलीन। क्या नाम था? प्रोपाइलीन। और जब दो OH जुड़ जाते हैं तो उसे ग्लाइकोल कहते हैं, इसका नाम है प्रोपाइलीन ग्लाइकोल। अब इसे देखो, इसमें क्या है आपका, यहाँ OH है, यहाँ OH है, तो कितने मिथाइलिन है इसमें? एक ये, एक ये और एक ये, ट्राई मिथाइलिन ग्लाइकोल। ठीक है, इसे देखो, एक दो तीन चार, टेट्रामिथाइलिन ग्लाइकोल। ग्लाइकोल कब लगता है? जब दो OH ग्रुप होते हैं। और इसका पूरा फेमस नाम जो है सामान्य पद्धति में, इसका नाम होता है ग्लिसरॉल। ग्लिसरॉल कह दो या ग्लिसरीन भी आप इसे कह सकते हो। तो ये तो हुई सामान्य पद्धति। अब आ जाते हैं हम, ये वाली पद्धति बच्चों के बहुत कम समझ में आती है, व्युत्पन्न पद्धति या कार्बिनॉल पद्धति या डेरिवेटिव सिस्टम या कार्बिनॉल सिस्टम। इसे ध्यान से समझ लेना क्योंकि ये पद्धति बच्चों के बहुत कम समझ में आती है। इसमें क्या होता है, हमें ध्यान रखना है, एक कार्बन वाला जो अल्कोहल है उसे हम कार्बिनॉल कहते हैं। एक कार्बन वाले अल्कोहल को क्या कहते हैं? कार्बिनॉल। अब ये अल्कोहल दो कार्बन वाला है, पर इतना हिस्सा तो कार्बिनॉल है ना, और ये क्या है? सी एस थ्री, जिसे आप मिथाइल कह सकते हो, तो इसका नाम हो जाएगा मिथाइल कार्बिनॉल। अब ये तो कार्बिनॉल है जो हमने बॉक्स में बंद करा, एक मिथाइल ये है और एक मिथाइल ये है, डाई मिथाइल कार्बिनॉल तो लिखना ही है। और यहाँ देखना एक दो तीन, ट्राई मिथाइल, ट्राई मिथाइल और कार्बिनॉल तो यह है ही इतना हिस्सा। अब बताओ, जब एक कार्बन के साथ OH जुड़ा होता है तो उसे कार्बिनॉल कहते हैं, जो हमने बॉक्स में बंद कर रखा है। बाकी जो है उसे अल्काइल कह दो, methyl carbinol, di methyl carbinol, tri methyl carbinol.
तो ये है कार्बिनॉल सिस्टम, और ये जो सिस्टम अब हमारे सामने है इसे हम कहते हैं आईयूपीएसी सिस्टम। इसके बारे में आपको बताइए, आईयूपीएसी पद्धति सबसे ज़्यादा फेमस है। इस दुनिया में कोई भी ऐसा कार्बनिक यौगिक नहीं है जिसका नाम आईयूपीएसी पद्धति ना बता सकती हो। ये बात तो पता है आपको अच्छे से। आईयूपीएसी पद्धति हर एक यौगिक का नाम बता सकती है विदाउट एनी प्रॉब्लम। तो आईयूपीएसी कहती है तो हमें नाम ऐसे लिखना है एल्केनॉल, जैसे मिथेनॉल, इथेनॉल, प्रोपेनॉल, ब्यूटेनॉल, ठीक है। <clears throat> जैसे इसका नाम क्या है, एक कार्बन वाला एल्कोहल है तो मीथेनॉल, इसमें कितने कार्बन है, दो कार्बन वाला एल्कोहल है तो इथेनॉल। अब ये तीन कार्बन वाला है और ये भी तीन कार्बन वाला है, ठीक है। वैसे तो हम मुझे पता है, आप बता दोगे कि सामान्य पद्धति में इसका नाम नॉर्मल प्रोपाइल अल्कोहल है, इसका आइसोप्रोपाइल अल्कोहल है। पर आईयूपीएसी नहीं कहती कि आप नॉर्मल आइसो नियो शब्दों का प्रयोग करो, प्राइमरी सेकेंडरी टर्सरी शब्दों का प्रयोग करो। आईयूपीएसी में normal iso neo primary secondary tertiary शब्दों का प्रयोग नहीं होता है। तो इसमें आपको देखना है कि OH कहाँ अटैच है, पहले कार्बन पर अटैच है तो हमें पता है इसका नाम प्रोपेनॉल है, पर हम लिखेंगे प्रोपेन यानी तीन कार्बन के पहले कार्बन पर OL यानी OH ग्रुप अटैच है, प्रोपेन वन ऑल। कुछ बच्चे इसे वन प्रोपेनॉल भी लिख देते हैं, कुछ लिख देते हैं प्रोपेनॉल वन, पर जो नाम मैं आपको नोट्स में लिखवा रहा हूँ ये सबसे बेस्ट नाम है, प्रोपेन वन ऑल। अब देखो ये भी प्रोपेनॉल है पर इसके दूसरे कार्बन पर अटैच है OH ग्रुप, तो इसका नाम हो जाएगा प्रोपेन टू ऑल। अब इसे देखो जरा, इसमें क्या है, चार कार्बन वाला है तो ब्यूटेनॉल है, पर दूसरे कार्बन पर OH है। नंबरिंग उधर से करनी चाहिए जिधर से नज़दीक पड़ रहा हो ग्रुप। तो इसका नाम ब्यूटेनॉल में आप लिखोगे ब्यूटेन टू ऑल, यानी ब्यूटेन चार कार्बन में से दूसरे कार्बन पर OH ग्रुप है। अब इसे देखो C H two O H single bond C H two O H है, इसका मतलब इसका नाम हो जाएगा दो कार्बन है तो इथेनॉल है, पर पहले और दूसरे दोनों पर OH ग्रुप प्रेजेंट है, तो इथेनॉल ना लिखकर आप इथेन और ऑल के बीच में लिखोगे one two di, ethane one two di ol. अब इसे देख लो, ये क्या है, ब्यूटेनॉल, पर इसमें ब्यूटेनॉल के पहले कार्बन पर और तीसरे कार्बन पर OH है, डाई ऑल है, तो butane one three di ol, butane one three di ol. और ये चीज़ हमने एक्सप्लेन करी थी, यदि एक कार्बन के ऊपर एक OH है तो स्टेबल है, दो है तो अनस्टेबल, तीन है तो अनस्टेबल। दो OH है तो उनमें से भी एच टू ओ रिमूव होगा और तीन है तो इसमें से भी एच टू ओ रिमूव होगा स्टेबिलिटी प्राप्त करने के लिए। नेक्स्ट देखो, थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं।
मतलब इसमें हम सामान्य नाम भी लिखेंगे और आईयूपीएसी भी लिखेंगे। जैसे C S three O H, C S three O H का सामान्य नाम होता है मिथाइल अल्कोहल और आईयूपीएसी में होता है मीथेनॉल, और आप इसे कार्बिनॉल भी कह सकते हो। ठीक है, तीनों नाम बहुत इस्तेमाल होते हैं इसके। इसे देखो C S three C S two C S two O H, normal propyl है, नॉर्मल प्रोपाइल अल्कोहल सामान्य नाम है और प्रोपेन वन ऑल आईयूपीएसी नाम है। इसे देखो जरा, तीन कार्बन है और OH जुड़ा हुआ है दूसरे कार्बन पर, तो ये आइसोप्रोपाइल ग्रुप है ना, आइसोप्रोपाइल अल्कोहल या प्रोपेन टू ऑल, सामान्य नाम आईयूपीएसी नाम है प्रोपेन टू ऑल। इसे देख लो आप, इसमें OH ग्रुप अटैच है, ये चार कार्बन है तो normal butyl, normal butyl alcohol या ब्यूटेन वन ऑल, सामान्य नाम नॉर्मल ब्यूटाइल अल्कोहल होगा, आईयूपीएसी नाम होगा ब्यूटेन वन ऑल। अब इसे देखो, ये भी ब्यूटेनॉल है, पर इसमें जो है आपका ये जो OH ग्रुप अटैच है वो सेकेंडरी कार्बन पर अटैच है, आप इसे सेकेंडरी ब्यूटाइल अल्कोहल कह सकते हो, आईयूपीएसी में ब्यूटेन टू ऑल कह सकते हो क्योंकि OH ग्रुप दूसरे कार्बन पर अटैच है। ठीक है ना। नेक्स्ट देखो, यहाँ आपको दिखाई दे रहा है कि भाई कार्बन परमाणु की सबसे बड़ी श्रृंखला ये है और OH ग्रुप यहाँ है, तो वन टू थ्री कर दिया हमने, टू मिथाइल। यदि सामान्य नाम लिखोगे तो सामान्य नाम है इसका आइसोब्यूटाइल अल्कोहल। ये जो पूरा ग्रुप है ना जो बॉक्स में बंद कर रखा है, इसे हम कहते हैं आइसोब्यूटाइल, आइसोब्यूटाइल अल्कोहल इसका नाम है। और यदि आईयूपीएसी में जाते हो तो टू मिथाइल लिखना पड़ेगा, टू साइड चेन की तरह बिहेव करेगा, टू मिथाइल और प्रोपेनॉल, प्रोपेन वन ऑल क्योंकि पहले कार्बन पर OH है। यदि इस कंपाउंड को आप देखते हो तो इस कंपाउंड में ये जो पूरा ग्रुप है इसे हम कहते हैं टर्सरी ब्यूटाइल ग्रुप, जो बॉक्स में बंद कर रखा है, टर्सी टर्सरी ब्यूटाइल अल्कोहल या तृतीयक ब्यूटाइल अल्कोहल कह सकते हो। और आईयूपीएसी में नंबरिंग वन टू थ्री कर दी हमने, two methyl propane two ol, two methyl propane two ol. इसका नाम सामान्य पद्धति में याद रख लेना जरूर, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी आवश्यकता पड़ती है बहुत ज़्यादा। इसका नाम होता है सामान्य पद्धति में ग्लिसरॉल या ग्लाइसीरॉल या ग्लिसरीन। आईयूपीएसी में ये प्रोपेनॉल है, प्रोपेन वन टू थ्री ट्राइऑल। ठीक है, पहले दूसरे और तीसरे कार्बन पर तीन क्या हैं, OH ग्रुप। चलो नेक्स्ट देखते हैं। अब हम बात करेंगे अल्कोहल में समावयवता की। जब हम अल्कोहल में समावयवता की बात करते हैं तो सबसे पहले आती है श्रृंखला समावयवता या चैन आइसोमेरिज्म हमें देखने को मिलती है, जिसमें अणुसूत्र तो यौगिकों का एक जैसा होगा पर कार्बन परमाणुओं की श्रृंखला अलग-अलग तरह की होगी। जैसे देखो ये भी चार कार्बन वाला अल्कोहल है और ये भी चार कार्बन वाला अल्कोहल है। पर दोनों में डिफरेंस क्या है? इसमें तो सीधी श्रृंखला है, इसमें साइड चेन निकल रही। ये तो नॉर्मल ब्यूटाइल अल्कोहल है, ये है आइसोब्यूटाइल अल्कोहल, ठीक है ना। उसके बाद दूसरी आती है समावयवता, स्थान समावयवता या पोजीशन आइसोमेरिज्म। इसमें क्या होता है कि अणुसूत्र तो एक जैसा होगा, क्रियात्मक समूह भी एक जैसा है, OH है, इसमें भी OH है, पर क्रियात्मक समूह का स्थान अलग अलग है। जैसे यहाँ OH जुड़ा हुआ है पहले कार्बन पर, जबकि यहाँ OH जुड़ा हुआ है दूसरे कार्बन पर, तो क्रियात्मक समूह का स्थान बदल गया, इसलिए इन दोनों को कहते हैं कि दोनों एक दूसरे के स्थान समावयवी हैं, और इस घटना को हम कहते हैं स्थान समावयवता। इसका नाम होगा प्रोपेन वन ऑल और इसका नाम होगा प्रोपेन टू ऑल। इसमें OH पहले कार्बन पर है, उसमें OH दूसरे कार्बन पर है, तो हमारे क्रियात्मक समूह का स्थान बदल गया है। चलो नेक्स्ट, क्रियात्मक समूह समावयवता, फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म। इसमें क्रियात्मक समूह बदल जाता है। जैसे इसमें देखो यहाँ क्रियात्मक समूह OH है और इसमें O है, यहाँ तो अल्कोहल है और वहाँ ईथर है, इथाइल अल्कोहल और डाई मिथाइल ईथर। ये चीज़ Class 11th में भी पढ़ाई थी आपको, जब समावयवता पढ़ानी शुरू करी थी तो समावयवता की परिभाषा में यही एग्जाम्पल बताता हूँ मैं हर बार, ठीक है। तो समावयवता में यही एग्जाम्पल बताया जाता है कि जब दो या दो से अधिक यौगिकों के अणुसूत्र एक जैसे हों पर उनके कुछ गुण अलग अलग हों, जैसे यहाँ क्रियात्मक समूह अलग अलग है, इसलिए इन दोनों को एक दूसरे के क्रियात्मक समूह समावयवी कहा जाएगा और इस घटना को कहेंगे हम क्रियात्मक समावयवता कह दो या क्रियात्मक समूह समावयवता कह दो, एक ही बात है। उसके बाद हमने बेसिक सारी चीज़ें क्लियर कर ली अल्कोहल की। अब आते हैं अल्कोहल के निर्माण की विधियों पर। तो हेडिंग है हमारा अल्कोहल के निर्माण की विधियाँ। अल्कोहल के निर्माण की विधियों में सबसे पहले है आर एक्स के जल अपघटन द्वारा। आर एक्स तो जानते हो, एल्काइल हैलाइड या हेलो एल्केन, जो इससे पहला चैप्टर था। यदि आप आर एक्स के ऊपर जलीय एन ए ओ एच का रिएक्शन कराते हो, ये आपका आर एक्स है, यह है जलीय एन ए ओ एच, या ए जी ओ एच का रिएक्शन करा देते हो, तो यहाँ से एन ए, यहाँ से एक्स निकल गया, या तो एन ए एक्स निकलेगा या ए जी एक्स निकलेगा। कुल मिला के बात यह है जो एक्स यहाँ से निकलेगा उसकी जगह ओ एच आ जाएगा, चाहे यहाँ से आए चाहे यहाँ से आए, तो आपको क्या मिल जाएगा, अल्कोहल आर ओ एच। जैसे इसका एक एग्जाम्पल है हमारे पास C two H five B R है, इसके ऊपर जब ए जी ओ एच का रिएक्शन करोगे तो बीच में से क्या निकल गया, ए जी बी आर निकल गया, और आपको क्या मिल गया, सी टू एच फाइव के ऊपर O H, A G B R side product है। नम सिल्वर ऑक्साइड यदि आपको याद रहता है तो यहाँ लिख देना नम सिल्वर ऑक्साइड, ठीक है। अभी यहाँ एक लिखा हुआ है नोट, ध्यान से देखो जरा इस नोट को, इंपॉर्टेंट है ये, बहुत आता है इसमें से क्वेश्चन परीक्षा में। एल्काइल हैलाइड के जल अपघटन से अल्कोहल के अल्कोहल के साथ एल्कीन भी बन जाता है। यदि आप एल्काइल हैलाइड यानी आर एक्स का यदि जल अपघटन करोगे ना, तो हमने देखा दोनों रिएक्शन में अल्कोहल बन गया, पर अल्कोहल के साथ डबल बॉन्डेड हाइड्रोकार्बन यानी एल्कीन भी बन जाता है, जिसका क्रम निम्नलिखित है। क्या क्रम है देखो जरा भाई, यदि आपके पास तृतीयक आर एक्स है, टर्सरी एल्काइल हैलाइड है, तो इससे double bonded hydrocarbon that is alkene बनने के चांस बहुत ज़्यादा हैं। सेकेंडरी एल्काइल हैलाइड से एल्कीन बनने के चांस थोड़े कम है और प्राइमरी एल्काइल हैलाइड से एल्कीन बनता ही नहीं है, सही बताऊं तो। ये जो दोनों एग्जाम्पल हमने लिए ना, आर एक्स और C two H five B R, ये दोनों प्राइमरी आर एक्स के एग्जाम्पल थे, इसलिए इनसे अल्कोहल ही बना है, इनसे आपका एल्कीन नहीं बना है। यदि आप सेकेंडरी लोगे या टर्सरी लोगे तो एल्कीन भी बनेगा साथ में ज़रूर, पक्की बात है। देखो यहाँ देख लो, इस रिएक्शन में देखते हैं कि क्या हो रहा है। यदि इन रिएक्शंस को आप देखते हो ऊपर वाले को, तो ये हमारे पास कार्बन के ऊपर, जिस कार्बन के ऊपर बी आर अटैच है ना, वो कार्बन टर्सरी है, तो मैं इसे कह सकता हूँ कि ये टर्सरी आर एक्स है, टर्सरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड इसे कहते हैं। यदि आप इसे गर्म करोगे के ओ एच के साथ, जलीय के ओ एच के साथ इसका जल अपघटन करोगे, तो हमें पता है यहाँ से के बी आर निकलेगा। पर के बी आर निकलने के साथ साथ क्या होता है, यहाँ से एच और यहाँ से ओ एच भी निकल जाता है, एच टू ओ निकल गया। और एच टू ओ निकलने से यदि यहाँ से के बी आर निकला, बी आर ने जगह छोड़ी, तो ओ एच यहाँ आएगा इसकी जगह, तो आपको ये तो मिलेगा ही, अल्कोहल तो मिलेगा ही। देखो अल्कोहल मिल गया, इसका नाम टर्सरी ब्यूटाइल अल्कोहल है। पर अल्कोहल के अलावा और क्या होता है कि ये निकलने के साथ साथ कहीं कहीं यहाँ से ओ एच, यहाँ से एच निकल के एच टू ओ निकल जाता है। और यदि यहाँ से एच निकल गया ना, यहाँ एक संयोजकता कार्बन की कम होगी और यहाँ से बी आर निकला ही है, यहाँ संयोजकता कम, तो इन दोनों के बीच क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड। ये आ गया डबल बॉन्ड, ये बन गया आपका एल्कीन टू मिथाइल प्रोपीन। ये ज़्यादा मात्रा में बनेगा, ये कम मात्रा में बनेगा। यदि आपके पास क्या है, यदि आपके पास टर्सरी आर एक्स है, टर्सरी आर एक्स है तो ज़्यादा मात्रा में आपको क्या मिलेगा, डबल बॉन्ड वाला एल्कीन यानी हाइड्रोकार्बन मिलेगा, और कम मात्रा में मिलेगा आपको अल्कोहल। ऐसा कब होता है, जब टर्सरी आर एक्स के ऊपर आप रिएक्शन कराते हो के ओ एच की या ए जी ओ एच की, यानी जल अपघटन कराते हो। सेकेंडरी का देख लो एक एग्जांपल, ये कार्बन सेकेंडरी है ना, आइसोप्रोपाइल ब्रोमाइड, या आप इसे सेकेंडरी प्रोपाइल ब्रोमाइड भी कह सकते हो। यदि इसका आप के ओ एच से जल अपघटन करते हो तो यहाँ भी के बी आर निकलेगा, ठीक है, यहाँ से एच और यहाँ से ओ एच, एच टू ओ। यदि खाली के बी आर निकला तो अल्कोहल मिल जाएगा आपको, आइसोप्रोपाइल अल्कोहल मिल गया आपको।
और यदि के बी आर के साथ साथ यहाँ से एच यहाँ से ओ एच भी निकलेगा तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ से एच निकल गया और यहाँ भी संयोजकता, यहाँ डबल बॉन्ड मिल जाएगा, ये मिल गया डबल बॉन्ड प्रोपीन। तो यदि आप सेकेंडरी आर एक्स के ऊपर जल अपघटन कराते हो तो आपको आधा तो मिलता है अल्कोहल और आधा मिलता है एल्कीन, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट दोनों बनेंगे। पर यदि आपके पास प्राइमरी अल्कोहल है जैसे मिथाइल अल्कोहल या methyl sorry primary R X है जैसे मिथाइल ब्रोमाइड C S three B R, इसका जल अपघटन जब भी कराओगे तो एक ही चांस है भाई के बी आर निकलेगा यहाँ से और आपको हंड्रेड परसेंट मिथाइल अल्कोहल मिलेगा। तो ये तीनों रिएक्शन आपको फ्रेश लेक्चर में बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करी थी कि यदि आप प्राइमरी आर एक्स के ऊपर जल अपघटन करते हो तो आपको हंड्रेड परसेंट अल्कोहल मिलेगा। यदि आप सेकेंडरी आर एक्स के ऊपर जल अपघटन करते हो तो आपको फिफ्टी परसेंट तो मिलेगा अल्कोहल और फिफ्टी परसेंट मिलेगा आपको एल्कीन। और यदि आपके पास टर्सरी आर एक्स है उसका जल अपघटन करते हो तो आपको अल्कोहल कम मात्रा में मिलेगा और एल्कीन मिलेगा अधिक मात्रा में। ये सवाल आ जाता है पेपर में, जब कोई पेपर सेटर बहुत खतरनाक होता है ना तो वो ऐसे ही क्वेश्चन देता है जहाँ तक बच्चा पहुँचता ही नहीं है, बस यहाँ तक तो बच्चा पहुँचता ही नहीं है, इसलिए ध्यान रखना, इसे पक्का करके जाना। दूसरा तरीका है ईथर के जल अपघटन से। यदि आपके पास ईथर है आर ओ आर, इसका आप जल अपघटन करा देते हो तो आपको पता है यहाँ से बॉन्ड टूट जाएगा, यहाँ एच यहाँ ओ एच, तो मिल गया, देखो अल्कोहल मिल गया और ये भी अल्कोहल मिल गया, ठीक है। जैसे हमने यहाँ डाई मिथाइल ईथर लिया है C S three O C S three, इसका जब जल अपघटन कराओगे डाई मिथाइल ईथर का तो ये बॉन्ड टूट जाएगा, इधर एच उधर ओ एच, तो ये मिल गया आपका सी एस थ्री ओ एच और सी एस थ्री ओ एच, दो अणु सी एस थ्री ओ एच यानी मिथाइल अल्कोहल या मिथेनॉल के आपको मिल गए। यहाँ जो ये लिखा हुआ है ना एच पॉजिटिव एच पॉजिटिव, यानी माध्यम थोड़ा सा क्या है, अम्लीय। जैसे आपका इथाइल मिथाइल ईथर है C two C S three single bond O single bond C two H five, यदि इसका जल अपघटन करोगे अम्लीय माध्यम में तो ये बॉन्ड टूट जाएगा, इधर एच इधर O H, C S three O H और C two H five O H का मिक्सचर मिलेगा, यानी मिथेनॉल और इथेनॉल का मिक्सचर आपको मिल जाएगा, या मिथाइल अल्कोहल या इथाइल अल्कोहल भी कह सकते हो इन्हें। यदि आपके पास इथाइल प्रोपाइल ईथर है, देखो दो कार्बन और यहाँ तीन, इसका यदि जल अपघटन आप करते हो अम्लीय माध्यम में तो ये बॉन्ड टूट जाएगा, इधर एच इधर ओ एच, तो आपको मिल गया एक तो तीन कार्बन वाला अल्कोहल, एक दो वाला। तीन कार्बन वाले अल्कोहल जो मिला, दो कार्बन वाला तो एक ही तरह का होता है, पर जो तीन कार्बन वाला अल्कोहल आपको मिला है ना, तीन कार्बन वाला अल्कोहल ऐसा भी हो सकता है और ऐसा भी हो सकता है, यानी नॉर्मल प्रोपाइल अल्कोहल भी हो सकता है, आइसोप्रोपाइल अल्कोहल, दोनों तरह के मिलेंगे आपको। नॉर्मल प्रोपाइल अल्कोहल भी मिलेगा, कुछ मिलेगा आइसोप्रोपाइल अल्कोहल और मिथाइल अल्कोहल, सॉरी इथाइल अल्कोहल तो एक तरह का ही होता है।
उसके बाद तीसरा तरीका देखो क्या है। तीसरा तरीका है ईथर, सॉरी एस्टर के जल अपघटन द्वारा। ईथर तो कर लिया हमने, एस्टर का जल अपघटन, एस्टर ऐसा होता है R C double O R, इसका जब आप जल अपघटन करोगे तो ये बॉन्ड टूट जाएगा, इधर एच इधर ओ एच, क्या मिल गया R C double O H और R O H. R C double O H तो कार्बोक्सिलिक एसिड होता है, ये है हमारा असली compound R dash O H alcohol. ये आर के ऊपर डैश था ना, तो यहाँ आर डैश दिखाया, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि ये वाला एल्काइल ग्रुप अलग हो, ये अलग हो, ऐसा हो सकता है ना। जैसे आपके पास इथाइल एसीटेट है C S three C double O C two H five, यदि आप इसका एन ए ओ एच से जल अपघटन करा देते हो तो यहाँ से बॉन्ड टूट जाएगा, यहाँ तो एन ए जुड़ गया, यहाँ ओ एच जुड़ गया, ये बन गया C S three C double O N A, यानी सोडियम एसीटेट तो एक बन गया, और C two H five O H एक बन गया आपका इथाइल अल्कोहल। यही तो बनाना सीख रहे हैं अल्कोहल। जैसे आपका इथाइल प्रोपियोनेट है C two H five C double O C two H five, इसका जब के ओ एच से जल अपघटन आप करोगे तो यहाँ से बॉन्ड टूट जाएगा, इधर के इधर ओ एच, ये तो बनेगा C two H five C double O K यानी पोटेशियम प्रोपियोनेट, और ये बनेगा C two H five O H यानी इथेनॉल। ठीक है ना। जिस बच्चे ने इस चैप्टर को एक बार पढ़ रखा है ना, उसके लिए बहुत बढ़िया लेक्चर है ये, बहुत अच्छे तरीके से उसका रिवीजन होगा। जैसे यहाँ देखो, अगला तरीका है कार्बोनिल कंपाउंड या एल्डिहाइड और कीटोन को कहते हैं कार्बोनिल कंपाउंड के अपचयन द्वारा। यदि आपके पास कोई भी कार्बोनिल कंपाउंड है, कार्बोनिल कंपाउंड को ऐसे लिखते हैं हम आर सी ओ आर, इसका जब ये है एक अपचायक बहुत अच्छा L I A L H four lithium aluminium hydride से जब आप इसका अपचयन करोगे तो एक बॉन्ड टूट जाएगा, नवजात हाइड्रोजन देता है ना, ये नवजात हाइड्रोजन इससे ही मिले हमें लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से। ये बन गया आपका यहाँ C H single bond O H, देखो बन गया ना ये अल्कोहल। और आप ध्यान रखना प्रमुख अपचायक कौन से हैं। अपचायक का मतलब जो हमें नवजात हाइड्रोजन देते हो ना, उन्हें हम कहते हैं अपचायक। प्रमुख अपचायक कौन कौन से हैं वो ध्यान रखना। एक तो है सोडियम के ऊपर अल्कोहल डाल दिया, यहाँ से मिल जाएगा। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड भी आपको नवजात हाइड्रोजन दे देगा, यानी ये भी अपचायक है। N A B H four भी सोडियम अमलगम के ऊपर पानी डाल दोगे, यहाँ भी हाइड्रोजन और प्लेटिनम की उपस्थिति में इसे रखोगे तो ये सारी चीज़ें आपको नवजात हाइड्रोजन देंगी। इनमें से कोई सा भी अपचायक आप इस्तेमाल कर सकते हो, इसे विशेष रूप से ध्यान रखना लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड को। जैसे आपका ये है फॉर्मल्डिहाइड है एच सी एच ओ, इसका जब अपचयन करोगे नवजात हाइड्रोजन से तो ये वाला एक पाई बॉन्ड टूट जाएगा, एक एच इधर एक एच इधर, क्या बना यहाँ C H three single bond O H, ये बन गया मिथाइल अल्कोहल, बन गया मिथाइल अल्कोहल जो एक प्राइमरी अल्कोहल है। यदि आपने एसिटल्डिहाइड ले लिया, एसिटल्डिहाइड ऐसा होता है C S three C H O, इसका अपचयन करोगे तो एक पाई बॉन्ड टूट जाएगा, एक एच इधर एक एच इधर, सी एस थ्री और इस कार्बन के ऊपर एक तो ये था एक ये C S three C H two O H, ये बन गया C S three C H two O H जिसे हम इथाइल अल्कोहल कहते हैं। और यदि एसीटोन है आपके पास, एसीटोन होता है जिसमें यहाँ भी सी एस थ्री होता है, यहाँ भी सी एस थ्री, सी ओ तो होना ही होना है, C S three C O C S three, इसे डाईमिथाइल कीटोन भी कहते हैं। इसका अपचयन यदि आपने कर दिया तो ये बॉन्ड टूट जाएगा, एक पाई बॉन्ड, एक एच इधर, एक एच इधर, C S three, C H, C S three और बीच वाले कार्बन के ऊपर ओ एच है। देखो बीच वाले कार्बन के ऊपर ओ एच है, इसे हम कहते हैं आइसोप्रोपाइल अल्कोहल या सेकेंडरी अल्कोहल। तो इसका मतलब यह है कि आपको यदि फॉर्मल्डिहाइड का अपचयन करोगे प्राइमरी अल्कोहल मिलेगा, एसिटल्डिहाइड का अपचयन करोगे प्राइमरी अल्कोहल मिलेगा, जबकि एसीटोन का अपचयन करोगे तो आपको क्या मिलेगा, सेकेंडरी अल्कोहल। ठीक है, यहाँ देखो नोट लिखा हुआ है बहुत बढ़िया, कार्बोनिल कंपाउंड के रिडक्शन से टर्सरी अल्कोहल नहीं बनता है। कुछ बच्चों के दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा, इसलिए ये नोट यहाँ आ गया अपने आप। यदि आप कार्बोनिल कंपाउंड यानी एल्डिहाइड और कीटोन का रिडक्शन करोगे तो आपको प्राइमरी अल्कोहल मिलेगा, आपको सेकेंडरी अल्कोहल भी मिल जाएगा यदि आप कीटोन का करोगे रिडक्शन। पर यदि आप चाहते हो कि कार्बोनिल कंपाउंड यानी एल्डिहाइड या कीटोन के रिडक्शन से आपको टर्सरी अल्कोहल मिल जाए तो ये पॉसिबल नहीं है। पांचवा तरीका है अल्कोहल बनाने का कार्बोक्सिलिक एसिड के अपचयन द्वारा। कार्बोक्सिलिक एसिड तो पता है आर सी डबल ओ एच, ये है आर सी डबल ओ एच। इसका रिडक्शन आप कर रहे हैं, डबल बॉन्ड तोड़ना है, ये वाला चार नवजात हाइड्रोजन हमें चाहिए, डबल बॉन्ड टूट जाएगा, दो एच ऊपर दो एच नीचे, ये तो निकल गया आपका एच टू ओ। मेन चीज आई R C H two O H, ये आ गया लो अल्कोहल। ठीक है, तो कार्बोक्सिलिक एसिड का यदि अपचयन करोगे तो भी अल्कोहल मिलेगा, ठीक है ना। जैसे हमारे पास ये है formic acid H C double O H, इसका यदि चार नवजात हाइड्रोजन आपने इस्तेमाल कर दिए तो डबल बॉन्ड टूट जाएगा, दो एच ऊपर दो एच नीचे, ये तो एच टू ओ निकल गया आपका। लो ये बचा आपका सी एच थ्री तो हुआ है, C H three single bond O H, methyl alcohol बन गया। यदि आपके पास एसिटिक एसिड है C H three C double O H, आपने चार नवजात हाइड्रोजन से इसका रिडक्शन कर दिया तो डबल बॉन्ड टूट जाएगा, और डबल बॉन्ड टूट जाएगा तो ये निकल जाएगा यहाँ से एच टू ओ, और एच टू ओ निकलने के बाद हमारे पास बचा है C S three single bond C S two single bond O H, दो कार्बन वाला अल्कोहल जिसे सारी दुनिया कहती है इथाइल अल्कोहल। तो आपको मैं एक बात बताऊं बहुत बढ़िया, जब भी आप इन मेथड को समझते हो ना, जब रिवीजन करते हो तो रिवीजन के टाइम में सिर्फ आर से कर लिया करो इसका रिवीजन, नीचे के तो सारे रिएक्शन आप बना ही दोगे, आप सिर्फ यहाँ के हिसाब से चला करो, आर के हिसाब से, ठीक है, उससे फास्ट रिवीजन होता है। रिएक्शन तो आपको आती है करनी, फिर जब आपको मेन चीज़ मेन रिएक्शन आ जाएगी ना, जिसमें हम आर लेते हैं एल्काइल ग्रुप से, जो हम सबसे पहला रिएक्शन सीखते हैं, यदि वो आ गया तो फिर तो आगे के तो सारे रिएक्शन हो ही जाएंगे, कोई दिक्कत है ही नहीं। देखो एसिड क्लोराइड के अपचयन द्वारा, एसिड क्लोराइड होता है आर सी ओ सी एल, क्या होता है बेटे, आर सी ओ सी एल, ये होता है एसिड क्लोराइड। देखो आर सी ओ सी एल, आपको इसका अपचयन करना है चार नवजात हाइड्रोजन से, एक तो बॉन्ड ये गया एच एच, ये एच सी एल निकल गया, इसमें से भी एक बॉन्ड गया, इस, इसमें से डबल बॉन्ड में से एक पाई बॉन्ड गया, एक एच नीचे एक ऊपर, क्या बना? R C H two single bond O H, R C H two O H, H C L तो निकला ही है साइड प्रोडक्ट। यदि ये रिएक्शन आ गई तो नीचे की तो कर ही दोगे। जैसे मान लो हमारे पास ये है एच सी ओ सी एल है, एच सी ओ सी एल, ठीक है, इसका नवजात हाइड्रोजन से जब रिडक्शन करोगे एक बॉन्ड तो ये गया, ये तो एच सी एल निकल गया, और एक बॉन्ड इसमें से गया, तो क्या बना? C H three single bond O H, methyl alcohol बन गया। देखो इसी तरीके से ये C H three C O C L है आपके पास, C H three C O C L को हम एसिटाइल क्लोराइड कहते हैं, एसिटाइल क्लोराइड सामान्य नाम, और इसका चैप्टर आएगा आगे, ठीक है। तो इसका यदि चार नवजात हाइड्रोजन से आपने रिडक्शन करा, एक बॉन्ड तो ये गया एच एच, ये तो एच सी एल निकल गया, ये निकाल रखा है एच सी एल, और यहाँ बचा आपका इसमें से एक बॉन्ड गया एच ऊपर एक एच नीचे, C H three single bond, इस कार्बन के पास दो एच हैं, एक तो ये एच नया आया है, ये तो एक एच ही है, C H three C H two और एक सिंगल बॉन्ड है और ओ एच, दो कार्बन वाला अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल। नेक्स्ट छठा तरीका देखो क्या है। छठा तरीका है एसिड एनहाइड्राइड के अपचयन द्वारा। एसिड एनहाइड्राइड ऐसा होता है, देखो R C O R C O और यहाँ ओ, हमें इसमें आठ चाहिए नवजात हाइड्रोजन, एक तो ये वाला बॉन्ड गया, एक ये वाला बॉन्ड गया, एच एच दोनों तरफ जुड़ेगा, इसमें से एक पाई बॉन्ड गया, इसमें से एक पाई बॉन्ड गया। तो आप देख रहे होंगे कि यहाँ से तो ये ये इतना हिस्सा तो एच टू ओ निकल ही गया, ये निकल गया। अब क्या बचा है हमारे पास? आर सी, एक एच ये रहा, एक एच ये रहा, R C H two O H, और यहाँ भी R C H two single bond O H, दो बने हमारे पास एल्कोहल। जैसे ये ये बहुत फेमस एनहाइड्राइड है, एसिटिक एनहाइड्राइड, इसमें यहाँ आर की जगह दोनों जगह सी एस थ्री होता है, C S three C O, C S three C O और यहाँ ओ। बिल्कुल आठ नवजात हाइड्रोजन है, कोई सा भी अपचायक ले सकते हो, जैसे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ही ले लेना चाहिए आपको हर जगह, लिख सकते हो तीर के ऊपर। क्या होगा, यहाँ से बॉन्ड गया एच एच, यहाँ से बॉन्ड गया एच एच, ये तो निकल गया आपका इतना एच टू ओ, ये निकल गया। क्या बचा? C S three C H दो है ना इसके ऊपर, एक ये रहा एक ये रहा, C S three C H two single bond O H, दो बनेंगे, दो कार्बन वाले अल्कोहल यानी इथाइल अल्कोहल, जिसे आप इथेनॉल भी कहते हो। आठवां तरीका अल्कोहल बनाने का, एस्टर के अपचयन द्वारा। एस्टर होता है R C double O R, कई बार आ गया एस्टर क्या होता है, एस्टर ये होता है आर सी डबल ओ आर। यदि आपको ये सारी चीज़ें नहीं पता है ना कि एल्काइल हैलाइड क्या होता है, हेलो एल्केन क्या होता है, एराइल हैलाइड क्या होता है, हेलो एरीन क्या होता है, अल्कोहल क्या होता है, alcohol phenol ईथर ये क्या होते हैं, एल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड क्या होते हैं, ठीक है, एल्केनोइल क्लोराइड यानी एसिड क्लोराइड क्या होता है, यदि ये सारी चीज़ें नहीं पता है ना तो इसमें घबराने की आवश्यकता नहीं। आप, मैं फिर दोबारा से आपको रिमाइंड कराना चाहता हूँ कि क्लास ट्वेल्थ 2024-25 का जो प्लेलिस्ट है उसके शुरू के 11 लेक्चर देख लो, केमिस्ट्री के जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं वे सारे क्लियर हो जाएंगे आपके, सारे ए टू जेड। जो, जो नींव में कमजोरी आ रही ना आपकी, केमिस्ट्री की जो नींव है, जो जड़ है, उसमें जो कमजोरी आ रही है वो सारी कमजोरी दूर हो जाएगी यदि आपने कक्षा 12 2024-25 की प्लेलिस्ट के शुरू के 11 लेक्चर देख लिए तो। हमने इस बैच को बिल्कुल जीरो लेवल से उठाया है और हर बार हम ऐसा ही करते हैं, जीरो लेवल से उठाते हैं बैच को, जीरो लेवल से बिल्कुल। देखो, जब आप इसका एस्टर का नवजात हाइड्रोजन से जल अपघटन करोगे तो एक बॉन्ड तो ये गया एच एच और एक बॉन्ड यहाँ से गया ये वाला, दो डबल बॉन्ड में से एक एच एच ऊपर नीचे। तो यहाँ से तो ये पता चल रहा आपको क्या बन गया, आर ओ एच, ये बन गया आर ओ एच। और इसे देखना R C H two single bond O H, R C H two O H, दो अल्कोहल बने। इसी तरीके से इपॉक्साइड के अपचयन द्वारा, नौवां तरीका इपॉक्साइड। इपॉक्साइड उसे कहते हैं जिसमें कार्बन की श्रृंखला में बराबर बराबर वाले दो कार्बन से ऑक्सीजन इस तरीके से जुड़ा हुआ हो। देखो इसका लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से जब आपने अपचयन करा, या तो ये बॉन्ड तोड़ दो या तो ये, मान लो ये बॉन्ड तोड़ दिया हमने, ये बॉन्ड तोड़ दिया, एक एच इधर एक एच इधर, ये तो बन गया सी एच टू का सी एच थ्री और ये सी एच टू के आगे जुड़ गया ओ एच, दो कार्बन वाला अल्कोहल मिल गया आपको। आप इसे ऐसे लिख दो चाहे वैसे लिख दो, मर्जी आपकी है। ये था इपॉक्सी इथेन और बन गया हमारा इथाइल अल्कोहल या इथेनॉल। ये है हमारे पास इपॉक्सी प्रोपेन, तीन कार्बन वाला इपॉक्साइड है इपॉक्सी प्रोपेन। जब आपने इसका अपचयन करा तो ये वाला बॉन्ड टूट गया, क्योंकि हमारे पास जो ये ओ एच ग्रुप यहाँ जुड़ के आएगा ना वो ज़्यादा स्टेबल होगा। वैसे तो कुछ लोग लिखते हैं कि इसमें दोनों तरह के बनते हैं अल्कोहल, ठीक है, पर ये वाला अल्कोहल ज़्यादा स्टेबल होता है, यानी isopropyl alcohol is more stable than normal propyl alcohol, इसलिए ये ज़्यादा मात्रा में बनता है। तो केवल इसे लिख कर आ सकते हो आप, पर आप इसके साथ साथ ऐसा भी कर सकते हो कि ये वाला बॉन्ड तोड़ दिया आपने एच एच, तो आप इसके साथ प्लस करके लिख सकते हो कि दूसरा जो कंपाउंड बनेगा वो बनेगा C S three single bond C H two single bond C H two O H. इन दोनों का मिक्सचर वास्तविकता में आपको मिलता है, पर ज़्यादा मात्रा में ये सेकेंडरी अल्कोहल ही हमें मिलता है। ठीक है बेटे, चलो नेक्स्ट। दसवां तरीका है कार्बोनिल यौगिकों पर ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक की क्रिया द्वारा। ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, पहला रिएक्शन ध्यान से समझ लिया तो सारे कर लोगे आप। कार्बोनिल यौगिकों पर ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक की क्रिया द्वारा। ये कार्बोनिल यौगिक कैसा होता है, R R C O R, aldehyde या कीटोन है ये। इसके ऊपर जब भी आप आर एम जी एक्स का रिएक्शन कराओगे ग्रिग्नार्ड का, तो क्या होगा, यहाँ से एक बॉन्ड टूट जाएगा, एक तरफ तो आर जुड़ेगा, एक तरफ एम जी एक्स। तो एक दो आर थे एक और आ गया, दो आर पहले से ही थे एक और आ गया, और यहाँ सिंगल बॉन्ड से O M G X, O M G X. अब आप इसका क्या करोगे, जल अपघटन एच ओ एच से, ये बॉन्ड टूट जाएगा, एक एच इधर और ओ एच इधर, तो ये तो निकल गया आपका साइड प्रोडक्ट O H M G X या M G O H X, ये तो निकल गया साइड प्रोडक्ट। मेन प्रोडक्ट आया आर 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 और यहाँ ओ एच, देखो तीन आर हैं और ओ एच है, अल्कोहल ही तो है ये। जैसे आप फॉर्मल्डिहाइड से इस रिएक्शन को कर सकते हो, फॉर्मल्डिहाइड होता है एच सी एच ओ, ये फॉर्मल्डिहाइड है, और आप फॉर्मल्डिहाइड के ऊपर जब C S three M G B R का रिएक्शन कराओगे तो यहाँ से ये बॉन्ड टूट जाएगा, सी एस थ्री तो यहाँ जुड़ेगा, एम जी बी आर यहाँ, तो दो एच हैं एक सी एस थ्री है, दो पुराने एच, ये सी एस थ्री जुड़ गया, और यहाँ कार्बन के ऊपर सिंगल बॉन्ड से ओ के साथ जुड़ गया M G B R, O M G B R. अब आप इसका जल अपघटन जब करोगे तो ये बॉन्ड टूट जाएगा, इधर एच और इधर ओ एच, ठीक है, ये निकल गया आपका M G O H B R side product, main product आ गया सी एस थ्री, और ये क्या है देखना जरा, सी एच टू है और सिंगल बॉन्ड ओ एच, ठीक है, C S three C H two O H, आप इसे ऐसे लिख सकते हो, इथेनॉल या इथाइल अल्कोहल, प्राइमरी अल्कोहल बन गया। इसी तरीके से यदि एसिटल्डिहाइड आपके पास है C S three C H O, इसके ऊपर जब Grignard C S three M G B R का रिएक्शन कराओगे तो ये बॉन्ड टूट जाएगा, यहाँ सी एस थ्री यहाँ एम जी बी आर, ठीक है। तो इस कार्बन के ऊपर नया सी एस थ्री जुड़ा है, ऊपर जुड़ा है ओ एम जी बी आर, ये नया सी एस थ्री है, ओ एम जी बी आर ये जुड़ गया। अब आप इसका जल अपघटन करोगे, ये बॉन्ड टूट जाएगा, इधर एच और इधर ओ एच, ये निकल गया side product M G O H B R, main product आया C S three C H, इस एच को तो इसके साथ लिख सकते हो C S three C H, और इधर भी सी एस थ्री और इस सी एच के ऊपर जुड़ा हुआ है ओ एच। देखो C S three C H C S three और इस सी एच के ऊपर जुड़ा हुआ है ओ एच। ये एक सेकेंडरी अल्कोहल है क्योंकि ओ एच इसमें सेकेंडरी कार्बन के ऊपर अटैच है, इसे हम कहते हैं आइसोप्रोपाइल अल्कोहल, आप इसे सेकेंडरी प्रोपाइल अल्कोहल भी कह सकते हो। Iso, normal iso, neo, primary, secondary, tertiary, ये सारी बातें पता होनी चाहिए। जो क्लास ट्वेल्थ 2024-25 के जो प्लेलिस्ट है बैच की, उसके शुरू के लेक्चर्स इसीलिए हैं जिससे बच्चों के ये बेसिक कंसेप्ट्स क्लियर हो जाएं। जैसे एसीटोन है, एसीटोन होता है कि उसमें दोनों आर की जगह क्या आ जाता है, सी एस थ्री आ जाता है, ये एसीटोन है। इसके ऊपर जब आप ग्रिग्नार्ड का रिएक्शन कराओगे तो एक बॉन्ड टूट जाएगा, सी एस थ्री इधर, एम जी बी आर इधर, तो दो तो सी एस थ्री थे, एक नया आ गया, उसके साथ जुड़ गया ओ एम जी बी आर, दो सी एस थ्री पुराने थे, एक नया आ गया ओ एम जी बी आर. इसका जब आप जल अपघटन करोगे तो यहाँ से बॉन्ड टूट जाएगा, इधर एच इधर ओ एच, ये तो निकल गया M G O H B R side product. Main product आया एक दो तीन सी एस थ्री है इस कार्बन के ऊपर और ओ एच है। देखो इस कार्बन के ऊपर कितने सी एस थ्री हैं, तीन और एक है ओ एच। ये टर्सरी अल्कोहल है, इसे आप कह सकते हो टर्सरी ब्यूटाइल अल्कोहल, क्योंकि तीन चार कार्बन है ना इसमें, चार कार्बन वाला एल्काइल ग्रुप है और टर्सरी एल्काइल ग्रुप है, टर्सरी ब्यूटाइल अल्कोहल आप इसे कह सकते हो।
उसके बाद आ जाते हैं हम एसिड, एसिड क्लोराइड पर ग्रिग्नार्ड की क्रिया द्वारा। भाई एसिड क्लोराइड पर ग्रिग्नार्ड का रिएक्शन बिल्कुल इसी तरीके से होता है, बिल्कुल इसी तरीके से, जैसे कार्बोनिल कंपाउंड पर हुआ है बिल्कुल इसी तरीके से यहाँ होगा। जैसे मान लो एसिड क्लोराइड है, आर सी ओ सी एल है, आर सी ओ सी एल, इसके ऊपर जब आर एम जी एक्स का रिएक्शन करोगे तो यहाँ से बॉन्ड टूट जाएगा, यहाँ आर यहाँ M G X, M G X C L तो निकल गया साइड प्रोडक्ट, ये साइड प्रोडक्ट निकल गया। आपके पास बचा है एक आर पहले था, एक नया आ गया, और ये सी ओ है। अभी इसके ऊपर फिर आर एम जी एक्स का रिएक्शन कराओगे तो अभी तो सीखा है, इधर आर इधर एम जी एक्स जुड़ गया, तीन आर हो गए और ओ के ऊपर जुड़ गया एम जी एक्स। फिर आप इसका जल अपघटन कर दोगे, जल अपघटन करोगे यहाँ से बॉन्ड टूट जाएगा, इधर एच इधर ओ एच, ये तो निकल गया side product M G O H X, आया आर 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 और इस कार्बन के ऊपर O H, R R R इस कार्बन के ऊपर ओ एच, ठीक है ना। उसके बाद अगला है एम जी एक्स की, आर एम जी एक्स की यानी ग्रिग्नार्ड की ऑक्सीजन से क्रिया व जल अपघटन द्वारा। यदि आपके पास ग्रिग्नार्ड है उसकी ऑक्सीजन से क्रिया कर दो जल अपघटन, यह है ग्रिग्नार्ड आर एम जी एक्स, आप इसकी ऑक्सीजन से क्रिया कर रहे हैं हाफ ओ टू से यानी ओ से, यह बन जाएगा आर ओ एम जी एक्स। फिर इसका जल अपघटन कर दो आप, फिर इसका जल अपघटन कर दो, तो जल अपघटन करोगे तो यहाँ से बॉन्ड टूट जाएगा, यहाँ एच यहाँ ओ एच, ये तो निकल गया side product M G O H X. पिछले दो रिएक्शन में भी यही निकल रहा था साइड प्रोडक्ट, देखो यहाँ भी, इससे पहले में भी जब कार्बोनिल कंपाउंड के ऊपर हमने ग्रिग्नार्ड का रिएक्शन कराया था, मेन प्रोडक्ट आ गया आर ओ एच, ये बन गया अल्कोहल आपका। अब इसी रिएक्शन को जैसे आर की जगह हमने सी एस थ्री ले लिया, एक्स की जगह B R, C S three M G B R के ऊपर जब आप हाफ ओ टू का रिएक्शन कराओगे तो आपको मिलेगा C S three O M G B R. फिर इसका एच ओ एच से जल अपघटन करोगे तो यहाँ से बॉन्ड टूट जाएगा, यहाँ एच यहाँ ओ एच, ये निकल जाएगा side product M G O H B R, main product आएगा सी एस थ्री ओ एच, ठीक है ना। अब इसे देख लो, C two H five M G B R है, पहले C S three M G B R था, अब हमने C two H five M G B R ले लिया, इससे क्या फर्क पड़ा, हमने इसके ऊपर हाफ ओ टू का रिएक्शन कराया तो मेन प्रोडक्ट आया C two H five O M G B R. इसका जब आप जल अपघटन कराओगे तो यहाँ से बॉन्ड टूट जाएगा, यहाँ एच यहाँ ओ एच, ये तो निकल जाएगा M G O H B R side product, main product आ जाएगा C two H five O H यानी इथाइल अल्कोहल। बताओ ये रिएक्शन तो सिखा रखी है आपको। आ जाओ, चलो आगे आ जाओ। देखो बेटे नेक्स्ट तेरहवा तरीका है इपॉक्साइड की ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से क्रिया द्वारा। यदि आपके पास इपॉक्साइड है उसके ऊपर आप ग्रिग्नार्ड का रिएक्शन करते हो तो कैसे आपको अल्कोहल मिलेगा। यह है इपॉक्साइड, कार्बन कार्बन, ये देखो ऑक्सीजन, इस तरह जब जुड़ता है ना ऑक्सीजन, कार्बन के ऊपर बराबर बराबर वाले, तो इसे कहते हैं इपॉक्साइड। ये इपॉक्सी इथेन है। ग्रेगनार्ड का जब आप इसके ऊपर रिएक्शन करोगे C S three M G B R का, तो चाहे तो ये बॉन्ड तोड़ देना चाहिए, इससे फर्क नहीं पड़ने का। एक तरफ सी एस थ्री, एक तरफ एम जी बी आर, तो ये बन गया, ये बन गया, देखो ध्यान से, ये क्या बना सी एस थ्री, हाँ जी, उसके बाद क्या है सी एस टू, हाँ जी, उसके बाद क्या है फिर सी एस टू, हाँ जी, फिर क्या है ओ एम जी बी आर. अब ओ एम जी बी आर का तो इलाज करना आता ही है आपको। ओ एम जी बी आर जहाँ भी दिखाई दिया जल अपघटन कर दो, ये बॉन्ड टूट गया, यहाँ एच यहाँ ओ एच, ये निकल गया side product M G O H B R. Main चीज आई एक दो तीन कार्बन वाला ओ एच, ये रहा। अब आपको पता है तीन कार्बन वाला ओ एच दो तरह का होता है। तीन कार्बन वाला ओ एच एक तो ऐसा होता है जिसमें ओ एच ग्रुप जुड़ा होता है इस वाले कार्बन पर प्राइमरी, और एक ऐसा होता है जिसमें ओ एच ग्रुप जुड़ा होता है सेकेंडरी कार्बन पर। और आपको मैंने कहा था कि ये वाला ज़्यादा स्टेबल होता है तो ये बनता भी ज़्यादा है, ये बनेगा कम। यहाँ लिखा हुआ है ज़्यादा कौन सा बनेगा, सामान्य पद्धति बहुत बढ़िया है, इसका नाम है नॉर्मल प्रोपाइल अल्कोहल, इसका नाम है isopropyl alcohol. Isopropyl alcohol is more stable than normal propyl alcohol, इसलिए जो चीज़ ज़्यादा स्टेबल होती है उसके बनने के चांस और वो बनता भी है ज़्यादा ही, जो ज़्यादा स्टेबल है वो ज़्यादा बनेगा। चौदहवां तरीका, प्राइमरी एमीन पर एच एन ओ टू या एन ए एन ओ टू व एच सी एल की क्रिया द्वारा। देखो ये प्राइमरी एमीन है आर एन एच टू, ठीक है, एमीन का पूरा चैप्टर है जिसे आप एमीन भी कह सकते हो, नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक भी कह सकते हो। उसमें आपने हालांकि पढ़ा होगा यदि आप रिवीजन कर रहे हो इस वीडियो लेक्चर से। ये एमीन है, इसके ऊपर जब आप एच एन ओ टू का रिएक्शन कराओगे ना, तो हमने आपको सिखाया था कि एच एन ओ टू को ऐसे लिखना है ओ एच एन ओ, ठीक है, रिएक्शन ऐसे करनी है, ये बॉन्ड गया, ये बॉन्ड गया, ओ एच, ये ओ एच है, एन, ये वाले एन को जोड़ा है, ओ ओ, तो क्या बना R O H, N two gas और एच टू ओ, यही तीन चीज़ बन रही है। आर ओ एच तो बनाना सीख रहे, जैसे आपने मिथाइल एमीन ले लिया C S three N H two, इसके ऊपर एच एन ओ टू का रिएक्शन कराओगे तो नाइट्रोजन के दोनों तरफ के बॉन्ड तोड़ दो, O H N O, C S three O H, N two gas और एच टू ओ, ठीक है। ध्यान ये रखना है कि जब भी आप एन ए एन ओ टू और एच सी एल का रिएक्शन करते हो ना आपस में, तो आपको बीच में से क्या मिला एच एन ओ टू, इस एच एन ओ टू का ही तो रिएक्शन करा रहे हैं हम, और इस तरीके से करा रहे हैं, इस तरीके से, और साथ में एन ए सी एल बनता है। इसकी ज़रूरत बहुत पड़ती है। ये जो रिएक्शन है ना हमारी, ये जो यहाँ नीचे लिखी है, ये रिएक्शन बहुत खास है, इसे ध्यान रखना। एक चैप्टर तो ऐसा है जो इसी रिएक्शन के ऊपर आधारित है पूरा। चलो आ जाओ, एक नोट लिखा हुआ है बहुत बढ़िया। नोट ये लिखा हुआ है कि यदि नॉर्मल प्रोपाइल एमीन है आपके पास C S three C S two C S two N S two, और उसके ऊपर आप एन ए एन ओ टू और एच सी एल का रिएक्शन करा देते हो, तो आपको पता है कि एच एन ओ टू बनेगा। तो क्या होगा, एच एन ओ टू का रिएक्शन कैसे होता है, ये बॉन्ड गया, ये बॉन्ड गया, ओ एच एन ओ, ये तो बन गया तीन कार्बन वाला अल्कोहल, और ये बन गई N2 गैस, और ये बन गया H2O। अब तीन कार्बन वाला N2 और H2O तो हमने यहाँ दिखा दिया माइनस से साइड प्रोडक्ट, पर आपको पता है तीन कार्बन वाला अल्कोहल तो दो तरह का होता है, एक तो ये होता है आइसोप्रोपाइल अल्कोहल, एक नॉर्मल प्रोपाइल अल्कोहल। और आपको अब तक इस बात का भी पता चल गया होगा कि जो आइसोप्रोपाइल अल्कोहल है वो ज़्यादा स्थायी होने के कारण ज़्यादा मात्रा में बनेगा और नॉर्मल प्रोपाइल अल्कोहल कम स्थायी होने के कारण कम मात्रा में बनेगा। तो यहाँ लिखा हुआ है क्यों है जी, क्या कारण है कि जो आपका आइसोप्रोपाइल अल्कोहल है वो ज़्यादा स्टेबल है और नॉर्मल प्रोपाइल अल्कोहल कम स्टेबल है। उसका रीज़न ये है कि जो आपका जो ये है ना, ये कार्बोकैटायन, ये सेकेंडरी कार्बोकैटायन है और ये प्राइमरी कार्बोकैटायन है। सेकेंडरी कार्बोकैटायन और प्राइमरी कार्बोकैटायन का यदि आप कंपैरिजन करते हो, ठीक है, शुरू के ग्यारह लेक्चर में मिलेगा क्लास ट्वेल्थ 2024-25 के, ये भी बेसिक कॉन्सेप्ट है जो आपको क्लियर होना चाहिए। यदि आप सेकेंडरी कार्बोकैटायन, सेकेंडरी द्वितीयक कार्बोधनायन और प्राथमिक कार्बोधनायन का यदि कंपैरिजन तुलना करते हो तो secondary carbocation more stable, more stable carbocation होता है सेकेंडरी कार्बोकैटायन, और जबकि primary carbocation less stable carbocation है होता है प्राइमरी कार्बोकैटायन। तो जो ज़्यादा स्टेबल है वही बनेगा ज़्यादा, वही ज़्यादा बनेगा, ठीक है। नंबर पंद्रह, एल्कीन के जलयोजन या हाइड्रेशन द्वारा, एल्कीन कहते हैं डबल बॉन्डेड हाइड्रोकार्बन को। देखो डबल बॉन्डेड हाइड्रोकार्बन है, इसके ऊपर जब आप H2O का रिएक्शन कराओगे तो एक पाई बॉन्ड टूट जाएगा, इधर H इधर OH, बन गया अल्कोहल, लो बन नहीं गया alcohol, C S three single bond C S two O H, ethyl alcohol बन गया। यह आपका प्रोपीन है, तीन कार्बन वाला एल्कीन प्रोपीन। इसका जब आप इसके ऊपर जल का रिएक्शन करोगे तो यहाँ से पाई बॉन्ड टूट जाएगा, ध्यान रखना पाई बॉन्ड टूट जाएगा, तो आपको यहाँ मार्कोनिकॉफ्स रूल के अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा। ये एक बहुत बढ़िया पॉइंट आ गया, आपको पता होगा वैसे इसके बारे में। मार्कोनिकॉफ्स ने बताया था कि नेगेटिव पार्ट यहाँ OH नेगेटिव है, H पॉजिटिव, नेगेटिव पार्ट वहाँ जुड़ेगा जहाँ कम हाइड्रोजन है, तो OH यहाँ जुड़ेगा, H यहाँ, ठीक है। तो इसका मतलब आपको यह क्या मिलेगा, आइसोप्रोपाइल अल्कोहल। कुछ कुछ बच्चे इसे ऐसे लिखते हैं, देखो कुछ बच्चे इसे ऐसे लिखते हैं कि जब आप प्रोपीन के ऊपर जल योजन करते हो यानी हाइड्रेशन, पानी का रिएक्शन इसके ऊपर करते हो तो योगात्मक अभिक्रिया होती है, पाई बॉन्ड टूटता है, एक तरफ H एक तरफ OH। एक तो प्रोडक्ट ये बनाकर आते हैं और एक बनाकर आते हैं ये वाला C S three C H two C H two O H, और फिर लिखते हैं कि ये तो बनेगा अधिक मात्रा में, इसमें अधिक मात्रा में, और ये बनेगा कम मात्रा में। तो you can write down your answer like this. आप इस तरीके से भी अपना उत्तर परीक्षा में लिखकर आ सकते हो, पर यदि आप ऐसे लिखते हो तो ये तो है ही अच्छा, ज़्यादा जो बनेगा उसे दिखा दिया हमने, साइड प्रोडक्ट को दिखाने की इतनी आवश्यकता नहीं होती है। और मार्कोनिकॉफ्स रूल भी इसमें स्पष्ट हो रहा है।
मार्कोनिकॉव नियम वो है कि योगात्मक अभिक्रिया में जो जुड़ने वाली स्पीसीज का ऋण आयन है वो वहाँ जुड़ता है जहाँ कम हाइड्रोजन परमाणु उपस्थित होते हैं, क्योंकि उससे ज़्यादा स्टेबल प्रोडक्ट हमें मिलता है ना, ऐसा इसलिए होता है। देखो अब हम बात करेंगे अल्कोहल के भौतिक गुणों की। बनाने की विधि हमने पढ़ ली अल्कोहल की, अब हम बात करेंगे अल्कोहल के भौतिक गुण की। तो भौतिक गुण में सबसे पहले आती है भौतिक अवस्था। एक कार्बन से ग्यारह कार्बन तक के जो अल्कोहल हैं वे द्रव होते हैं, द्रव अवस्था में उनका तीखा स्वाद होता है और उनमें से विशिष्ट गंध आती है। और जो उच्च अल्कोहल हैं, उच्च अल्कोहल का मतलब जिनमें कार्बन परमाणुओं की संख्या ग्यारह से ज़्यादा है, वे मोम जैसे ठोस होते हैं, यानी मुलायम ठोस, स्वादहीन होते हैं और गंधहीन होते हैं। फिर दूसरा कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है, दूसरा भौतिक गुण है विलेयता, या जिसे आप घुलनशीलता भी कह सकते हो, सॉल्युबिलिटी भी कह सकते हो। यदि आप अल्कोहल को देखो, ठीक है, तो अल्कोहल जो होता है ना, ये रहा आर ओ एच, ये है अल्कोहल और ये है पानी एच टू ओ। तो अल्कोहल पानी के साथ क्या बना लेता है, ये कौन सा बॉन्ड है यहाँ, ये है हाइड्रोजन बॉन्ड। अल्कोहल पानी के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेता है, इसलिए पानी में घुलेगा। पर अल्कोहल के साथ समस्या यह है कि उसमें एक तो एल्काइल ग्रुप है और एक है ओ एच ग्रुप। जो अल्कोहल का एल्काइल ग्रुप होता है वो होता है जल विरोधी, क्योंकि हाइड्रोकार्बन है ना, कार्बनिक हिस्सा तो ये है, ये तो जल विरोधी है। एल्काइल ग्रुप तो सोचता है कि मुझे पानी में घुलना नहीं, चाहे कुछ भी हो जाए, जबकि ओ एच ग्रुप है, होता है जल स्नेही, क्योंकि ये वाला हिस्सा क्या होता है, ध्रुवीय। तो ये अल्कोहल में दोनों पार्टी हैं, एक तो एल्काइल ग्रुप जो जल विरोधी है, एक ओ एच ग्रुप जो जल स्नेही है, और दोनों में लड़ाई होती है कि मैं, मेरा कहना मानो, मेरा मानो, पानी में घुलो, ये कह रहा पानी में नहीं घुलना, पानी में घुलो, पानी में नहीं घुलना, पानी में घुलो, पानी में नहीं घुलना। तो जिसकी <laughs> जिसकी संख्या ज़्यादा होगी ना, जिसका यदि एल्काइल ग्रुप आपका बहुत बड़ा है तो ये जीत जाएगा, फिर वो वो अल्कोहल पानी में नहीं घुलने का है। तो यहाँ लिखा हुआ है कि कम अणुभार वाले अल्कोहल जल में घुलनशील होते हैं क्योंकि वे जल के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेते हैं। कम अणुभार वाले का मतलब है कि ये जो एल्काइल ग्रुप है वो छोटा होगा, कम कार्बन होंगे इसमें। और यहाँ लिखा हुआ है अणुभार बढ़ने के साथ अल्कोहल की जल में घुलनशीलता घटती है क्योंकि जल विरोधी एल्काइल ग्रुप यानी आर का आकार बढ़ता है। जितना एल्काइल ग्रुप आपका साइज में बढ़ता रहेगा, समझ जाओ अल्कोहल की पानी में घुलनशीलता उतनी क्या होगी, घटेगी। अल्कोहल की पानी में घुलनशीलता उतनी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। चलो देखो, समावयवी अल्कोहल की जल में घुलनशीलता।
यदि आपके पास समावयवी अल्कोहल हैं तो उनकी जल में घुलनशीलता की बात करें तो आपका जो प्राइमरी अल्कोहल होता है ना, वो सबसे कम घुलनशील होता है। सेकेंडरी अल्कोहल ज़्यादा घुलनशील होगा, टर्सरी अल्कोहल उससे भी ज़्यादा घुलनशील होगा। यदि समान अणुभार वाले प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी अल्कोहल को अलग अलग बर्तन में भरे पानी में आप घोलने का प्रयास करोगे तो आपका सबसे ज़्यादा टर्सरी अल्कोहल घुलेगा, ध्यान रखना। अब आप कहोगे जी क्यों? क्योंकि टर्सरी अल्कोहल में क्या होता है कि ये जो एल्काइल ग्रुप है वे एक गोल आकृति में आ जाते हैं। देखो यदि ये तीनों, ये यदि प्राइमरी अल्कोहल होता तो लंबी फैली होती इसकी श्रृंखला। श्रृंखला जितनी ज़्यादा लंबी होगी पृष्ठीय क्षेत्रफल उतना ज़्यादा होगा और असर भी उसका उतना ज़्यादा होगा आर का। आर माने जल विरोधी अल्काइल ग्रुप। तो इसलिए ध्यान रखना कि टर्सरी अल्कोहल ज़्यादा घुलेगा पानी में, सेकेंडरी अल्कोहल उससे कम और प्राइमरी अल्कोहल सबसे कम ही घुलेगा यदि अणुभार के हिसाब से आप चलते हो। मतलब अणुभार एक जैसे हैं सारे अल्कोहल के। सभी अल्कोहल कार्बनिक विलायकों में घुलनशील होते हैं। भाई कार्बनिक विलायकों में तो घुलेंगे ही क्योंकि खुद कार्बनिक है, अपने रिश्तेदारों में नहीं घुलेंगे। नंबर तीन, गलनांक व क्वथनांक। अणुभार में वृद्धि के साथ अल्कोहल के गलनांक व क्वथनांक बढ़ते हैं। तो अणुभार में वृद्धि होगी तो अल्कोहल के गलनांक व क्वथनांक क्या होंगे, बढ़ेंगे, क्योंकि अणुभार बढ़ने के साथ अल्कोहल का पृष्ठीय क्षेत्रफल बढ़ता है। पृष्ठीय क्षेत्रफल बढ़ेगा जिसके कारण उनके अणुओं के बीच लगने वाले वांडरवाल बल भी बढ़ता है। अणुओं के बीच जो वांडरवाल बल है वो अणुभार के अनुक्रमानुपाती होता है। जितना अणुभार बढ़ेगा उतना ही वांडरवाल बल बढ़ेगा जो उन अणुओं को आपस में जोड़ता है, और वांडरवाल बल जितना बढ़ेगा तो समझ जाओ गलनांक और क्वथनांक उतने ही ज़्यादा क्या होंगे, बढ़ेंगे। ये तो नॉर्मल कॉन्सेप्ट है। पर यहाँ देखो जरा क्या लिखा हुआ है, हाइड्रोजन बॉन्ड के कारण अल्कोहल के क्वथनांक एल्केन, एल्काइल हैलाइड तथा ईथर आदि से अधिक होते हैं। मतलब ये सवाल आता है पेपर में कि अल्कोहल का क्वथनांक एल्केन से, एल्काइल हैलाइड से और ईथर से ज़्यादा क्यों होता है, तो आप बताओगे क्योंकि अल्कोहल में होते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड। अब यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, समावयवी अल्कोहल के क्वथनांक। यदि आपके पास प्राइमरी अल्कोहल है तो इसका क्वथनांक सबसे ज़्यादा होगा, सेकेंडरी अल्कोहल का उससे कम होगा और टर्सरी अल्कोहल का क्वथनांक उससे भी कम होगा। इसका कारण ये है कि जो हमारा हमारा जो प्राइमरी अल्कोहल है ना, R C S two O H, R C S two O H primary alcohol है, उसके ऊपर जो धनावेश आएगा और सेकेंडरी अल्कोहल के ऊपर जो धनावेश आएगा, और टर्सरी अल्कोहल के ऊपर जो धनावेश आएगा, उनमें फ़र्क होगा बहुत, ठीक है। मतलब होगा क्या, आपको पता है कि अल्काइल ग्रुप जो होता है वो प्लस आई इफेक्ट दिखाता है, प्लस आई इफेक्ट। यहाँ हाइड्रोजन के ऊपर प्लस डेल प्लस चार्ज आया और यहाँ आया डेल प्लस डेल डैश और यहाँ आया प्लस डेल ट्रिपल डैश। और ध्यान रखना प्लस डेल से कम है प्लस डेल डैश और इससे कम है प्लस डेल डबल डैश, तो यहाँ चार्ज और भी ज़्यादा कम है। तो चार्ज की वजह से ऐसा होता है। ध्यान आपको ये रखना है कि क्वथनांक प्राइमरी अल्कोहल का सबसे ज़्यादा होगा, टर्सरी अल्कोहल का होगा सबसे कम। ये चीज़ फ्रेश लेक्चर में बहुत डिटेल में एक्सप्लेन करी थी, अभी हम रिवीजन कर रहे हैं इसलिए मैं ज़्यादा डीपली इसमें नहीं जाऊंगा। ये एक रिवीजन लेक्चर है, यदि आपको इसे डिटेल में देखना है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर डिटेल में इसे देख सकते हो, सारी चीज़ एक्सप्लेन कर रखी है। देखो बेटे, हाइड्रोजन परमाणु पर आवेश जितना बढ़ेगा ना, अधिक मजबूत हाइड्रोजन बॉन्ड वो बनाएगा, और ज़्यादा मजबूत हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएगा तो क्वथनांक उसका क्या होगा ज़्यादा। देखो यहाँ क्या है, देखो फिर दोबारा से मैं एक चीज़ बता देता हूँ। यहाँ देख रहे हैं आप, यहाँ आपको पता चल रहा कि यहाँ हाइड्रोजन बॉन्ड जो आवेश है वो सबसे क्या है, ज़्यादा है, यहाँ उससे कम है, यहाँ उससे भी कम है। तो हाइड्रोजन के ऊपर जितना ज़्यादा आवेश है वो हाइड्रोजन बॉन्ड उतना मजबूत बनाएगा, और हाइड्रोजन बॉन्ड जितना मजबूत बनाएगा उसका क्वथनांक या गलनांक उतना ही ज़्यादा होगा। यहाँ लिखा हुआ है हाइड्रोजन परमाणु पर आवेश जितना ज़्यादा वो अधिक मजबूत हाइड्रोजन बॉन्ड उतना ही बनाएगा और क्वथनांक उसका फिर उतना ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। ज़्यादा मजबूत हाइड्रोजन बॉन्ड है तो क्वथनांक तो बढ़ेगा ही। फिर आता है विषाक्त प्रकृति या टॉक्सिक नेचर। सभी अल्कोहल कैसे होते हैं, विषैले होते हैं, और मिथाइल अल्कोहल तंत्रिका विष यानी अंधापन उत्पन्न करता है। तंत्रिका विष है, अंधापन हो जाता है, मृत्यु भी हो जाती है ज़्यादा मात्रा में आपने यदि इसे ले लिया। इथाइल अल्कोहल शरीर में अवसाद उत्पन्न करता है और बेहोशी आ जाती है ऐसे पीने से। शराब ही तो है ये। अल्कोहल की विषाक्त प्रकृति अनुक्रमानुपाती होती है अणुभार के। अणुभार जितना बढ़ता जाएगा उसका पॉइजनस नेचर या जहरीली प्रवृत्ति उसकी उतनी बढ़ेगी अल्कोहल की, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं पांचवा भौतिक गुण, चालकता या कंडक्टिविटी। सह संयोजक बंधों के कारण अल्कोहल में मुक्त आयन नहीं पाए जाते हैं। मुक्त आयन होते ही नहीं अल्कोहल में, क्योंकि सह संयोजक बंध हैं। अतः अल्कोहल विद्युत के कुचालक होते हैं, क्योंकि ना तो वहाँ मुक्त इलेक्ट्रॉन है ना तो वहाँ मुक्त आयन है।
तो ये हुए अल्कोहल के भौतिक गुण। और अब हम आ जाते हैं अल्कोहल के रासायनिक गुणों पर। तो अल्कोहल के रासायनिक गुण में ध्यान से समझना, ये हमारे पास अल्कोहल जो होता है ना, अल्कोहल जैसे मान लो हम बात करते हैं C H three O H की, ये सी एच थ्री ओ एच बना देता हूँ मैं, C H three O H, ठीक है। तो हमें पता चल रहा कि बॉन्ड जो है ना कार्बन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच हैं। ये भी ब-, इस बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन किसकी तरफ होंगे, ऑक्सीजन की तरफ को थोड़े से सरके हुए होंगे, और इस बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन भी ऑक्सीजन की तरफ को सरके हुए होंगे, क्योंकि इसमें और इसमें ऑक्सीजन की विद्युत ऋणात्मकता ज़्यादा है और इसमें और इसमें भी ऑक्सीजन की विद्युत ऋणात्मकता ज़्यादा है, जिसकी वजह से ऑक्सीजन के ऊपर आंशिक ऋणावेश आएगा, इस कार्बन के ऊपर आंशिक धनावेश, इस वाले हाइड्रोजन के ऊपर भी आंशिक धनावेश आएगा। ये दोनों ही बंध ध्रुवीय हैं। पर यदि हम इन दोनों का कंपैरिजन करें ना कि ज़्यादा ध्रुवीय ये है या ये है, तो आपको पता होना चाहिए कि यदि आप बात करते हो R C H two O H की, तो इसमें ये वाला बॉन्ड ज़्यादा कमज़ोर होगा, ये वीक बॉन्ड होगा। प्राइमरी अल्कोहल की बात कर रहे हैं हम, प्राइमरी अल्कोहल में ये वाला बॉन्ड ज़्यादा कमज़ोर होगा। और यदि आप बात करते हो टर्सरी अल्कोहल की, देखो ये कार्बन टर्सरी कार्बन है, उसमें ये वाला बॉन्ड ज़्यादा कमज़ोर होगा। प्राइमरी अल्कोहल में ये वाला बॉन्ड ज़्यादा कमज़ोर होगा और टर्सरी अल्कोहल में ये वाला, ठीक है। कारण इसका फ्रेश लेक्चर में बताया गया था और यहाँ मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, आप ध्यान रखना, ये एक रिवीजन लेक्चर है। तो सेकेंडरी अल्कोहल में फिर इन दोनों बॉन्ड का जो ध्रुवीयता है वो लगभग बराबर रहती है, पर हमें पता है प्राइमरी अल्कोहल के बॉन्ड यही टूटने के चांस ज़्यादा हैं, जबकि टर्सरी अल्कोहल का ये वाला बॉन्ड टूटने के भी चांस बढ़ जाते हैं। इसीलिए तो हम कह रहे थे, देखो चलो बात उस बात को छोड़ दो, अब आ जाओ अल्कोहल की अम्लीय प्रकृति। यदि आपके पास कोई अल्कोहल है और उसका ये बॉन्ड टूट जाता है तो क्या वो एच पॉजिटिव आयन मुक्त करेगा? हाँ जी, एल्कोक्साइड आयन बनाएगा। यदि उसने एच पॉजिटिव आयन मुक्त करा तो फिर अम्लीय प्रकृति तो वो दिखा ही रहा। जबकि बच्चा जब अल्कोहल को देखता है ना ऐसे आर ओ एच, तो उसके दिमाग में सिर्फ यही घूम रहा होता है कि ओ एच को मुक्त करेगा ये, और ओ एच को मुक्त करेगा तो वो सोचता है कि अल्कोहल कैसा होता है, क्षारीय होता है प्रकृति में, पर वास्तविकता में अल्कोहल कैसा होता है, अम्लीय। अम्लीय प्रकृति का क्रम, ऑर्डर ऑफ एसिडिक नेचर या एसिडिक स्ट्रेंथ, अल्कोहल कौन सा ज़्यादा अम्लीय होगा? तो आपको पता है कि जो हमारे पास मिथाइल अल्कोहल है वो सबसे ज़्यादा अम्लीय होता है, फिर प्राइमरी अल्कोहल उससे कम, सेकेंडरी अल्कोहल उससे भी कम, और टर्सरी अल्कोहल सबसे कम अम्लीय प्रवृत्ति या अम्लीय प्रबलता दिखाता है, क्योंकि एल्कोक्साइड आयन की स्टेबिलिटी का क्रम ये है आपका प्राइमरी एल्कोक्साइड आयन, ये है आपका ये ये तो मिथ, मिथॉक्सी आयन है, मिथॉक्साइड कह दो, और ये है प्राइमरी एल्कोक्साइड आयन, ये सेकेंडरी एल्कोक्साइड आयन है, ये टर्सरी एल्कोक्साइड आयन है। इनमें सबसे ज़्यादा स्टेबल ये होता है। क्यों होता है सबसे ज़्यादा स्टेबल, मैं बताता हूँ कि एल्कोक्साइड आयन का दुख है कि उसके ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, उसके ऑक्सीजन के ऊपर कैसा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज। यह एल्कोक्साइड आयन का सबसे ज़्यादा दुख है जो उसे स्थायी नहीं होने दे रहा है। अब यदि यहाँ बात करें मिथाइल ग्रुप अपने इलेक्ट्रॉन के जोड़े को इधर को भेजता है, जिसकी वजह से इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज बढ़ता है, और नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा ना इसके ऊपर। यदि ऑक्सीजन एटम के ऊपर नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा तो आपको समझ जाना चाहिए उसका दुख और भी ज़्यादा बढ़ेगा, और दुख बढ़ेगा तो स्थायित्व घटेगा। जबकि यहाँ की बात करो तो यहाँ तो दुखों को बढ़ाने वाले तीन तीन हैं, ये तीनों अपने इलेक्ट्रॉन के जोड़ों को धक्का देंगे, जिसकी वजह से इस ऑक्सीजन एटम के ऊपर और भी ज़्यादा नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा। तो मैं कहूँ कि इस वाले ऑक्सीजन परमाणु को देखो, टर्सरी वाले को, और इसे देखो प्राइमरी वाले को, ऑक्सीजन एटम को, उसके ऊपर ज़्यादा ऋणावेश होगा या इसके ऊपर? आप कहोगे जी वहाँ ज़्यादा ऋणावेश होगा, यानी उसके दुख और भी ज़्यादा बढ़ गए, ज़्यादा बढ़ गए तो स्थायित्व तो घट गया, जिसके दुख बढ़ गए उसका स्टेबिलिटी तो घटी गई, और इसके दुख इतने नहीं बढ़े हैं, नेगेटिव चार्ज उतना नहीं बढ़ा। तो प्राइमरी यानी मिथॉक्साइड आयन ज़्यादा स्टेबल होता है और टर्सरी एल्कोक्साइड आयन सबसे कम स्टेबल होता है, इसलिए हम कहते हैं ये ज़्यादा स्टेबल है तो ये बनेगा ज़्यादा। ये कब बनेगा? जब यहाँ से H पॉजिटिव निकलेगा। इसका मतलब इसका H पॉजिटिव छोड़ने का टेंडेंसी इसके H पॉजिटिव छोड़ने की टेंडेंसी से ज़्यादा है। ये ज़्यादा आसानी से H पॉजिटिव छोड़ेगा क्योंकि पता है H पॉजिटिव छोड़ने के बाद ज़्यादा स्टेबल बनेगा आयन, और ये H पॉजिटिव छोड़ेगा तो इसे पता मुझे नरक में जाना है, मेरा जो ऋण आयन बनेगा उसे एकदम नरक में जाना है, नरक में, जहन्नुम में, तो मैं क्यों छोड़ूँ भाई H पॉजिटिव आयन, मैं तो नहीं छोड़ने का हूँ। इसलिए यहाँ पता चलता है कि हमारा जो C S three O H है वो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड है, जबकि टर्सरी अल्कोहल सबसे वीक एसिड होता है। यदि एसिडिक स्ट्रेंथ का सवाल आता है तो इस चीज़ को ध्यान रखना है। और ज़्यादा डिटेल में जाना चाहते हो तो आप एक वीडियो सर्च कर लेना, प्रेरणिक प्रभाव बाय Kmd Saharanpur, यूट्यूब पर, प्रेरणिक प्रभाव बाय Kmd Saharanpur, ठीक है। इस वीडियो को देख लेना, इससे अगले को देख लेना। क्लास 11th में इस चीज़ को बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया गया था। अब है बेटे हाइड्रोजन के प्रतिस्थापन के कारण अभिक्रियाएं। H निकलेगा, जैसे सक्रिय धातुओं से क्रिया। यदि आप अल्कोहल की सोडियम से क्रिया करा देते हो तो आपको पता है सोडियम विद्युत रासायनिक श्रेणी में हाइड्रोजन से ऊपर है, इसका मतलब हाइड्रोजन से ज़्यादा क्रियाशील है, इसका मतलब हाइड्रोजन को हटा देगा, हटा दिया, R O N A R O N A बनेगा और ये निकल जाएगी एच टू गैस। अब आप कहोगे कि सर दो बार अल्कोहल क्यों लिखा है, एक बार लिख लो आप अल्कोहल, सोडियम की क्रिया करा दो, अब भी आर ओ एन ए बनेगा, पर वो जो एच अकेला निकाला फिर उसे ऐसे लिख देना हाफ एच टू, एच तो नहीं लिख सकते ना हम, हाफ एच टू, चाहे ऐसे लिख दो चाहे ऐसे, रिएक्शन दोनों बिल्कुल सही हैं। आ जाओ आगे आ जाओ। देखो अब हम बात करते हैं मिथाइल अल्कोहल है हमारे पास, C S three O H, C S three O H, sodium से क्रिया कराई, सोडियम ने इस हाइड्रोजन को धक्का दे दिया, दो बन जाएंगे C S three O N A और हाइड्रोजन गैस हमारी निकल जाएगी। विद्युत रासायनिक श्रेणी में हाइड्रोजन से ऊपर धातुएं हाइड्रोजन से ज़्यादा क्रियाशील होती हैं क्योंकि उनका इलेक्ट्रोड विभव हाइड्रोजन से कम होता है या फिर ऋणात्मक होता है, इसलिए वे जल से, अम्ल से या कोई भी चीज़ है जिसमें एच हो उससे एच को क्या कर देती हैं, विस्थापित कर देती हैं हाइड्रोजन गैस को। वही हो रहा है यहाँ बिल्कुल।
देखो इसे देखो, ये है हमारे पास इथाइल अल्कोहल। इसकी जब सोडियम से क्रिया कराओगे तो हाइड्रोजन को हटा देगा यहाँ से, क्या बन जाएगा? C two H five O N A. Sodium ethoxide के दो अणु, जैसे ऊपर सोडियम इथॉक्साइड मिला, यहाँ मिल जाएगा सोडियम इथॉक्साइड। अब यहाँ एक नोट है बहुत बढ़िया। नोट में कहा जा रहा है कि यदि आपके पास अल्कोहल है आर ओ एच और उसके ऊपर आप N A N S two यानी सोडामाइड का रिएक्शन कराते हो, अल्कोहल के ऊपर सोडामाइड का रिएक्शन, तो होता क्या है कि यहाँ से बॉन्ड टूट जाता है N A N S two, या फिर आप ऐसे भी कह सकते हो कि सोडियम ने हाइड्रोजन को हटा दिया, किसी भी तरह से कहो सोडियम ने हाइड्रोजन को हटा दिया, ऐसे कह दो आप इस वाले हाइड्रोजन को, या फिर इस बॉन्ड को तोड़ के यहाँ सोडियम जोड़ दो और यहाँ जोड़ दो एन एस टू, तो आपको आर ओ एन ए मिलेगा और अमोनिया गैस निकलेगी। देखो एन एस टू के साथ एच तो एन एस थ्री तो है। नोट, बहुत बढ़िया पॉइंट। अल्कोहल जल से कम अम्लीय होते हैं, ध्यान रखना इस चीज़ को। अल्कोहल की जो एसिडिटी है या एसिडिक स्ट्रेंथ है वो पानी से क्या होती है? कम। अम्लीय प्रबलता पानी से कम होती है। चलो आ जाओ आगे। नंबर दो, कार्बोक्सिलिक एसिड यानी आर सी डबल ओ एच से क्रिया, जिसे हम कहते हैं एस्टरीकरण। और ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत रासायनिक गुण बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। कार्बोक्सिलिक एसिड जब भी अल्कोहल से रिएक्शन करेगा तो एस्टर बनेगा और वाटर। इस रिएक्शन में एस्टर बनता है, इसलिए इस रिएक्शन को हम एस्टरीकरण या एस्टरीफिकेशन कहते हैं। जैसे ये कार्बोक्सिलिक एसिड है आर सी डबल ओ एच, ये अल्कोहल है। आप जब रिएक्शन कराओगे इनकी तो यहाँ से एच और यहाँ से ओ एच निकल गया, क्या बना? आर सी डबल ओ आर, ये बन गया एस्टर और ये बन गया H two O. Side product को आप तीर के नीचे एच टू ओ को दिखा सकते हो यहाँ। जैसे आपके पास एसिटिक एसिड है C S three C double O H और ये है methyl alcohol C S three O H, उल्टा करके लिख रखा क्योंकि बीच में से एच एच टू ओ निकालना है ना, ये निकल गया H two O. H two O निकलने के बाद ये निकाल रखा। देखो concentrate S two S O four की उपस्थिति में रिएक्शन को ऐसे इसलिए करते हैं क्योंकि concentrate S two S O four dehydrating agent होता है, निर्जलीकारक, एच टू ओ को निकालने में हेल्प करता है। तो ये बना C S three C double O C S three, ये बन गया मिथाइल एसीटेट। मिथाइल एसीटेट, ये तो मिथाइल है और ये है एसीटेट। अब जैसे ये है propanoic acid C two H five C double O H और ये है आपका C S three O H. Concentrate S two S O four की उपस्थिति में इसमें से भी क्या निकल जाएगा, ये एच टू ओ मेन प्रोडक्ट आ जाएगा C two H five C double O C S three, ये आ गया C two H five C double O C S three ethyl propionate. Ethyl नहीं मिथाइल, एक कार्बन को मिथाइल कहते हैं, मिथाइल प्रोपियोनेट। तीसरा रासायनिक गुण है एसिड क्लोराइड आर सी ओ सी एल से क्रिया, जिसे एसाइलेशन या एसिटाइलेशन भी कहते हैं, एसिलीकरण या एसिटाइलीकरण। ये अल्कोहल है और यह है आपका एसिड क्लोराइड, यहाँ से H निकल जाएगा, यहाँ से Cl, तो क्या बना R C double O R, ये बन गया R C double O R, H C L निकल गया। R C double O R का तो पता ही है, एस्टर कहते हैं। तो अल्कोहल के ऊपर यदि आपने एसिड क्लोराइड का रिएक्शन करा तो एस्टर बनेगा। इस रिएक्शन को हम कहते हैं एसाइलेशन। जैसे आपके पास मिथाइल अल्कोहल है C S three O H, इसके ऊपर आपने एसिटाइल क्लोराइड यानी C S three C O C L का रिएक्शन करा दिया तो यहाँ से एच यहाँ से सी एल निकल जाएगा, मेन चीज़ आ जाएगी C S three C double O C S three, ये आ गया मिथाइल एसीटेट। ठीक है, क्या बन गया मिथाइल एसीटेट, एसीटेट बनता है इसमें, इसीलिए तो इसे एसिटाइलीकरण कहते हैं हम, या एसाइलेशन। एसिड एनहाइड्राइड से क्रिया, पता है ना एसिड एनहाइड्राइड ऐसा होता है, ये भी एसाइलेशन ही है या एसिटाइलीकरण, ये एसिड एनहाइड्राइड है। R C O R C O O, alcohol का जब आप रिएक्शन करोगे तो यहाँ से बॉन्ड टूट जाएगा, इधर एच और इधर O R, O R, H छोड़ रहा ना ये, हर एक रिएक्शन में एच छोड़ रहा, एसिडिक नेचर पड़ रही। R C double O H, R C double O R, R C double O H और R C double O R, ये तो बन गया कार्बोक्सिलिक एसिड और ये बन गया एस्टर। जैसे एक एग्जांपल है हमारा एसिटिक एनहाइड्राइड का, C S three C O C S three C O और बीच में ओ है, बीच में ओ है। एक मिनट जरा होल्ड करो जरा, मुझे एक फ़ोन सुनना पड़ेगा।
हाँ ठीक है, ठीक है, चलो देखते हैं आगे। क्लियर है साउंड अब? देखो वो बीच में थोड़ा सा फ़ोन आ गया था, इमरजेंसी था, और शायद एक बार दोबारा फिर आ सकता है, मैं वेट करूँगा, जैसा भी होगा देख लेंगे। ठीक है, चलो टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं। हमारे पास एसिटिक एनहाइड्राइड है, इसके ऊपर यदि सी एस थ्री ओ एच का आप रिएक्शन कराते हो तो ये बॉन्ड गया, यहाँ एच और यहाँ सी एस थ्री ओ, एक तो बन गया C S three C double O H, एक बन गया C S three C double O C S three, ये तो बन गया एसिटिक एसिड, और ये बन गया एस्टर, डाई मिथाइल एस्टर कह सकते हो या फिर आप इसे मिथाइल एसीटेट कह सकते हो। एक नोट है बहुत बढ़िया, हमेशा ध्यान रखना, नोट या ब्लॉक जहाँ भी आते हैं वे चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। नोट, ब्लॉक और क्लाउड सारे इंपॉर्टेंट होते हैं। नोट, ब्लॉक और क्लाउड। यहाँ लिखा हुआ है एसाइलेशन केवल प्राइमरी अल्कोहल दिखाते हैं, जिससे प्राइमरी अल्कोहल दिखाते हैं जिससे अल्कोहल में उपस्थित OH ग्रुप की संख्या ज्ञात की जाती है। तो अल्कोहल में उपस्थित OH ग्रुप की संख्या ज्ञात करने के लिए हम इस रिएक्शन को करते हैं, एसाइलेशन को। ठीक है, इस रिएक्शन को करते हैं एसाइलेशन को।
चलो आगे चलते हैं। आगे है हमारे पास बेंजोइलीकरण या फिर सॉर्टन बाउमैन अभिक्रिया। क्या होता है बेंजोइलीकरण या सार्टन बाउमैन अभिक्रिया? इंपॉर्टेंट है। इसमें आपके पास बेंजोइल क्लोराइड होता है C six H five C O C L. Benzoyl group उसे कहते हैं जब बेंजीन रिंग के ऊपर सी ओ जुड़ा हो और उसके साथ क्लोराइड भी आ गया तो वो बन गया बेंजोइल क्लोराइड। तो इसके ऊपर जब आप अल्कोहल का रिएक्शन कराओगे आर ओ एच का, तो बीच में से क्या निकल जाएगा ये बॉक्स में एच सी एल, और हमारे पास बनेगा C six H five C double O R. ये एन ए ओ एच की उपस्थिति में आप इसे कर सकते हो एल्काइल बेंजोएट, इसे कहते हैं हम शार्टन बाउमैन अभिक्रिया या बेंजोइलीकरण या बेंजोइलेशन। जैसे आप C six H five C O C L, ये तो बेंजाइल क्लोराइड है, और आप आर की जगह सी एच थ्री ले लो, सी एच थ्री ओ एच यानी मिथेनॉल ले लो या मिथाइल अल्कोहल, एच सी एल निकल जाएगा। एन ए ओ एच की उपस्थिति में रिएक्शन कर रहे C six H five C double O C S three बनेगा आपका। इसे हम कहते हैं मिथाइल बेंजोएट। क्या कहते हैं? Methyl benzoate. नंबर छः, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से क्रिया या जेरोबिटिनॉफ विधि, ये भी इंपॉर्टेंट है। जितने भी नेम रिएक्शन आते हैं सारे इंपॉर्टेंट होते हैं। जो रिएक्शन किसी वैज्ञानिक के नाम पर होगा वो इंपॉर्टेंट ही होगा, ठीक है। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से क्रिया, ये हमारा अल्कोहल है, ये हमारा ग्रिग्नार्ड है, R dash M G X, R H निकल गया, R O M G X बना, R dash H alkane, R O M G X side product. जैसे आपके पास C S three O H है मिथाइल अल्कोहल, इसका C S three M G B R यानी मिथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड से रिएक्शन कराओगे तो सी एस थ्री एच यानी C H four methane gas बन जाएगी, और साथ में C S three O M G B R निकलेगा साइड प्रोडक्ट, ठीक है। मिथाइल ऑक्सी मैग्नीशियम ब्रोमाइड या मिथॉक्सी मैग्नीशियम ब्रोमाइड भी आप इसे कह सकते हो। एसिटिलीन यानी सी टू एच टू से क्रिया, एसिटाइलिन कह दो या एसिटिलीन कह दो, एक ही बात है। ये हमारे पास है C H triple bond C H, जिसे सी टू एच टू भी आप कहते हो। यदि इसके ऊपर अल्कोहल का रिएक्शन कराओगे तो आपको दो अल्कोहल की जरूरत है, चाहे तो वन बाई वन कर लो या दोनों का एक साथ रिएक्शन करा दो, दोनों बॉन्ड टूट जाएंगे, एक तरफ दो एच एक तरफ दो ओ आर, ठीक है। माध्यम क्षारीय है, देखो इस कार्बन के ऊपर दो ओ आर जुड़ गए, इसे कहते हैं एसीटल। क्या कहते हैं? एसीटल। अगला रासायनिक गुण है नंबर आठ, कार्बोनिल कंपाउंड से क्रिया। कार्बोनिल कंपाउंड कैसा होता है? कार्बोनिल कंपाउंड एल्डिहाइड और कीटोन को ही तो कहते हैं कार्बोनिल कंपाउंड। ये है R C O R, R C H O, C S three C H O, ठीक है। इसके ऊपर जब अल्कोहल का रिएक्शन कराओगे तो बीच में से देखो क्या निकला है, एच टू ओ, और इस कार्बन के ऊपर दो आर आ गए, इसे कहते हैं कीटल। क्या कहते हैं? कीटल। हम जितनी भी रिएक्शन पढ़ रहे हैं ना, वे पढ़ रहे हैं अल्कोहल अपने किसे फ्री कर रहा है, एच को।
अल्कोहल अपने H को फ्री कर रहा, यानी एसिडिक नेचर दिखा रहा। यहाँ हमारे पास है R C H O. R C H O में क्या होगा, ये एच टू ओ निकल गया और इस कार्बन के ऊपर दो आर आ गए, इसे हम कहेंगे एसिटल, ठीक है। और ये C S three C H O है, एसिटल्डिहाइड। इसके ऊपर यदि आपने C S three O H का रिएक्शन कर दिया तो एच टू ओ निकल गया। दोनों ओ सी एस थ्री, ये वाला ये वाला, इस, इस कार्बन के ऊपर जुड़ जाएंगे, ये जुड़ गए। मिथाइल एसिटल, मिथाइल इसलिए कहा मिथाइल, मिथाइल एसिटल, ठीक है। ये सारे रिएक्शन थे कौन से, जिनमें हमने देखा कि हमारे अल्कोहल ने अपना H आयन यानी H पॉजिटिव आयन रिलीज करा है, यानी एसिडिक नेचर दिखाया है। अब हम बात करेंगे OH ग्रुप के प्रतिस्थापन के कारण अभिक्रियाएं। अब वे रिएक्शन देखेंगे हम जिनमें हमारा अल्कोहल रिलीज करता है कौन सा ग्रुप, OH ग्रुप, OH ग्रुप रिलीज करता है, ठीक है। जैसे PCl3 से क्रिया, PCl3 से क्रिया, ये हमारा अल्कोहल है, R O H, R O H, R O H. इसके ऊपर जब PCl3 का रिएक्शन होता है तो ध्यान रखना PCl3 के रिएक्शन में ही हमें तीन OH लेने होते हैं। कितने OH? तीन OH जो हम लेते हैं वो किसके रिएक्शन में लेते हैं, PCl3 के। तो यहाँ से तीनों बॉन्ड गए, अकेला P इधर, तीनों Cl इधर। तो यहाँ तो ये हमारे पास R C L, R C L या आर सी एल तीन बन गए alkyl chloride, S three P O three, H three P O three, जिसे कहते हैं फास्फोरस एसिड। जैसे आप इस रिएक्शन को ऐसे भी लिख सकते हो, तीन बार ना लिखो, थ्री आर ओ एच लिख दो, पी सी एल थ्री का रिएक्शन करा दो, तो थ्री आर सी एल और S three P O three आपको मिल जाएगा। यदि आप आर की जगह सी एस थ्री लो, तीन ले लो मिथाइल अल्कोहल, उसके ऊपर पी सी एल थ्री का रिएक्शन करा दो, ये तीनों बॉन्ड टूट जाएंगे, तीन सी एल इधर एक पी इधर, सी एस थ्री सी एल मिल जाएंगे तीन, और S three P O three तो मिलना ही है। यदि आप C two H five O H यानी इथाइल अल्कोहल के ऊपर रिएक्शन कराने जाओगे पी सी एल थ्री की, तो ये बॉन्ड टूट जाएगा, तीनों टूट गए, तीन बॉन्ड हैं, तीनों सी एल इधर और पी इधर, तीन बनेंगे C two H five C L, ethyl chloride तीन बन गए और एस थ्री पी ओ थ्री तो बनना ही है। तो पी सी एल थ्री का रिएक्शन करना आना चाहिए आपको। और ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है जो इस समय आपके समक्ष उपस्थित हुआ है। ये रिएक्शन है पी सी एल फाइव का, reaction with P C L five, phosphorus pentachloride, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। कोई भी अल्कोहल है उसके ऊपर जब आप पी सी एल फाइव का रिएक्शन करते हो तो दोनों तरफ के ऑक्सीजन के बॉन्ड टूट जाते हैं, पाँच सी एल हैं, एक यहाँ जुड़ेगा एक यहाँ जुड़ेगा और बीच में पी बचा है और तीन सी एल में यहाँ जुड़ जाएंगे। ये तो बन गया आर सी एल, ये बन गया पी ओ सी एल थ्री, ये बन गया एच सी एल। ऐसे ही आप सी एस थ्री ओ एच के ऊपर पी सी एल फाइव का रिएक्शन करा सकते हो, ऐसे ही C two H five O H के ऊपर पी सी एल फाइव का रिएक्शन करा सकते हो। बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। और पी सी एल फाइव का ही चचेरा भाई है थायोनिल क्लोराइड S O C L two के साथ क्रिया।
यदि आपके पास कोई अल्कोहल है आर ओ एच और अल्कोहल के ऊपर आप रिएक्शन कराते हो थायोनिल क्लोराइड की S O C L two की, तो ऑक्सीजन के दोनों तरफ के बॉन्ड टूट जाएंगे। दो सी एल हैं, एक यहाँ जुड़ेगा एक यहाँ जुड़ेगा, एस ओ जुड़ेगा बीच में। देखो ये क्या बना, आर सी एल, ये बना एस ओ टू गैस और ये बनी एच सी एल। देखो R C L S O two H C L. ऐसे ही आप रिएक्शन करा सकते हो सी एच थ्री ओ एच के ऊपर S O C L two की और C two H five O H के ऊपर S O C L two की। सेम टाइप से ये दोनों रिएक्शन होंगी। कोई सा भी अल्कोहल हो, एस ओ सी एल टू और पी सी एल फाइव का रिएक्शन बिल्कुल एक ही तरीके से होता है। नेक्स्ट नंबर बारह, हेलोजन एसिड से क्रिया। हेलोजन एसिड, यह हमारे पास है अल्कोहल और यह है हेलोजन एसिड एच एक्स। यदि आप इसका रिएक्शन कराओगे तो बीच में से क्या निकल गया, एच टू ओ। आप सोच रहे होंगे कि सर अभी तो अल्कोहल एच पॉजिटिव छोड़ रहा था, अब अल्कोहल ने ओ एच नेगेटिव छोड़ना शुरू कर दिया। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि अल्कोहल के सामने जो खड़ा है ना वो बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड है एच एक्स। एच एक्स का मतलब जैसे H C L, H B R H I, तो एच सी एल तो बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड है अल्कोहल के मुकाबले। अल्कोहल तो एसिडिक नेचर दिखाता है, पर अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कि अल्कोहल का जो एसिडिक नेचर है वो पानी से भी कम होता है। अब आप कहोगे कि सर पानी भी एसिडिक होता है, पानी भी तो एच पॉजिटिव आयन रिलीज करता है ना, पता है ना आपको, पानी भी एच पॉजिटिव आयन रिलीज करता है। तो इसका मतलब साफ है, है तो एसिड, पर इसके सामने जब एक ये शेर है तो ये बब्बर शेर है, और बब्बर शेर है तो वो अपना एसिडिक नेचर दिखाएगा, ठीक है। तो यहाँ से एच, यहाँ से ओ एच निकला, आर एक्स बन गया। क्या बन गया, आर एक्स, एल्काइल हैलाइड और एच टू ओ। जैसे हम कहें कि हमारे पास प्राइमरी अल्कोहल है R C H two O H, उसके ऊपर एच सी एल का रिएक्शन करा दो, जिंक क्लोराइड उत्प्रेरक है, एच टू ओ निकल जाएगा और आपको मिल जाएगा R C H two C L. जैसे आपके पास सेकेंडरी अल्कोहल है R R C H O H, इसके ऊपर एच सी एल का रिएक्शन कराओगे तो क्या निकलेगा, एच टू ओ निकलेगा और आपको मिल जाएगा क्या, आइसो एल्काइल क्लोराइड, यानी ये क्लोरीन सेकेंडरी कार्बन के ऊपर अटैच है। यदि टर्सरी अल्कोहल आपने ले लिया, उसके ऊपर एच सी एल का रिएक्शन करा दिया तो यहाँ भी एच टू ओ निकल गया और ये सी एल इस सेकेंडरी सॉरी टर्सरी कार्बन के ऊपर अटैच हो जाएगा, तो आपको एल्काइल क्लोराइड मिल रहा है हर बार, ठीक है। यहाँ देखना बहुत बढ़िया बातें हैं। नोट, एच एक्स की क्रियाशीलता का क्रम, एच सी एल सबसे कम क्रियाशील होता है इस रिएक्शन के लिए जो हम सीख रहे हैं। अल्कोहल के ऊपर जब एच एक्स का रिएक्शन करते हैं ना, तो अल्कोहल के ऊपर एच सी एल का रिएक्शन सबसे कम होता है, सबसे उससे ज़्यादा एच बी आर का, एच आई का रिएक्शन सबसे ज़्यादा होता है। और बेटे अल्कोहल की क्रियाशीलता का क्रम, प्राइमरी अल्कोहल सबसे कम क्रियाशील, सेकेंडरी उससे ज़्यादा, टर्सरी उससे ज़्यादा क्रियाशील होगा।
ठीक है, क्योंकि वो ओ एच नेगेटिव छोड़ने के बाद जो कार्बोकैटायन बनेगा ना, वो सबसे ज़्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन, टर्सरी कार्बोकैटायन सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा। इसलिए इस पर्टिकुलर रिएक्शन में अल्कोहल की क्रियाशीलता कौन सी की सबसे ज़्यादा होती है? तृतीयक अल्कोहल की, टर्सरी अल्कोहल की। जो हमारा टर्सरी अल्कोहल है वो एस एन वन रिएक्शन दिखाता है, जबकि प्राइमरी alcohol S N two reaction दिखाता है इस पर्टिकुलर रिएक्शन में। ठीक है, क्यों दिखाता है पिछले चैप्टर में मैंने आपको डिस्कस करवा दिया था ये बात, और जब इसका फ्रेश लेक्चर लिया था तो उसमें भी डिटेल में यह बात बताई थी। यदि डाउट हो तो आप वहाँ जाकर देख सकते हो। ठीक है बेटे, देख सकते हो वहाँ जाकर। चलो आगे चलते हैं, एक मिनट रुक जाओ ज़रा, लाइट वालों ने अलग परेशान कर रखा। चलो, अमोनिया से क्रिया, अमोनिया से क्रिया, यह अमोनिया है, इसके ऊपर अल्कोहल का रिएक्शन करोगे तो यहाँ से H और यहाँ से OH निकल जाएगा, ये निकल गया H टू O, यहाँ एन एच टू बचा, R आ गया ना उसकी जगह, आर एन एच टू बन गया हमारे पास प्राइमरी अमीन। इसके ऊपर फिर अल्कोहल का रिएक्शन होगा, यहाँ से H और यहाँ से OH, एच टू ओ निकल गया। अब आर दो आ गए, आर आर एन एच, ये सेकेंडरी अमीन मिल, मिल गया, आर टू एन एच भी इसे कह सकते हो। इसके ऊपर फिर दोबारा अल्कोहल का रिएक्शन करोगे तो यहाँ से H, यहाँ से OH, एच टू ओ निकल गया। अब हमारे पास बच गया आर थ्री एन टर्सरी अमीन, इसके ऊपर फिर दोबारा से अल्कोहल का रिएक्शन, अब यहाँ निकलने वाला एच है ही नहीं। ठीक है, तो स्थिति ये बनेगी आर जुड़ तो जाएगा, चार हो गए, आर फोर एन पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव इसके साथ होगा, इसे हम कहेंगे फोर डिग्री अमोनियम साल्ट, चतुष्क अमोनियम लवण। जैसे आप अमोनिया के ऊपर रिएक्शन करा दो सी एस थ्री ओ एच की, एच टू ओ निकल गया, C S three N H two मिल जाएगा। फिर दोबारा से रिएक्शन कराओगे फिर एच टू ओ निकल जाएगा, सी एस थ्री दो हो गए। फिर दोबारा रिएक्शन कराओ एच टू ओ निकलेगा, सी एस थ्री अब तीन हो गए। फिर दोबारा रिएक्शन कराओ, अब एच टू ओ निकलने के लिए यहाँ एच है ही नहीं, पर सी एस थ्री चार हो जाएंगे, एन ओ एच साथ में जुड़ेगा, टेट्रा मिथाइल अमोनियम हाइड्रोक्साइड या चतुष्क लवण है ये, four degree salt. H N O three से क्रिया, यह है अल्कोहल, यह है H N O three, O H N O two लिख दिया हमने इसे, एच एन ओ थ्री को, यहाँ से एच यहाँ से O H. H N O three strong acid होता है तो एसिडिक नेचर दिखाएगा यहाँ, नाइट्रिक अम्ल प्रबल अम्ल है ना, यहाँ से एच यहाँ से ओ एच, एच टू ओ निकल गया आर ओ एन ओ टू, इसे कहते हैं एल्काइल नाइट्रेट। जैसे आप आर की जगह सी एस थ्री ले लो ना, सी एस थ्री ओ एच का जब आप एच एन ओ थ्री से रिएक्शन कराओगे तो एच टू ओ निकल जाएगा, C S three O N O two बनेगा, जिसे आप कह सकते हो methyl nitrate, methyl nitrate. Next, एक मिनट रुक जाओ, एक।
चलो एच एन ओ टू से क्रिया, अल्कोहल और H N O two, H N O two को ऐसे लिख सकते हो ओ एच एन ओ, यहाँ भी एच टू ओ निकल गया और आर ओ एन ओ मिल गया हमें, R O N O alkyl nitrite. जैसे आर की जगह आप सी एस थ्री करके इस रिएक्शन को लिख सकते हो। उसके बाद नंबर सोलहवां रासायनिक गुण है निर्जलीकरण या डिहाइड्रेशन। और इससे पहले आपको पता होना चाहिए प्रमुख निर्जलीकारक कौन कौन से डिहाइड्रेटिंग एजेंट हैं जो हमें इस्तेमाल करने चाहिए। एक तो है कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर, क्या है कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर, एक एच थ्री पी ओ फोर है, एक phosphorus pentoxide, A L two O three alumina, K H S O four, T H O two. ये सारे क्या हैं, यदि किसी को इनके साथ गर्म करोगे ना किसी कार्बनिक यौगिक को, तो उसमें से एच टू ओ रिमूव कर देंगे, पानी निकल जाता है उसमें से। जैसे C S three C H two O H है, इसका आप H two S O four concentrate H two S O four से जब रिएक्शन करोगे तो क्या होता है कि यहाँ से एच, यहाँ से ओ एच निकलेगा, ये निकल गया एच टू ओ, ठीक है। क्या बनेगा, C S three C S two H S O four, ये बन गया इथाइल हाइड्रोजन सल्फेट। अब यदि आप इस रिएक्शन को 100 डिग्री सी पर कराते हो तो ऐसे होगी ये रिएक्शन, ध्यान रखना। हमारे पास इथाइल अल्कोहल को यदि 100 डिग्री सी पर कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर के साथ गर्म करोगे तो एच टू ओ निकलेगा, पर इथाइल हाइड्रोजन सल्फेट आपको मिलेगा मेन प्रोडक्ट के रूप में। और यदि आपके पास इथाइल अल्कोहल है और आप कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर के साथ 130 से 140 डिग्री सी पर गर्म कर रहे हो तो एक में से एच और एक में से ओ एच निकल जाएगा। इथाइल अल्कोहल के दोनों अणुओं में से एक में से एच, एक में से ओ एच, एच टू ओ निकल गया। मेन प्रोडक्ट आ गया C two H five O C two H five di ethyl ether, ये मेन प्रोडक्ट आ जाएगा आपका। मतलब टेम्परेचर ध्यान रखना है, 100 डिग्री सी पर कैसे हुई रिएक्शन, 130 पर कैसे। और यदि आप इथाइल अल्कोहल को कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर के साथ 160 से 180 डिग्री सी पर गर्म करते हो तो यहाँ से एक तरफ से एच, एक तरफ से ओ एच निकल जाएगा, एच टू ओ निकल गया, ये बन गया आपका सी एच टू डबल बॉन्ड, यहाँ बन गया सी एच टू। तो क्या बनेगा, दो कार्बन वाला एल्कीन, जिसे आप इथीन कहते हो या एथिलीन। ये तीनों रिएक्शन में टेम्परेचर के हिसाब से याद रखना ही नहीं। और लिखा हुआ है मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा परीक्षा में ये पूछा जाता है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, ध्यान रखना। जैसे मान लो आपके पास कोई ऐसा अल्कोहल है चार कार्बन वाला जिसके दूसरे कार्बन पर ओ एच है और आप उसे गर्म कर रहे हैं कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर के साथ, तो समस्या ये आएगी, हमें पता है ओ एच यहाँ से निकलना है, एच यहाँ से निकालना चाहिए यहाँ से। तो एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था सेटजेफ, उन्होंने कहा था एच वहाँ से निकलेगा जहाँ कम है।
यहाँ तो तीन है, यहाँ तो दो है, यहाँ से निकलेगा। और यही वाला प्रोडक्ट ज़्यादा बनेगा जहाँ डबल बॉन्ड, भाई यहाँ से ओ एच, यहाँ से एच निकल गया, एच टू ओ तो निकल जाएगा, ये निकल गया एच टू ओ। पर डबल बॉन्ड जिसमें यहाँ आएगा ना वो ज़्यादा बनेगा, और जिसमें यहाँ से ओ एच और यहाँ से एच निकलेगा, डबल बॉन्ड यहाँ आएगा, वो कम बनेगा। तो यहाँ लिखा हुआ है, देखो देखो यहाँ डबल बॉन्ड वाला ब्यूट टू इन ज़्यादा मात्रा में बनेगा और ब्यूट वन इन बनेगा कम मात्रा में। ये है सेटजेफ का नियम कि एच वहाँ से निकलता है जहाँ एच कम हो, ठीक है। ब्यूटेन टू ऑल जो एक सेकेंडरी अल्कोहल है। यदि इस टर्सरी अल्कोहल को देख लो ना, two methyl propane two ol, tertiary alcohol है, कंसंट्रेट H two S O four के साथ गर्म कर रहे हैं <laughs> तो क्या होता है, यहाँ से एच और यहाँ से ओ एच निकल गया, H two O, double bonded मिल गया आपको हाइड्रोकार्बन, यानी टू मिथाइल प्रोपीन मिल गया। तो यहाँ एक नोट लिखा हुआ है जिसमें कोई कोई पेपर सेटर जो खतरनाक है वो सवाल पूछता है इस नोट के ऊपर। अल्कोहल के निर्जलीकरण के प्रति क्रियाशीलता, टर्सरी अल्कोहल सबसे ज़्यादा तैयार है कि मेरे में से निकाल लो पानी, सेकेंडरी अल्कोहल उससे कम और प्राइमरी अल्कोहल सबसे ही कम तैयार है डिहाइड्रेशन के लिए। आपको पता है ना डिहाइड्रेशन किसे कहते हैं, निर्जलीकरण, पानी की कमी हो जाना। जैसे जब बच्चे होते हैं ना, जो छोटे बच्चे, छोटे बच्चों को जब उल्टी दस्त लग जाते हैं, उल्टी दस्त, तो उल्टी दस्त लगने से उनके शरीर में पानी की कमी हो जाती है। और डॉक्टर के पास जब जाते हैं तो डॉक्टर कहता है कि इसे तो डिहाइड्रेशन हो रहा है जी, डिहाइड्रेशन। तो जो केमिस्ट्री वाले बच्चे हैं जिन्होंने केमिस्ट्री को समझ रखा है ढंग से, उन्हें एकदम समझ में आ जाता है कि डिहाइड्रेशन का मतलब पानी की कमी हो रही है इस बच्चे के अंदर। तो उन्हें कहते हैं ओ आर एस दो ही ना, ओ आर एस, ठीक है, ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन। चलो नंबर पंद्रह सत्रह, नंबर सत्रह, ऑक्सीकरण या ऑक्सीडेशन कैसे करते हैं हम अल्कोहल का। ये जो चीज़ यहाँ लिखी हुई ना बहुत इंपॉर्टेंट है हमेशा के लिए। अल्कोहल का ऑक्सीडेशन जब करते हैं तो एल्डिहाइड या कीटोन बनता है, एल्डिहाइड या कीटोन का ऑक्सीडेशन करते हैं तो कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है। जैसे आप ध्यान रखना, प्रमुख ऑक्सीकारक, प्रमुख अपचायक सिखा रखे हैं मैंने आपको बीच में अभी सिखाए थे, प्रमुख अपचायक के बाद सिखाए थे प्रमुख निर्जलीकारक, अभी सिखाए थे दो तीन मिनट पहले, और ये आ गया आपके पास प्रमुख ऑक्सीकारक। ऑक्सीकारक कार्बनिक रसायन में वे पदार्थ होते हैं जो हमें नवजात ऑक्सीजन प्रोवाइड कराते हैं, जैसे अपचायक वे पदार्थ होते हैं जो नवजात हाइड्रोजन प्रोवाइड कराते हैं, नवजात ऑक्सीजन देंगे। जैसे अम्लीय K M N O four, K M N O four में थोड़ा एसिड डाल रखा है, एच पॉजिटिव माने एसिड। क्षारीय K M N O four, K M N O four को डाल रखा बेस में। उदासीन K M N O four, K two C R two O seven plus H positive यानी अम्लीय पोटेशियम डाइक्रोमेट, यानी K two C R two O seven plus H two S O four भी आप इसे लिख सकते हो, अम्लीय एम एन ओ टू। ये सारे के सारे क्या हैं, ऑक्सीकारक हैं जो बहुत बढ़िया हैं, और इनमें से ध्यान रखना, इसका इस्तेमाल सबसे ज़्यादा करना आप, ठीक है। जैसे मैंने कहा था कि अपचायक में लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करना, L I A L H four का। इसी तरीके से ऑक्सीकारकों में आपको इस्तेमाल करना है अम्लीय पोटेशियम डाइक्रोमेट का, यानी K two C R two O seven plus H two S O four का। आ जाओ, जैसे आपके पास प्राइमरी अल्कोहल है R C H two O H, इसका जब भी आप ऑक्सीडेशन करोगे तो यहाँ से एच, यहाँ से एच और यहाँ से ओ एच, एच टू ओ निकल जाएगा, ये बनेगा आर सी एच ओ, ये बन गया R C H O aldehyde. Primary alcohol का ऑक्सीडेशन करोगे ना, प्राइमरी अल्कोहल के ऑक्सीडेशन से आपको एल्डिहाइड मिलेगा, और एल्डिहाइड का फिर ऑक्सीडेशन करते हो तो ऑक्सीजन इसमें जुड़ जाता है, ये बन जाता है R C O O H, R C double O H, carboxylic acid बन जाता है। यही तो बताया कि अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करोगे तो एल्डिहाइड या कीटोन बनेगा, और उसका ऑक्सीडेशन करोगे तो कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा। पर यदि प्राइमरी अल्कोहल है, प्राइमरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करने से हमेशा एल्डिहाइड मिलता है, और एल्डिहाइड के फर्दर ऑक्सीडेशन से आपको कार्बोक्सिलिक एसिड मिलता है। यदि आपके पास है, यदि आपके पास सेकेंडरी अल्कोहल है, देखो सेकेंडरी अल्कोहल ले लिया हमने, एक दो तीन चार पाँच कार्बन वाला, ठीक है, इसका नाम है पेंटेन टू ऑल या सेकेंडरी पेंटाइल अल्कोहल भी आप इसे कह सकते हो। यदि इसका ऑक्सीडेशन कर दिया तो यहाँ से एच, यहाँ से एच और यहाँ से ओ, एच टू ओ निकल गया, आपके पास बनेगा यहाँ सी ओ आ जाएगा, एक दो तीन चार, चौथे कार्बन पर सी ओ और फिर चौथे कार्बन पर सी ओ और ये पेंटेन टू ऑन जो एक कीटोन है। तो प्राइमरी अल्कोहल के ऑक्सीडेशन से एल्डिहाइड बनेगा, जबकि सेकेंडरी अल्कोहल के ऑक्सीडेशन से आपको मिलेगा कीटोन। अब यदि कीटोन का फर्दर आप ऑक्सीडेशन करोगे ना, आगे ऑक्सीडेशन करोगे, तो बस एक चीज़ ध्यान रखनी है, ध्यान क्या रखना है कि ये जो सी ओ ग्रुप है वो उस तरफ जाएगा जिस तरफ कम कार्बन है। इधर एक कार्बन है, इधर है, इधर कितने तीन, तो बॉन्ड यहाँ से टूटेगा। एक तो बनेगा दो कार्बन वाला कार्बोक्सिलिक एसिड और एक बनेगा तीन कार्बन वाला कार्बोक्सिलिक एसिड। ऑक्सीजन तो बहुत आयत में उपलब्ध है, इसे भी मिल जाएगी, इसे भी मिल जाएगी। तो एक तो बना आपका तीन कार्बन वाला C S three C S two C double O H यानी प्रोपियोनिक एसिड, सामान्य नाम है प्रोपियोनिक एसिड, I U P S C नाम होता है प्रोपेनोइक एसिड। एक बनेगा दो कार्बन वाला C S three C double O H, जिसे आप एसिटिक एसिड या इथेनोइक एसिड कह सकते हो, ठीक है ना। ध्यान रखना इस चीज़ को कि हमने जो है ये बॉन्ड क्यों तोड़ा है। जब भी आप कीटोन का ऑक्सीडेशन करते हो ना तो हमें कार्बोक्सिलिक एसिड मिलते हैं दो तरह के। ये सी ओ ग्रुप उधर जाना है जिस तरफ कार्बन परमाणुओं की संख्या क्या है, कम, जिस तरफ कार्बन परमाणुओं की संख्या क्या है, कम है। एक मिनट में देख लूँ जरा, सेल तो नहीं डाउन हुए है, अभी तो चल जाएगा काम। चलो आगे चलते हैं, आगे चलते हैं आगे। चलो।
अब हम बात करते हैं कि जैसे मान लो हमारे पास ये है टर्सरी ब्यूटाइल अल्कोहल है, OH, देखो ये OH जिस कार्बन से अटैच है वो टर्सरी कार्बन है। इसका यदि ऑक्सीडेशन करोगे ना तो ऑक्सीडेशन करने से क्या होता है कि यहाँ से तो H और यहाँ से एक H और ये O, H टू O निकल गया। अब हमारे पास क्या बचा है, यहाँ डबल बॉन्ड O, यहाँ डबल बॉन्ड O, और ये जो हमारा, ये जो हमारा सी एच टू ग्रुप है ये भी अलग हो जाएगा, ये भी यहाँ से क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। देखो दिखा रखा है ना, बॉन्ड टूट गया, C S three C S three C O और ये एच गया और ये गया, तो यहाँ जो है सी एच टू ही तो बचा, उसके साथ भी ऑक्सीजन जुड़ जाएगी। सी एच टू के साथ क्या जुड़ जाएगी, ऑक्सीजन, ये सी एच टू ओ बनेगा। सी एच टू ओ को आप एच सी एच ओ यानी फॉर्मल्डिहाइड, एक तो एसीटोन बन गया, एक फॉर्मल्डिहाइड बन गया। अब इनका दोनों का ऑक्सीडेशन करोगे तो इसके ऑक्सीडेशन से क्या होगा, मान लो इसमें तो इस सी, इसे ऐसे ही तो लिखते हैं, देखो C S three C O C S three. अब यहाँ यदि मैं कहूँ कि हम कीटोन का ऑक्सीडेशन कर रहे हैं तो कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा, इसके इधर भी एक कार्बन, इधर भी एक कार्बन, तो यहाँ तो वो बात है ही नहीं, कहीं से भी तोड़ दो बॉन्ड। हमें पता है कि दो कार्बन वाला और एक कार्बन वाला, और ये एच सी एच ओ ये एक कार्बन वाला है ही, तो इससे एक तो दो कार्बन वाला मिलेगा आपको एसिटिक एसिड, और एक एक कार्बन वाला H C W H formic acid. वो एक कार्बन वाला चाहे तो कह दो यहाँ से बना और चाहे तो कह दो यहाँ से बना, बनता है दोनों जगह से ही, ठीक है। उसके बाद नंबर अट्ठारह, विहाइड्रोजनीकरण, डीहाइड्रोजिनेशन यानी हाइड्रोजन का निकलना। यदि आपके पास प्राइमरी अल्कोहल है R C H two O H और आप उसे कॉपर के साथ गर्म करते हो, कॉपर जो है हाइड्रोजन को रिमूव कर देता है, यहाँ से एच, यहाँ से एच, ये निकल गया, बनेगा आर सी एच ओ, ये बनेगा एल्डिहाइड। और यदि आपके पास सेकेंडरी अल्कोहल है, ये देखो R C H, R C H और ये ओ एच है, कॉपर के साथ गर्म करोगे तो यहाँ से एच, यहाँ से एच निकल जाएगा, ये बन जाएगा कीटोन। तो कॉपर की खासियत यह है कि यदि कॉपर, सिल्वर या गोल्ड के साथ आप किसी भी अल्कोहल को गर्म करोगे तो उसमें से एच टू निकल जाएगी, हाइड्रोजन गैस, और हाइड्रोजन गैस निकलने से आपको क्या मिलेगा, एल्डिहाइड या कीटोन मिलेगा। जैसे आपके पास ये टर्सरी ब्यूटाइल अल्कोहल है, कॉपर के साथ गर्म कर रही है टर्सरी अल्कोहल को, तो टर्सरी अल्कोहल के साथ समस्या आ जाती है, यहाँ से एच और यहाँ से ओ एच निकलता है, एच टू ओ डिहाइड्रेशन होता है इसमें, और आपको यह मिलता है टू मिथाइल प्रोपीन। टर्सरी अल्कोहल को कॉपर के साथ गर्म करने पर हाइड्रोजन गैस नहीं निकलती, ध्यान रखना, ठीक है। ऐसा पता क्यों होता है, क्योंकि हमें पता है कि यहाँ से ओ एच निकलने के बाद जो कार्बोकैटायन मिलेगा ना, टर्सरी कार्बोकैटायन, वो ज़्यादा स्टेबल होगा, इसलिए वही बनना पसंद करता है, इसलिए आती है ये समस्या। फ्रेश लेक्चर में समझा रखा है आपको। नंबर उन्नीस, हाइड्रोजन से क्रिया। यदि आपके पास ये प्राइमरी अल्कोहल है R C S two C S two O H, सॉरी हेलोजन से, हेलोजन से इसके ऊपर क्लोरीन का रिएक्शन करा दिया आपने, तो क्लोरीन का रिएक्शन कराने से क्या होता है, पहले यहाँ से एच, यहाँ से एच, इसका ऑक्सीडेशन होता है पहले स्टेप में। ऑक्सीडेशन हुआ, ये बना R C H two C H O, R C H two C H O, aldehyde बन गया। और आपको पता है सी एच ओ मेन कार्बन है, इसके जस्ट बराबर वाले कार्बन को आप कहते हो अल्फा कार्बन। क्या कहते हो? अल्फा कार्बन। अब इसके ऊपर रिएक्शन होगी क्लोरीन की, क्योंकि दो एच है ना, ये टू सी एल टू, दोनों एच दोनों C L two, H C L निकल गए और यहाँ दो सी एल आ जाएंगे। आर सी एच टू की जगह सी सी एल टू आ गया, C H O, alpha dichloro aldehyde. जैसे आपका ये है सेकेंडरी अल्कोहल, इसके ऊपर क्लोरीन का रिएक्शन कराओगे तो पहले ऑक्सीडेशन होगा, यहाँ से एच, यहाँ से एच, यहाँ से ओ, एच टू ओ निकल जाएगा, ये कीटोन मिल जाएगा। कीटोन का ये वाला अल्फा कार्बन है, उधर होता तो उसे अल्फा डैश कहते हैं, वहाँ भी रिएक्शन होती। ये दोनों एच निकलेंगे दो सी एल के साथ और दोनों एच की जगह दो सी एल आ जाएंगे, ये बन गया आपका R C C L two C O R, alpha dichloro ketone. ध्यान रखोगे इस चीज़ को, क्लोरीन के साथ कैसे रिएक्शन करता है हमारा अल्कोहल। उसके बाद नंबर बीस है दहन। ये तो बहुत आसान है, ध्यान रखना, दहन माने जलना। किसी भी अल्कोहल को यदि आप ऑक्सीजन के साथ गर्म करोगे तो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनेगा। आपको बैलेंस करके लिखना है तो ऐसे लिख लेना, वैसे बैलेंस करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये हो गए बेटे रासायनिक गुण। और हमारे पास जो सबसे पहला कंपाउंड है, एक मिनट होल्ड करो जरा, होल्ड करो, होल्ड। हाँ देखो बेटे एक मिनट, बीच बीच में थोड़ा डिस्टरबेंस हो रहा ना, कोई बात नहीं, होने दो डिस्टरबेंस, काम तो चल रहा है ना हमारा। आ जाओ, क्या पढ़ना था हमारा? पहला कंपाउंड है मिथाइल अल्कोहल, जिसे हम मिथेनॉल भी कहते हैं, कास्ट स्प्रिट भी कहते हैं, कास्ट नेफ्था भी कहते हैं, और सी एच थ्री ओ एच इसका अणुसूत्र है। मिथाइल अल्कोहल बनाने की विधियां, यदि आपके पास मिथाइल क्लोराइड है या क्लोरोमीथेन कह दो, या मिथाइल क्लोराइड है, इसके ऊपर आप जलीय एन ए ओ एच का रिएक्शन करा दो तो यहाँ से बीच में से क्या निकल रहा है, N A C L C S three O H, ये मिल गया आपको, एन ए सी एल निकल रहा।
दूसरा तरीका यह है कि आपके पास फॉर्मल्डिहाइड है एच सी एच ओ, इसका अपचयन कर दो आप, ये बॉन्ड टूट गया, एक एच इधर एक एच इधर, ये बन गया C S three single bond O H, इससे भी सी एस थ्री ओ एच आपको मिल जाएगा। ठीक है, चलो अगली बात करते हैं, मिथाइल अल्कोहल बनाने का तीसरा तरीका देखते हैं। तीसरा तरीका है आपके पास मिथाइल एसीटेट है C S three C double O C S three, इसका जो है आप क्या करो, जल अपघटन करो, एच ओ एच, माध्यम अम्लीय या क्षारीय कुछ भी ले सकते हो, तो यहाँ से बॉन्ड टूट जाएगा, इधर एच इधर ओ एच, ये बन गया C S three C double O H जिसकी हमें ज़रूरत नहीं है, ये बन गया साथ में सी एस थ्री ओ एच जिसकी हमें ज़रूरत है। इन दोनों को हम अलग कर सकते हैं बड़ी आसानी से, अभी सिखाऊंगा कैसे अलग करेंगे। बन तो गया ना मिथाइल अल्कोहल। अगला तरीका है फॉर्मिक एसिड है आपके पास एच सी डबल ओ एच, इसका आप अपचयन कर दो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से, तो क्या होगा, ये डबल बॉन्ड टूट जाएगा, चार एच हैं, अपचायक तो सबसे बढ़िया यही है, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड का इस्तेमाल करा करो, दो एच ऊपर दो नीचे, ये तो एच टू ओ निकल गया। देखो मेन चीज़ आ गई, सी के पास एक एच पुराना था, दो नए आ गए, सी एस थ्री ओ एच बन नहीं गया सी एस थ्री ओ एच। ठीक है, एक तरीका यह है आपके पास ग्रिग्नार्ड है C S three M G B R, इसे आप मिथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड कह सकते हो, जो एक ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है। इसके ऊपर आप ऑक्सीजन का रिएक्शन कराओ, ये सारी रिएक्शन अभी सिखाई मैंने थोड़ी देर पहले तुम्हें, ये मिल जाएगा C S three O M G B R, इसका आप जल अपघटन कर दो, ये यहाँ एच और यहाँ O H, O H M G B R, ये तो साइड प्रोडक्ट निकल गया, सी एस थ्री ओ एच हमें चाहिए था, बन गया लो मिथाइल अल्कोहल या मिथेनॉल। ठीक है ना। पर मेन चीज़ ये है देखो जो अब आई आपके सामने, इसमें बच्चे होते हैं परेशान ज़्यादा, और जो पेपर सेटर थोड़ा खतरनाक होता है वो इस सवाल को दे देता है, मीथेनॉल के औद्योगिक निर्माण की विधियां, और इसमें से ये विधि है लकड़ी के भंजक आसवन से या लकड़ी के भंजक आसवन द्वारा, लिखा हुआ है देखो यहाँ साफ, मोस्ट इंपॉर्टेंट। सबसे पहले क्या करना है आपको, लकड़ी के टुकड़े लेने हैं जिन्हें गुटके भी कहते हैं, और उन्हें फिर गर्म करना है बिना ऑक्सीजन के। गर्म, डेल्टा माने गर्म करना, विदाउट ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में या ऑक्सीजन की नियंत्रित मात्रा में गर्म करना है, जिससे आपको एक तो लकड़ी का कोयला मिलेगा और एक मिलेगी वाष्प, भाप। कास्ट कोयला, कास्ट लकड़ी को ही तो कहते हैं, और एक भाप मिलेगी, वाष्प मिलेगी। आप इस वाष्प को, कास्ट कोयले को तो अलग रख दो, ये तो बिक जाएगा मार्केट में। जो वाष्प मिली हमें, लकड़ी की जो भाप मिली, उसे आप ठंडा करो संघनित्र से। जब लकड़ी की भाप को संघनित्र से ठंडा करोगे ना, तो आप संघनित होकर वो द्रव मिलेगा एक आपको, और साथ में कास्ट गैस मिलेगी जो ठंडा कर रहे पर द्रवित नहीं हो रही। उस कास्ट गैस को तो अलग इकट्ठा कर लो, ईंधन का काम करेगी, पर जो द्रव है उसकी ज़रूरत है हमें। वो जो द्रव है उस द्रव को एक बर्तन में भर दो आप। बर्तन में भरोगे तो नीचे तो काले रंग का गाढ़ा गाढ़ा इकट्ठा हो जाएगा, जिसे कहते हैं कास्ट टार या लकड़ी का तारकोल, और ऊपर का हल्के भूरे रंग का लिक्विड आपको ऊपर मिलेगा, जिसे कहते हैं हम पायरोलिग्नियस अम्ल।
और ये पायरोलिग्नियस अम्ल ही है जो अगले स्टेप में हमें चाहिए। पायरोलिग्नियस अम्ल में एक तो होता है acetic acid C S three C double O H जिसे आप सिरका कहते हो, और एक होता है C S three C O C S three acetone, और एक होता है हमारी काम की चीज़ C S three O H methyl alcohol या मिथेनॉल, जिसे हम बनाना सीख रहे हैं। ये तीन चीज़ हैं इसके अंदर जो भूरे रंग का लिक्विड है ऊपर। तो अगला स्टेप है कि जो पायरोलिग्नियस एसिड है इसकी भाप बनाओ, और भाप बनाकर उसे भाप को कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी बुझे हुए चूने के ऊपर प्रवाहित कर दो। ऐसा करने से क्या होगा कि आपका जो एसिटिक एसिड है वो कैल्शियम एसीटेट के अवक्षेप के रूप में अलग हो जाएगा। यानी ये तीन चीज़ थी ना इसमें से, इन तीन चीज़ में से आपका जो एसिटिक एसिड है सिरका है वो कैल्शियम एसीटेट का अवक्षेप मिल जाएगा और उस अवक्षेप को छान के आप अलग कर लो। ठीक है, कैसे होगा? ये एसिटिक एसिड है आपका C S three C double O H, और ये है आपका सी ए ओ एच का होल ट्वाइस यानी बुझा हुआ चूना या चूने का पानी। तो यहाँ से एच, यहाँ से ओ एच, यहाँ से एच, यहाँ से ओ एच, एच टू ओ निकल गया दो, ये बना C S three C double O का होल ट्वाइस सी है। ये देखो कैल्शियम एसीटेट के अवक्षेप मिल जाएंगे, इन अवक्षेपों को छान के अलग कर लो आप। अब आपके पास दो चीज़ बची हैं, ये तो आपने अलग कर लिया ना इसमें से, इसे तो निकाल लिया, अब ये दोनों चीज़ बची और हमारा टारगेट है ये, एक तो एसीटोन बचा, एक अल्कोहल बचा है, मिथाइल अल्कोहल। पांचवा स्टेप है एसीटोन और इथाइल अल्कोहल है, उन दोनों के मिश्रण को छप्पन डिग्री सी पर आप गर्म करो। क्या होगा जब आप प्रभाजी आसवन विधि द्वारा करना है छप्पन पर गर्म, ऐसा करने से आपका एसीटोन उड़कर चला जाएगा अलग, एसीटोन उड़ के चला गया, एसीटोन अलग हो गया और आपके पास बचा है अल्कोहल। अब आप सोच रहे हैं अल्कोहल के अलावा कुछ और अशुद्धि भी तो हो सकती है उसमें बर्तन में सर, तो आप चौंसठ दशमलव सात डिग्री सी पर उसे गर्म करो। अब आपका जो उड़ेगा वो शुद्ध अल्कोहल उड़ेगा, इथाइल अल्कोहल। बस ये हो गया। ये है औद्योगिक निर्माण लकड़ी के भंजक आसवन से। अच्छा, एक और औद्योगिक निर्माण की विधि है जिसे कभी कभार कोई टीचर पूछ लेता है, अरा गहरा नत्थू खैरा, कोई टीचर ऐसा पूछ लेता है जो सोचता है कि चलो बच्चों के ऊपर ज़्यादा जोर नहीं पड़ना चाहिए, हम औद्योगिक निर्माण की इस विधि को पूछ लेते हैं। जल गैस या भाप अंगार गैस द्वारा। जल गैस इसे कहते हैं बेटे, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का जो मिश्रण होता है उसे जल गैस या भाप अंगार गैस कहते हैं। इसके ऊपर जब हाइड्रोजन का रिएक्शन कराओगे ना आप, तो हाइड्रोजन का रिएक्शन कराने से आपको सी एस थ्री ओ एच मिल जाएगा। बस ये ऊपर उत्प्रेरक है zinc oxide, copper oxide, temperature 300 degree C से 400 डिग्री सी रखना है, और क्रोमियम ऑक्साइड है उत्प्रेरक का वर्धक। उत्प्रेरक के वर्धक में रासायनिक पदार्थ होते हैं जो किसी उत्प्रेरक की क्रियाशीलता को बढ़ा देते हैं। ठीक है, वैसे आपको यदि उत्प्रेरक का वर्धक या उत्तेजक के बारे में ज़्यादा डिटेल में समझना है तो आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हो, उत्प्रेरक के वर्धक या उत्तेजक बाय Kmd Saharanpur, आपको पूरा लेक्चर मिल जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि वर्धक क्या होते हैं। देखो सी कितना है, एक, हाँ जी एक है। एच कितने हैं, दो और दो चार, तीन और एक चार, ऑक्सीजन एक है वो ये रखा हुआ।
तीसरा तरीका है कार्बन मोनोऑक्साइड के हाइड्रोजनीकरण द्वारा। ये कार्बन मोनोऑक्साइड है, ये हाइड्रोजनीकरण है, यानी हाइड्रोजन से क्रिया कर दो इसकी, हाइड्रोजन ये उत्प्रेरक लगा रखे टेम्परेचर, ये बन गया सी एच थ्री ओ एच और हाइड्रोजन। एक है मीथेन के ऑक्सीडेशन से, ये मीथेन है, ऑक्सीजन की क्रिया करा दो, सी एच थ्री ओ एच मिल जाएगा आपको। ये है औद्योगिक निर्माण के तरीके सी एच थ्री ओ एच के, मिथाइल अल्कोहल के। अब आते हैं हम भौतिक गुण पर। इस पर आते हैं भौतिक गुण पर। भौतिक गुण में मिथाइल अल्कोहल रंगहीन, ज्वलनशील व उदासीन द्रव है। इसका क्वथनांक याद रख सको तो याद रख लेना, चौंसठ दशमलव सात डिग्री सी। हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने के कारण जल में घुल जाता है, कार्बनिक विलायकों में भी घुल जाता है, पानी से हल्का होता है, गंध स्पिरिट के जैसी होती है, अत्यधिक विषैला है, पीने से अंधापन, पागलपन या ज़्यादा पियोगे तो मृत्यु। अब आ जाते हैं हम रासायनिक गुणों पर। चलो रासायनिक गुणों की बात करते हैं मिथाइल अल्कोहल के, सी एच थ्री ओ एच के। रासायनिक गुण में सबसे पहले सोडियम से क्रिया। जब सी एच थ्री ओ एच की सोडियम से क्रिया करोगे तो सोडियम तो हाइड्रोजन को धक्का देगा ही, C H three O N A बनेगा, हाइड्रोजन गैस निकल जाएगी, सोडियम मिथॉक्साइड बन गया। ये रिएक्शन अभी थोड़ी देर पहले सिखाई थी आपको। एसिटिक एसिड से क्रिया या एस्टरीफिकेशन या एस्टरीकरण, यह है एसिटिक एसिड और यह हमारा बेचारा सी एच थ्री ओ एच, बीच में से क्या निकल गया एच टू ओ, ये बन गया आपका एस्टर, जिसे आप मिथाइल एसीटेट कह सकते हो। एसिटाइल क्लोराइड से क्रिया, यह है C S three C O C L acetyl chloride, यह है C S three O H methyl alcohol, क्या निकल गया एच सी एल, बन गया C S three C double O C S three. Next, benzene sulphonyl chloride से क्रिया, यह है benzene sulphonyl chloride C six H five S O two C L, C S three O H से रिएक्शन, बीच में से एच सी एल निकल गया, दोनों जुड़ के कंपाउंड बन गया methyl benzene sulphonate. Acetic anhydride से क्रिया, इसे ध्यान रखना, बहुत आता है पेपर में एसिटिक एनहाइड्राइड। जब सी एच थ्री ओ एच का रिएक्शन कराओगे, अभी सिखाया था ये बॉन्ड टूट जाएगा, यहाँ ओ एच, यहाँ तो एच जुड़ गया, यहाँ O C S three, C S three C double O H, C S three C double O C S three. Benzyl chloride से क्रिया, benzyl chloride C six H five C O C L, बीच में से क्या निकल गया H C L, C six H five C double O C S three बन जाएगा मिथाइल बेंजोएट। आया था ना ये वाला रिएक्शन भी अभी। नेक्स्ट, सातवां रासायनिक गुण, सैलिसाइलिक एसिड से क्रिया। ये होता है सैलिसाइलिक एसिड, जब बेंजीन रिंग के ऊपर ओ एच हो और ऑर्थो पोजीशन पर एक सी डबल ओ एच हो, बराबर बराबर हो सी डबल ओ एच और ओ एच। यदि सी एच थ्री ओ एच का इसके साथ रिएक्शन कराओगे ना तो ये यहाँ से टूट के जुड़ेगा इधर, ये बॉन्ड गया इधर एच और इधर ओ सी एच थ्री, ये तो एच टू ओ निकल गया, ये निकल गया, और यहाँ जो है इसके ऊपर जहाँ सी डबल ओ एच था वहाँ बन जाएगा C double O C S three, ये बन गया, है ना आसान। मिथाइल सैलिसाइलेट या विंटर ग्रीन ऑयल भी कहते हैं इसे।
ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से क्रिया, यह है आपका सी एच थ्री ओ एच और यह है ग्रिग्नार्ड। क्या बन गया देखना बीच में, सी एच फोर गैस बन गई और C H three O M G B R निकल जाएगा। Side product oxidation most important लिखा हुआ देख लो। यह है हमारे पास C H three O H methyl alcohol, इसका ऑक्सीडेशन करोगे, यहाँ से एच, यहाँ से एच, यहाँ से ओ, एच टू ओ निकल गया, प्रोडक्ट आ गया सी एच टू ओ, जिसे सारी दुनिया एच सी एच ओ कहती है, फॉर्मल्डिहाइड। फॉर्मल्डिहाइड का भी यदि आप ऑक्सीडेशन करोगे तो ऑक्सीजन जुड़ जाएगा और सी एच ओ कन्वर्ट हो जाएगा सी डबल ओ एच में। ये बन गया formic acid, H C double O H. क्या बन गया? Formic acid. चलो आगे चलते हैं, आगे चलें आगे। डीहाइड्रोजिनेशन यानी हाइड्रोजन का निकलना। आपको सिखाया था कॉपर के साथ जब भी गर्म करोगे, कॉपर की खासियत है हाइड्रोजन को निकालने की, यह बन गया C H two O, C H two O को ऐसे लिखते हैं एच सी एच ओ, फॉर्मल्डिहाइड बन गया। कंसंट्रेट एच सी एल से क्रिया, सी एच थ्री ओ एच और H C L, H two O निकल गया, प्रोडक्ट आपका मेन ये आना ही है मिथाइल क्लोराइड। एच बी आर से भी ऐसे ही क्रिया होगी, बिल्कुल कर लोगे इसे तो। ठंडे एच आई से क्रिया, ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है भाई, मुझे यहाँ लिखवाना चाहिए था इंपॉर्टेंट। ठंडे एच आई से क्रिया, सी एच थ्री ओ एच जब एच आई से रिएक्शन करता है तो क्या होता है, ये बॉन्ड टूट जाएगा, दो एच आई हैं, एक एच इधर एक एच इधर, तो ये एक तो बन गया सी एच फोर, एक बन गया एच टू ओ, और जो दो आई बचे हैं ना उनकी आयोडीन गैस की तरह निकलेंगे, मैं आई टू की तरह। गर्म एच आई से क्रिया, C H three O H plus H I गर्म करोगे, एच टू ओ निकल गया, सी एच थ्री आई बन गया। पी सी एल थ्री से क्रिया, आपको पता है पी सी एल थ्री कैसे क्रिया जब भी करते हैं तो तीन लेते हैं हम अणु, पी सी एल थ्री से क्रिया करोगे तीनों बॉन्ड टूट जाएंगे, तीनों सी एल एक एक के साथ, पी सब के साथ, सी एच थ्री सी एल तो बनेंगे तीन और एच थ्री पी ओ थ्री बनेगा एक। उसके बाद पी सी एल फाइव से क्रिया, यह है सी एच थ्री ओ एच, इसकी पी सी एल फाइव से जब भी आप क्रिया कराओगे ये बॉन्ड गए, पाँच सी एल हैं, एक यहाँ जुड़ेगा एक यहाँ और बीच में पी सी एल थ्री, तो C H three C L, P O C L three और एच सी एल। ठीक है, चलें नेक्स्ट, चलो नेक्स्ट, थायोनिल क्लोराइड से क्रिया, थायोनिल क्लोराइड से क्रिया, थायोनिल क्लोराइड तो पी सी एल फाइव का भाई है, आपको पता है। सी एच थ्री ओ एच की एस ओ सी एल टू से क्रिया करोगे, ये ऑक्सीजन के दोनों तरफ के बॉन्ड टूट गए, एक सी एल इधर एक सी एल इधर, बीच में एस ओ, ये तो बन गया सी एच थ्री सी एल, ये बन गई एस ओ टू गैस, ये बन गया एच सी एल। उसके बाद एन एच थ्री से क्रिया, ये है C H three O H N H three से क्रिया, बीच में से एच टू ओ निकल गया, C H three N H two बन गया, जिसे आप प्राइमरी अमीन कह सकते हो, मिथाइल अमीन है। एलुमिना से क्रिया, ए एल टू ओ थ्री को एलुमिना भी कहते हैं।
C S three O H, C S three O H, alumina के साथ जब गर्म करोगे तो एच टू ओ निकल जाएगा और आपको डाई मिथाइल ईथर मिल जाएगा, या मिथाइल मिथाइल ईथर, या methyl O methyl. Concentrate H two S O four से क्रिया। अब कंसंट्रेट H two S O four से क्रिया को ध्यान से देख लो। यदि ये C S three O H है और ये H two S O four है, ठंडा concentrate H two S O four है, तो एच टू ओ निकलेगा और C S three H S O four methyl hydrogen sulphate मिलेगा। और यदि आप 140 पर गर्म करोगे तो दो अणुओं में से निकल जाएगा एच टू ओ और आपका डाई मिथाइल ईथर बन जाएगा। इन दोनों रिएक्शन का टेम्परेचर याद रखना पड़ेगा आपको जरूर। अगला है दहन। क्या है दहन? दहन, मिथाइल अल्कोहल को गर्म करो ऑक्सीजन के साथ और दो चीज़ लिख कर आ जाओ, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। बस बैलेंस करने की जरूरत नहीं, उपयोग पर आ जाओ मिथाइल अल्कोहल के। कार्बनिक यौगिकों के निर्माण में 80% पेट्रोल और 20% अल्कोहल को पावर अल्कोहल कहते हैं, जिसे हम ईंधन की तरह इस्तेमाल करते हैं। रेडिएटर में प्रशीतक के रूप में, रंजक औषधि सेंट के निर्माण में, कार्बनिक विलायक के रूप में। मिथाइल अल्कोहल के परीक्षण, पहला टेस्ट सोडियम से क्रिया करके हाइड्रोजन मुक्त करता है। दूसरा टेस्ट कंसंट्रेट H two S O four की उपस्थिति में सैलिसाइलिक एसिड से क्रिया कराने पर विंटर ग्रीन ऑयल बनता है, जिसकी विशिष्ट गंध होती है। अभी बना था ना विंटर ग्रीन ऑयल। और पोटेशियम डाइक्रोमेट है, अम्लीय या रक्त तप्त कॉपर के साथ फॉर्मल्डिहाइड की विशिष्ट तीखी गंध आती है। फॉर्मल्डिहाइड की गंध बहुत तेज होती है, बहुत तेज गंध होती है, गंध से ही आप पहचान लोगे फॉर्मल्डिहाइड को, इतनी तेज होती है फॉर्मल्डिहाइड की गंध कि आप उसे गंध से ही पहचान लोगे। चलो आ जाओ। अब इसका बड़ा भाई है, मिथाइल अल्कोहल का बड़ा भाई है इथाइल अल्कोहल या इथेनॉल या C two H five O H. निर्माण की सामान्य विधियां कैसे बना सकते हो आप इथाइल अल्कोहल को? पहला तरीका है कि आप इथाइल ब्रोमाइड ले लो, उसके ऊपर सिल्वर हाइड्रोक्साइड का जल अपघटन करा दो, ए जी बी आर निकल जाएगा, C two H five O H आपको मिल जाएगा। दूसरा तरीका है कि इथाइल एसीटेट ले लो और इसका जो है जलीय एन ए ओ एच से इसका जल अपघटन करा दो, यहाँ से बॉन्ड गया, इधर एन ए इधर ओ एच, ये बन गया C S three C double O N A, ये बन गया हमारी मेन चीज़ C two H five O H ethyl alcohol. तीसरा तरीका है फॉर्मल्डिहाइड के ऊपर ग्रिग्नार्ड का रिएक्शन कराओ, आपको बताएं यहाँ से बॉन्ड टूटेगा, इधर सी एस थ्री इधर एम जी बी आर, ये बन गया सी एस थ्री और ये बन गया सी एच टू और ये ओ के साथ एम जी बी आर. और जब ओ एम जी बी आर आता है तो आपको पता ही है जल अपघटन कराओगे तो यहाँ से बॉन्ड टूट जाएगा, ये तो निकल जाएगा M G O H B R, तो साइड प्रोडक्ट निकल गया आपका, और मेन प्रोडक्ट आ गया आपका C S three C H two O H, ये आ गया बस इथाइल अल्कोहल। तो ये तरीका है इसका बनाने का इथाइल अल्कोहल का। चौथा तरीका देखो इथाइल अल्कोहल का क्या है।
एसिटल्डिहाइड है C S three C H O, इसके ऊपर अपचयन करा दो आप, अपचायक ले रखा है आपने सोडियम अल्कोहल, ये बॉन्ड गया एक, एक एच इधर एक एच इधर, ये बन गया सी एस थ्री, ये बन गया C H two single bond O H बन गया C S three C H two O H. एक तरीका है इथाइल एमीन ले लो C two H five N H two, इसके ऊपर एच एन ओ टू का रिएक्शन करा दो। आपको बताया हुआ एच एन ओ टू का रिएक्शन ऐसे कराते हैं हम, ओ एच एन ओ, ये बॉन्ड गया O H N O, C two H five O H, N two gas और एच टू एस। औद्योगिक निर्माण किण्वन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। औद्योगिक निर्माण की विधि यह है कि आपके पास सुक्रोज होना चाहिए, सुक्रोज माने चीनी, शक्कर या शुगर, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, उसे आप जो है ना जल अपघटन कर दो उसका। इन्वर्टेज एंजाइम चाहिए जो ईस्ट से आपको मिलता है, तो जल अपघटन करने से एक तो ग्लूकोज मिलेगा और एक मिलेगा फ्रक्टोज। अब जो ग्लूकोज और फ्रक्टोज है उसमें जाइमेज एंजाइम चाहिए, ईस्ट से ही मिलेगा, उसका टुकड़े हो जाएंगे, दो तो बन जाएंगे आपके इथाइल अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये भी तरीका है इथाइल अल्कोहल बनाने का। यही तरीका तो अपनाती हैं शराब बनाने की फैक्ट्रियाँ, जितनी भी शराब बनाने की फैक्ट्रियाँ हैं वे इस तरीके को बहुत इस्तेमाल करती हैं। एक तरीका है स्टार्च होना चाहिए आपके पास, C six H ten O five whole N, और उसका जल अपघटन कर दो आप डाई डाई स्टेज एंजाइम की उपस्थिति में, आपको मिल जाएगा माल्टोज। और फिर आपका माल्टोज का जल अपघटन होगा माल्टेज एंजाइम की उपस्थिति में, जो यीस्ट या खमीर से ही मिलता है, तो आपको मिल जाएगा ग्लूकोज। ठीक है, और फिर ग्लूकोज जो है उसका जल अपघटन, ग्लूकोज के जल अपघटन से क्या होगा, ग्लूकोज के टूटने से क्या होगा, जाइमेज एंजाइम की उपस्थिति में इसका किण्वन होगा, जिससे आपको इथाइल अल्कोहल मिल जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलेगी। भौतिक गुण, इथाइल अल्कोहल रंगहीन व ज्वलनशील द्रव है, विशिष्ट गंध होती है, स्वाद इसका तीखा होता है, आर्द्रताग्राही है और उदासीन है। रासायनिक गुण इथाइल अल्कोहल के। दहन, इथाइल अल्कोहल को ऑक्सीजन के साथ गर्म करोगे, बस दो चीज़ लिख कर आनी है, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। सोडियम से क्रिया, ये यहाँ से हट जाएगा, इसकी जगह कौन आ जाएगा, सोडियम। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से क्रिया, ये ग्रिग्नार्ड से रिएक्शन करेगा जब भी तो इतनी चीज़ निकलेगी, सी टू एच सिक्स कहते हैं इसे, इथेन गैस। बाकी मेन प्रोडक्ट के अलावा साइड प्रोडक्ट बनेगा ही। एसिटिक एसिड से क्रिया, ये है एसिटिक एसिड, ये है आपका अल्कोहल, एच टू ओ निकल गया, एस्टर बन जाएगा, जिसे आप कह सकते हो इथाइल एसीटेट। और इस रिएक्शन में एस्टर बनता है तो इसलिए इस रिएक्शन को हम कहते हैं एस्टरीकरण। क्या कहते हैं बेटे, एस्टरीकरण इसे इसलिए कहते हैं क्योंकि इस रिएक्शन में क्या बनता है, एस्टर। एच सी एल से क्रिया, यह आपका अल्कोहल है, ये एच सी एल है, एच टू ओ निकलेगा बीच में से और सी एल आ जाएगा इस ओ एच की जगह। कंसंट्रेट H two S O four से क्रिया, ये है आपका अल्कोहल, ये है H two S O four. यदि सौ डिग्री सी पर करोगे तो ये होगा, एक सौ चालीस पर करोगे तो ये होगा, एक सौ सत्तर, एक सौ साठ से एक सौ सत्तर पर करोगे तो ये होगा। ये तीनों इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। ये लिखा हुआ देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट। ये रिएक्शन तीसरी बार आ गई आज।
रेड फास्फोरस व एच आई द्वारा अपचयन, ये अल्कोहल है, रेड फास्फोरस और एच आई से आपको नवजात हाइड्रोजन मिले, बॉन्ड गया, दोनों तरफ एक एक एच जुड़े, एच टू ओ निकल गया, मेन चीज आ गई C two H six ethane. Alcohol का जब आप अपचयन करते हो तो आपको एल्केन मिलता है, क्या मिलता है? एल्केन। उसके बाद पी सी एल थ्री से क्रिया, पी सी एल थ्री में तो तीन लेने पड़ेंगे, अल्कोहल आता ही आपको। पी सी एल फाइव से क्रिया आपको आती है, थायोनिल क्लोराइड S O C L two इसका भाई है, ये रिएक्शन आती है। ए एल टू ओ थ्री निर्जली कारक है, ये दो अणु हैं, ए एल टू ओ थ्री के साथ गर्म कर दिया तो आपको ईथर मिल जाएगा। यदि 240 पर गर्म करोगे और 350 पर, ये दोनों टेम्परेचर आपको याद करके जाने हैं। ये कुछ जो मैं बता रहा हूँ ना बातें ही ना याद करके जाना ज़रूर हर एक हालत में। चलो क्लोरीन से क्रिया बताया था कि जब आप क्लोरीन से क्रिया करने जाओगे पहले ऑक्सीडेशन होगा और आपको एसिटल्डिहाइड मिलेगा, फिर आपको बताया ये अल्फा, ये तीनों हटाने हैं यहाँ से, तो ट्राई क्लोरो एसिटल्डिहाइड आपको मिलेगा जिसे क्लोरल भी कहते हैं। फिर आ गया ऑक्सीडेशन, ये है C C H three C H two O H का ऑक्सीडेशन करोगे, यहाँ से एच, यहाँ से एच, यहाँ से ओ, ये एच टू ओ निकल गया। आपके पास बचा है C H three C H O acetaldehyde, इसका ऑक्सीडेशन करोगे तो ओ जुड़ जाएगा, C H three C double O H acetic acid आपको मिलेगा, जिसे आप सिरका भी कहते हो। कॉपर से क्रिया, कॉपर से क्रिया करोगे तो आपको पता है कॉपर क्या करता है, यहाँ से एच, यहाँ से एच, एच टू निकालता है कॉपर, और आपको अब भी एसिटल्डिहाइड ही मिलेगा। क्या मिलेगा? एसिटल्डिहाइड। उपयोग देखो इसके, कार्बनिक विलायक है, कार्बनिक यौगिकों का निर्माण इससे करते हैं, शराब इससे बनती है, मोटर व जहाज़ों का ईंधन है ये, ठीक है। और पारदर्शक साबुन, इत्र, सौंदर्य प्रसाधन का निर्माण भी इससे हम करते हैं जीवों के परिरक्षण में। अब इसका परीक्षण देखो, टेस्ट, आप इथाइल अल्कोहल का टेस्ट कैसे कर सकते हो कि ये इथाइल अल्कोहल ही है। इथाइल अल्कोहल में सोडियम का टुकड़ा डालने पर बुदबुदाहट के साथ हाइड्रोजन गैस निकलती है। हाइड्रोजन से क्रिया करेंगे तो सोडियम इथॉक्साइड मिल जाएगा ना, हाइड्रोजन गैस तो निकलेगी जब आप सोडियम से रिएक्शन करोगे इसके। इथाइल अल्कोहल की क्रिया पोटेशियम डाइक्रोमेट और एच टू एस ओ फोर के साथ कराने पर विशिष्ट गंध वाले एसिटल्डिहाइड व एसिटिक एसिड बनते हैं, ठीक है। ऑक्सीडेशन है ये, ऑक्सीकरण। Ethyl alcohol plus I two plus N O H और गर्म कर दो तो आपको मिलेगा आयोडोफॉर्म, और पीले रंग का अवक्षेप इसका देखने को मिलेगा, ये भी इसकी पहचान है। और एसिटिक एसिड और ethyl alcohol concentrate H two S O four के साथ जब रिएक्शन करोगे तो इथाइल एसीटेट बनेगा, जिसमें से फलों जैसी मीठी गंध आएगी, जैसे मम्मी ने आपके फल काट के दे रखे हों आपको, इससे भी पहचान होती है इसकी।
फ्रूट चाट बना के दे रखा हो आपकी मम्मी ने। चलो आगे चलते हैं। अब हमें पता होना चाहिए परम अल्कोहल या एब्सोल्यूट अल्कोहल क्या होता है। ये सवाल बहुत पूछते हैं बच्चे। परम अल्कोहल का मतलब जो 100% शुद्ध अल्कोहल होता है उसे कहते हैं परम अल्कोहल। इसे परिशोधित स्पिरिट को कैल्शियम ऑक्साइड के ऊपर आसूत करके अथवा स्थिर क्वाथी आसवन द्वारा बनाया जाता है। एक पता होना चाहिए परिशोधित स्पिरिट या रेक्टिफाइड स्पिरिट क्या होती है। पिचानवे दशमलव आठ सात प्रतिशत तो अल्कोहल हो, उसमें four point one three percent हो पानी, इसे कहते हैं परिशोधित स्पिरिट। शर्करा विलयन के किण्वन से प्राप्त द्रव के आसवन से बनाया जाता है परिशोधित स्पिरिट। यह एक स्थिर क्वाथी मिश्रण होता है। अब आप कहोगे कि सर स्थिर क्वाथी मिश्रण का मतलब क्या है? आप YouTube पर सर्च कर सकते हो स्थिर क्वाथी मिश्रण बाय Kmd Saharanpur या स्थिर क्वथनांकी मिश्रण बाय Kmd Saharanpur, ठीक है। फिर है अल्कोहलीय पेय या अल्कोहलिक बेवरेज। इनमें नशा करने वाला पदार्थ अल्कोहल होता है। ये दो प्रकार के होते हैं अल्कोहलिक पेय पदार्थ। कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। कौन कौन से प्रकार हैं भाई देखो जरा। दो प्रकार के होते हैं। एक तो होते हैं अनासूत, इनमें तीन से पंद्रह परसेंट अल्कोहल होता है, जैसे बियर जौ से बनती है, तीन से पाँच परसेंट अल्कोहल होता है। वाइन ये अंगूर से बनती है, आठ से दस परसेंट अल्कोहल होता है। साइडर ये सेब से बनता है, तीन से छः परसेंट अल्कोहल होता है। एक होते हैं आसूत डिस्टिल्ड। अनासूत अल्कोहल के आसवन से प्राप्त होते हैं। इनमें पैंतीस से पचपन परसेंट इथाइल अल्कोहल होता है, जैसे विस्की जौ से बनती है, चालीस से पचास परसेंट अल्कोहल होता है। ब्रांडी अंगूर से बनती है, चालीस से पचास परसेंट अल्कोहल होता है। रम शीरे से बनती है, चालीस से पचपन परसेंट अल्कोहल होता है। एक पता होना चाहिए आपका पावर अल्कोहल। पावर अल्कोहल में क्या होता है? पावर अल्कोहल में बीस परसेंट तो होता है, ये उल्टा लिख दिया यहाँ, बीस परसेंट तो होता है परिशोधित अल्कोहल और अस्सी परसेंट होता है गैसोलीन। गैसोलीन का मतलब पेट्रोल जिसे आप कहते हो। वाहनों का ईंधन का काम करता है। यहाँ तो बीस लिख लेना, वहाँ अस्सी लिख लेना। फिर हमें पता होना चाहिए मैथिलीकृत स्पिरिट क्या होती है। इथाइल अल्कोहल के शराब के रूप में दुरुपयोग को रोकने के लिए इसमें मिथाइल अल्कोहल को मिलाया जाता है। इस क्रिया को विकृतीकरण कहते हैं। इस प्रकार प्राप्त अल्कोहल को विकृतीकृत अल्कोहल या मैथिलीकृत स्पिरिट कहते हैं। मैथिलीकृत स्पिरिट क्या हो, क्या क्या चीज़ होती है इसमें? परिशोधित स्पिरिट होती है पिचासी से नब्बे परसेंट, मिथाइल अल्कोहल होता है दस से पंद्रह परसेंट, पिरीडीन भी होती है थोड़ी बहुत ही, और नेफ्था होता है।
अब एक बहुत बढ़िया चीज़ है अल्कोहल के अंतः परिवर्तन। ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है अंतः परिवर्तन अल्कोहल का, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अंतः परिवर्तन में सबसे पहले निम्न अल्कोहल से उच्च अल्कोहल कैसे बनता है, यानी कम कार्बन वाले अल्कोहल से ज़्यादा कार्बन वाला अल्कोहल कैसे बनेगा। ये हमारे पास आर ओ एच है अल्कोहल, इसके ऊपर आप एच आई का रिएक्शन कर दो, यहाँ से एच, यहाँ से ओ एच, एच टू ओ निकल गया, आर आई मिल जाएगा। हाँ जी मिल गया आर आई। आर आई के ऊपर आप के सी एन का रिएक्शन करोगे तो ये निकल गया के आई, आर सी एन मिल गया, हाँ जी मिल गया। अभी इसका कर दो आप अपचयन, दो बॉन्ड यहाँ से टूट जाएंगे, दो एच इधर दो एच इधर, ये मिल जाएगा R C S two N S two, हाँ जी मिल गया R C S two N S two. अब आप इसके ऊपर एच एन ओ टू का रिएक्शन कर दो, आपको पता है एच एन ओ टू के रिएक्शन में नाइट्रोजन के दोनों तरफ के बॉन्ड टूट जाते हैं, ओ एच एन ओ, तो एन टू निकल गया एच टू ओ। इन्हें साइड प्रोडक्ट को चाहे लिखो भी ना, कोई दिक्कत नहीं है, मेन चीज़ आएगी R C S two O H. देखो अब ये आई मेन चीज़ R C S two O H, और ये क्या था आर ओ एच। बताओ बीच में एक कार्बन बढ़ नहीं गया क्या? वहाँ बढ़ गया ना बीच में एक कार्बन। तो आप कार्बन परमाणुओं की संख्या जब बढ़ा देते हो अल्कोहल में तो हम कहते हैं कि आपने निम्न अल्कोहल से उच्च अल्कोहल बनाया है। जैसे आप बिल्कुल इसी तरीके से ये मिथाइल अल्कोहल से बना सकते हो इथाइल अल्कोहल। देखो है ना बीच में कार्बन सी एस टू बढ़ गया, बिल्कुल सेम मेथड है। ये जरूर आना चाहिए निम्न अल्कोहल से उच्च अल्कोहल बनाना, निम्न अल्कोहल से उच्च अल्कोहल बनाना जरूर आना चाहिए आपको। ठीक है बेटे, चलो आगे चलते हैं। फिर है बेटे उच्च अल्कोहल से निम्न अल्कोहल। देखो ये उच्च अल्कोहल है, इसमें बीच में सी एस टू दिख रहा होगा, इसका ऑक्सीडेशन करो, यहाँ से एच, यहाँ से एच, एच टू ओ निकल जाएगा, आपको मिल जाएगा आर सी एच ओ। इसका ऑक्सीडेशन करोगे तो मिल जाएगा आर सी डबल ओ एच। इसके ऊपर सोडा लाइम का रिएक्शन करोगे तो आपको मिल जाएगा आर एच। आर एच के ऊपर सल्फ्यूरिल क्लोराइड का रिएक्शन कराओगे तो दो सी एल है, एक सी एल यहाँ, एक सी एल यहाँ, एच सी एल निकल जाएगा और ये एस ओ टू गैस निकलनी ही निकलनी है, आर सी एल बनेगा। आर सी एल के ऊपर आप जलीय एन ए ओ एच का रिएक्शन करा दो या जल अपघटन करा दो इसका एन ए ओ एच की उपस्थिति में, एन ए सी एल निकल जाएगा, आर ओ एच मिल गया। इस आर ओ एच को देखो और इसे देखो R C S two O H, बीच का ये कार्बन गायब हो गया ना। तो उच्च अल्कोहल से निम्न अल्कोहल बनाने का ये तरीका है। जैसे आप दो कार्बन वाला अल्कोहल है आपका इथाइल अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल से मिथाइल अल्कोहल आप बिल्कुल इसी तरीके से बना सकते हो। ठीक है बेटे, फिर आता है हमारा नेक्स्ट, फिर आता है हमारा प्राइमरी अल्कोहल से सेकेंडरी अल्कोहल। प्राइमरी अल्कोहल से सेकेंडरी अल्कोहल कैसे बनता है इसे भी देख लो। यह इस अल्कोहल को ध्यान से देखो, प्राइमरी अल्कोहल है, ओ एच ग्रुप प्राइमरी कार्बन के ऊपर अटैच है। सबसे पहले आप थायोनिल क्लोराइड का इसके ऊपर रिएक्शन करा दो, आपको पता है एस ओ टू निकल के भाग जाएगी, एच सी एल भाग जाएगी, ये बनेगा आपका R C S two C S two C L. हाँ जी बन गया।
अभी इसके ऊपर अल्कोहलिक KOH का रिएक्शन कराओगे। अल्कोहलिक KOH की साथ खासियत ये होती है कि वो HX को रिमूव करता है, इस कार्बन से H को और इस वाले कार्बन से Cl को, HCl निकाल दिया। यहाँ बचा आपका R C H C H double bond C H two, ये बन गया। अब इसके ऊपर HBr का रिएक्शन करो, मार्कोनिकॉफ्स रूल लगेगा, नेगेटिव पार्ट कम हाइड्रोजन पर, R C H B R single bond C H three, R C H B R single bond C H three. जलीय के ओ एच से रिएक्शन कराओगे, यहाँ से के, यहाँ से बी आर निकल जाएगा, के बी आर निकल गया, और जहाँ से बी आर निकला वहीं ओ एच आएगा, ये आ गया ओ एच। अब बताओ यहाँ ओ एच कहाँ था? प्राइमरी कार्बन पर अटैच था, प्राइमरी अल्कोहल, और यहाँ ओ एच कहाँ है? सेकेंडरी कार्बन के ऊपर अटैच है। प्राइमरी अल्कोहल से सेकेंडरी अल्कोहल बनाने का ये बहुत बढ़िया तरीका है। जैसे आप नॉर्मल प्रोपाइल अल्कोहल से आइसोप्रोपाइल अल्कोहल बना सकते हो, बिल्कुल इसी मेथड को फॉलो करना है आपको। उसके बाद आते हैं नंबर चार पर, सेकेंडरी अल्कोहल से टर्सरी अल्कोहल कैसे बनेगा। यह आपके पास सेकेंडरी अल्कोहल है, देख लो OH ग्रुप जिस कार्बन के ऊपर अटैच है वो सेकेंडरी कार्बन है, इसका ऑक्सीडेशन करा, यहाँ से H, यहाँ से H, H2O निकल गया और आपका बन गया ये क्या, कीटोन RCOR। इसके ऊपर ग्रिग्नार्ड का रिएक्शन करा दिया RMgX का, तो ये बन गया आपका तीन आर आगे COMgX। आपको पता है OMgX जब भी आता है जल अपघटन कर दो, करने से क्या होगा, ये तो निकल जाएगा साइड प्रोडक्ट, मेन प्रोडक्ट आ गया ये OH आ गया। अब आप देखो ये OH group primary carbon secondary carbon के ऊपर अटैच था, सेकेंडरी अल्कोहल था, जबकि ये वाला OH ग्रुप टर्सरी कार्बन के ऊपर अटैच है, वो टर्सरी अल्कोहल है। तो प्राइमरी अल्कोहल से टर्सरी अल्कोहल बनाने का ये बहुत अच्छा तरीका है। उसके बाद प्राइमरी अल्कोहल से टर्सरी अल्कोहल तो बना दोगे, प्राइमरी से टर्सरी, जब प्राइमरी से सेकेंडरी बना दिया, सेकेंडरी से टर्सरी, तो आप प्राइमरी से टर्सरी बनाने के लिए इन दोनों मेथड को वन बाई वन यूज़ करोगे। आपको पता होना चाहिए पावर अल्कोहल का मतलब क्या है। अच्छा अच्छा ठीक है, ये तो अभी बताया था मैंने, बताया था ना। पावर अल्कोहल का मतलब होता है कि इसमें 80% तो गैसोलीन पेट्रोल है, 20% है इसमें अल्कोहल। एरोमेटिक हाइड्रोक्सी यौगिक, एरोमेटिक हाइड्रोक्सी यौगिक, जिस हाइड्रोक्सी यौगिक में बेंजीन रिंग प्रेजेंट होती है उसे एरोमेटिक हाइड्रोक्सी कंपाउंड कहते हैं। जिसमें क्या प्रेजेंट होती है, बेंजीन रिंग, उसे हम कहते हैं एरोमेटिक हाइड्रोक्सी कंपाउंड। और ये दो प्रकार के होते हैं, एरोमेटिक अल्कोहल, इनमें OH ग्रुप सीधे बेंजीन रिंग से नहीं जुड़ा होता है। देखो OH ग्रुप सीधा तो नहीं जुड़ रहा बेंजीन रिंग में, बीच में CH2 है, इसे हम कहते हैं बेंजाइल अल्कोहल। बेंजाइल अल्कोहल कोई बेंजाइल अल्कोहल एरोमेटिक अल्कोहल है। और दूसरे होते हैं फिनॉल, जो हमारे पास हैं इस चैप्टर में। फिनॉल कौन से होते हैं, इनमें OH ग्रुप बेंजीन रिंग से सीधे, बेंजीन रिंग से सीधे जुड़ा होता है। देखो OH ग्रुप सीधा जुड़ा हुआ है फिनॉल, इसी की सबसे ज़्यादा जरूरत है। इसे हाइड्रोक्सी बेंजीन भी कहते हैं, कार्बोलिक एसिड भी कहते हैं।
रंगे ने इसे कोलतार कहा था। जैसे इसमें ओ OH सीधा जुड़ा हुआ, इसे कहते हैं ऑर्थोक्रेसोल। जब एक ओ OH और एक सी एच थ्री हो, दो ओ OH हो तो उसे कैटेचॉल कहते हैं, एक ओ OH एक सी डबल ओ एच सैलिसिलिक एसिड कहते हैं। अभी आया था सैलिसिलिक एसिड थोड़ी देर पहले, एक रिएक्शन कराया था सैलिसिलिक एसिड का हमने। यदि ओ OH इस तरह जुड़े हुए हो तो उसे क्विनॉल कहते हैं या हाइड्रोक्विनॉन, और यदि तीन ओ OH इस तरह जुड़े हुए हैं तो पायरोगैलोल कहते हैं। ये सारे फिनॉल हैं। फिनॉल का वर्गीकरण तीन प्रकार के होते हैं फिनॉल। एक तो मोनोहाइड्रिक फिनॉल, इनमें ओनली वन ओ एच ग्रुप होगा, मोनोहाइड्रिक फिनॉल में एक ओ एच होगा। जैसे ये फिनॉल है ही आपका, ये भी एक मोनोहाइड्रिक फिनॉल है, एक ओ एच है, ये भी मोनोहाइड्रिक फिनॉल है, ये भी मोनोहाइड्रिक, ये भी। मोनोहाइड्रिक फिनॉल की खासियत ये होती है कि उनमें एक ओ एच ग्रुप होता है। दूसरे आपको पता चल गया क्या है, डाईहाइड्रिक फिनॉल, इनमें दो ओ एच ग्रुप प्रेजेंट होते हैं। जैसे आपका ये है कैटेचॉल, इसमें भी दो ओ एच ग्रुप हैं, इसे कहते हैं रिसोर्सिनॉल, इसे क्विनॉल या हाइड्रोक्विनॉन। ये जो है ना सामान्य नाम है जो मैं बोल रहा हूँ, आई यू पी एस सी नाम नहीं है। उसके बाद होते हैं ट्राईहाइड्रिक फिनॉल, इनमें तीन ओ एच ग्रुप प्रेजेंट होंगे। देखो, देखो तीन है पायरोगैलोल में, इसमें भी तीन है, हाइड्रोक्सीक्विनॉल इसमें भी तीन है, फ्लोरोग्लूसिनॉल तीन है, तीन ओ एच ग्रुप हैं, तो ट्राई ट्राईहाइड्रिक फिनॉल आप कह सकते हो। फिनॉल का नामकरण सबसे पहले सामान्य या निरर्थक पद्धति, इसका नाम है फिनॉल, इसका नाम है ऑर्थोब्रोमोफिनॉल, इसका नाम है ऑर्थोक्रिसोल। सामान्य नाम है, निरर्थक का मतलब कोई नियम कानून नहीं है इसमें, कभी कभार कोई नियम कानून आ जाता है। इसका नाम है मेटाक्रेसोल, इसका नाम है पैराक्रेसोल। देखना क्या क्या अंतर है। आईयूपीएसी पद्धति ऐसी है जो एकदम समझ में आ जाएगी। आईयूपीएसी पद्धति में ये दो ओ एच हैं, one two di hydroxy, hydroxy hydroxy, one two di hydroxy benzene, ये वन और थ्री है, वन थ्री डाई हाइड्रोक्सी बेंजीन हो जाएगा, वन थ्री डाई हाइड्रोक्सी बेंजीन। इसे देखना जरा, ये one two three four, one four di hydroxy benzene, ये इसमें थ्री हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड, क्या नाम है, थ्री हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड। ये सीनियर ग्रुप है, नंबरिंग यहाँ से होगी one two three, three hydroxy benzaldehyde. और ये यहाँ सीनियर है C double O H, two hydroxy benzoic acid, ये सीनियर है one two three, two three di hydroxy benzene sulphonic acid, S O three है, सल्फोनिक एसिड ग्रुप सीनियर है ना, इसलिए उसे बाद में लगाना है। ठीक है, कुछ प्रैक्टिस करते हैं। जैसे इसका नाम सबको पता होना चाहिए, फिनॉल और हाइड्रोक्सी बेंजीन।
पहले सामान्य नाम है, फिर IUPAC। इसका नाम है कैटेचॉल, जिसमें दो OH बराबर बराबर होते हैं। वन टू डाई हाइड्रोक्सी बेंजीन इसका IUPAC नाम है। इसका नाम है रिसोर्सिनॉल, IUPAC नाम है one three, one three di hydroxy benzene. IUPAC नाम ज़्यादा आसान लगेंगे आपको इसमें। इसका नाम है क्विनॉल या फिर one four di hydroxy benzene. IUPAC पद्धति, यदि हम फिनॉल का नॉमेनक्लेचर करते हैं तो IUPAC पद्धति बहुत आसान है, उसमें कुछ रटना नहीं पड़ता, समझ के आराम से काम चल जाता है। इसका नाम है बेटे पायरोगैलोल, IUPAC one two three tri hydroxy benzene. इसका नाम है हाइड्रोक्सीक्विनॉल और one two four tri hydroxy benzene. इसका नाम है फ्लोरोग्लूसिनॉल और one three five tri hydroxy benzene, one three five ही तो है। और इसका नाम है मेटा हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड, और वैसे थ्री हाइड्रोक्सी है, IUPAC में थ्री हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड है। मेटा कहते हैं ना इसे, ऑर्थो मेटा पैरा, मेटा पर है हाइड्रोक्सी तो मेटा हाइड्रोक्सी। इसे देखना जरा। इसका नाम है ऑर्थो हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड और वैसे two hydroxy benzoic acid. IUPAC में टू हाइड्रोक्सी और उसमें ortho, ortho hydroxy benzoic acid. और इसका नाम है ortho meta di hydroxy benzene sulphonic acid, और इसमें ऑर्थो मेटा की जगह two three, two three di hydroxy benzene sulphonic acid. आ जाओ आगे आ जाओ। देखो बेटे, अब हमें सीखना है phenol. Phenol C six H five O H यानी बेंजीन रिंग के ऊपर ओ एच है तो इसे हम कहते हैं फिनॉल। क्या कहते हैं? फिनॉल। फिनॉल में सबसे पहले प्रयोगशाला विधियां देखते हैं। डाई एजोनियम लवण के जल अपघटन द्वारा, ठीक है, ये हमारे पास एनिलीन है, बेंजीन रिंग के ऊपर एन एच टू, इसके ऊपर N A N H two और एच सी एल का रिएक्शन करना है, इसे कहते हैं डाइएजोटाइजेशन। इस रिएक्शन को मैं समझाऊंगा आगे डिटेल में, अभी तो सिर्फ इतना याद रखो। वैसे जो रिवीजन कर रहे तो आपको पता ही है कि कैसे होती है रिएक्शन। जब भी आप एनिलीन के ऊपर N A N H two H C L, N A N O two और एच सी एल का रिएक्शन करते हो तो एन एच टू कन्वर्ट हो जाता है एन टू सी एल में। इसे कहते हैं बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड। आप रिएक्शन यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हो, इसे बताने की ज़रूरत नहीं, सीधा यहाँ से इसे बनाओ। इसका आप जल अपघटन कर दो अम्लीय माध्यम में, तो यहाँ से ये बॉन्ड गया, यहाँ से ये बॉन्ड गया, एन टू गैस निकलनी है, इधर एच इधर ओ एच जुड़ गया, एन टू गैस निकलनी है, एच सी एल निकलना है, ये एच सी एल ही तो निकल रहा, तो आपका बेंजीन रिंग के ऊपर क्या आ गया, ओ एच बन गया फिनॉल। दूसरा तरीका है बेंजीन सल्फोनिक एसिड से।
बेंजीन सल्फोनिक एसिड से कैसे बनाओगे भाई फिनोल? ये है बेंजीन सल्फोनिक एसिड, देखो ये बेंजीन सल्फोनिक एसिड है, ठीक है। बेंजीन सल्फोनिक एसिड का सोडियम साल्ट है, सोडियम बेंजीन सल्फोनेट। इसके ऊपर NaOH का रिएक्शन जब आप कराओगे, एक तो ये निकल गया H टू O यहाँ से, और एक Na2SO3 ये निकल गया, ठीक है, Na2SO3। अब हमारे पास क्या बचा है? हमारे पास बचा है Na और O, O Na आ गया, सोडियम फिनॉक्साइड बन गया ये। अब इसका HCl से रिएक्शन कराओगे तो NaCl, ये NaCl निकल गया, H आ जाएगा यहाँ, फिनॉल बन जाएगा। हेलो बेंजीन के जल अपघटन से, ये हेलो बेंजीन जैसे क्लोरोबेंजीन, इसका जलीय NaOH से रिएक्शन कराओगे तो NaCl निकल जाएगा और Cl की जगह आ जाएगा OH, ये बन गया फिनॉल। नेक्स्ट देखना जरा, नंबर चार, सैलिसाइलिक एसिड से बेंजीन रिंग के ऊपर OH और सी डबल ओ एच है, सोडा लाइम से रिएक्शन करा दो, ये निकल जाएगा NaHCO3 और ये H आ जाएगा यहाँ। इस H को दिखाओ या ना दिखाओ, हमें पता है फिनॉल बनाया, H को उसे दिखाने की ज़रूरत भी नहीं है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के ऑक्सीडेशन से, ये है Grignard C six H five M G B R, oxidation करोगे C six H five O M G B R, फिर जब, जब आपको ओ एम जी बी आर दिखाई देता है, जल अपघटन करोगे, बॉन्ड गया, देखो C six H five O H नहीं आ गया, M G O H B R side product निकला है हमारा। नेक्स्ट, औद्योगिक विधियाँ। औद्योगिक विधियों में एक है हमारे क्यूमीन से, ये है क्यूमीन, जब benzene C six H five C H, इधर भी सी एच थ्री इधर भी, इसका ऑक्सीडेशन करोगे ना तो यहाँ दोनों ओ आ जाएंगे, O O H C O O H, इसे कहते हैं क्यूमीन हाइड्रोपरोक्साइड। अब इसका जल अपघटन करोगे, यहाँ से भी गया, यहाँ से भी गया, इधर एच इधर ओ एच, ये एच टू ओ निकल गया, ये C S three C O C S three acetone निकल गया, और ये बेंजीन रिंग के ऊपर क्या आ गया, ओ एच। राशिक प्रक्रम द्वारा, राशिक, राशिक क्या दो इंपॉर्टेंट है क्योंकि वैज्ञानिक का नाम आ रहा। ये बेंजीन है, ये एच सी एल है, ये हाफ ओ टू है, H H O H two O निकल गया, बचा सी एल है, वो आ गया इसके ऊपर क्लोरोबेंजीन। क्लोरोबेंजीन का जब आप जल से रिएक्शन कराओगे एच सी एल निकल जाएगा, ओ एच आ जाएगा यहाँ, फिनॉल बन गया। चलो आगे चलते हैं। डाउ प्रक्रम, कौन सा प्रक्रम? डाउ, इंपॉर्टेंट है। क्लोरोबेंजीन है, NaOH से रिएक्शन कराया, NaCl निकल गया और OH आ गया आपका। CuCl2, ये टेम्परेचर प्रेशर याद रहेगा तो रख लेना। फिनॉल के भौतिक गुण देखो, फिनॉल द्रव या कम गलनांक वाले ठोस होते हैं। C six H five रंगहीन है, C six H five O H यानी फिनॉल रंगहीन है, विशिष्ट गंध वाला ठोस। वायु या प्रकाश में रखने पर गुलाबी या लाल हो जाता है ऑक्सीडेशन के कारण।
चौथा इंपॉर्टेंट है, देखो इसका भौतिक गुण, अंतर अणुक हाइड्रोजन बॉन्ड बनने के कारण फिनॉल का क्वथनांक यानी बॉइलिंग पॉइंट आशा से अधिक होता है। फिनॉल के सारे अणु जुड़ गए हाइड्रोजन बॉन्ड से। पूछ, पूछा जा सकता है कि फिनॉल का जो फिनॉल का जो क्वथनांक है वो उम्मीद से ज़्यादा क्यों है? क्योंकि फिनॉल के अणु आपस में जुड़े होते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा, इसलिए होता है ऐसा। देखो पैरानाइट्रोफिनॉल है हमारे पास, ये अंतर अणु हाइड्रोजन बॉन्ड है, इसलिए मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है पैरानाइट्रोफिनॉल। और यदि हम बात करें, यदि ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल की बात करें तो इसमें अपने अंदर ही बन गया हाइड्रोजन बॉन्ड, अंतर अणु हाइड्रोजन बॉन्ड, इसलिए मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट कम होंगे। ये भी सवाल आ जाता है, क्लास अलेवेंथ में भी समझाया था ये सवाल मैंने आपको अलेवेंथ में जब, या फिर आप यूट्यूब पर सर्च कर लेना hydrogen bond by Kmd Saharanpur, तो ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा, hydrogen bond by Kmd Saharanpur. Phenol ठंडे जल में कम व गर्म जल में अधिक घुलनशील होते हैं, ध्यान रखना। नोट, पॉलीहाइड्रिक फिनॉल या पॉलीहाइड्रोक्सीफिनॉल भी कह सकते हो, जल में अधिक अधिक घुलनशील होते हैं क्योंकि OH ग्रुप जल के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेते हैं। तो जल के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड जितने ज़्यादा बनेंगे ना, उतना ही फिनॉल पानी में घुलेगा। नोट, नोट सारे इंपॉर्टेंट होते हैं, ध्यान रखना। यदि फिनॉल में OH ग्रुप की ऑर्थो पोजीशन पर NO2, F, CHO, COOH आदि ग्रुप प्रेजेंट हो तो अंतरा अणुक हाइड्रोजन बॉन्ड बनने के कारण ऐसा फिनॉल जल में अघुलनशील होता है, क्योंकि वह जल के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बनाता, उसे अपने से ही फुर्सत नहीं है, अपने अंदर ही बना लिया हाइड्रोजन बॉन्ड। जैसे ऑर्थोफ्लोरोफिनॉल है, अपने अंदर ही हाइड्रोजन बॉन्ड बना लिया, जिसे हम कहते हैं अंतरा अणुक हाइड्रोजन बंध या इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्ड, जिसकी वजह से जब अपने अंदर ही हाइड्रोजन बॉन्ड बना लिया तो पानी के साथ कहाँ बनाएगा, कहाँ घुलेगा, वो पानी में घुलने का ही नहीं है। फिनॉल विषैले होते हैं। फिनॉल भी कैसे होते हैं? विषैले। अब आ जाओ रासायनिक गुण पर। अब हम देखेंगे फिनॉल के रासायनिक गुण। रासायनिक गुण में पहला है OH ग्रुप के कारण अभिक्रिया, जिसमें ये वाला बॉन्ड टूटना है। प्रबल क्षारों से क्रिया, ये हमारा फिनॉल है, NaOH से क्रिया, यहाँ से H, यहाँ से OH बन गया सोडियम फिनॉक्साइड। सक्रिय धातुओं से क्रिया, ये फिनॉल है, Na आपको पता है, इसे हाइड्रोजन को हटा देगा, ये बॉन्ड जाएगा ना यहाँ से ONA, ये हो गया सोडियम फिनॉक्साइड बन गया। ग्रिग्नार्ड से क्रिया, ये फिनॉल है, ये ग्रिग्नार्ड है, क्या निकल गया CH4, तो सेम रिएक्शन है।
जैसे आपका दिखा रहा था अल्कोहल, वैसी रिएक्शन ये दिखा रहा। एसिटाइलेशन, ये है हमारा फिनॉल और ये है एसिटाइल क्लोराइड, एच सी एल निकल गया और दोनों जुड़ गए, फिनॉल एसीटेट बन गया। ठीक है, फिनॉल की एसिटिक एनहाइड्राइड से रिएक्शन कराओगे तो ये बॉन्ड गया यहाँ एच और यहाँ C six H five O, ये तो बन गया C S three C double O H, ये बन गया C S three C double O C six H five. Benzoylation, benzo, benzoylation, benzoylation या बेंजोइलीकरण या साटन बाउमैन अभिक्रिया, ये फिनॉल है, ये C six H five C O C L है, बेंजोइल क्लोराइड, यहाँ से एच यहाँ से सी एल, दोनों जुड़ गए, बीच में सी डबल ओ आ गया, फिनाइल बेंजोएट या डाईफिनाइल एस्टर भी आप इसे कह सकते हो, डाईफिनाइल एस्टर। उसके बाद एल्काइलेशन या इथरीकरण या विलियमसन संश्लेषण, इंपॉर्टेंट होगा ये, ये लिखा हुआ इंपॉर्टेंट। देखो ये है हमारे पास फिनॉल, इसका एन ए ओ एच से हमने रिएक्शन करा दिया, एच टू ओ निकल गया और ये बन गया आपका सोडियम फिनॉक्साइड। ये आपका सोडियम फिनॉक्साइड है, इसका C S three B R से रिएक्शन करा दिया, एन ए बी आर निकल गया, ये बन गया आपका मिथाइल फिनाइल ईथर या एनिसॉल। ठीक है, ये आपका सोडियम फिनॉक्साइड है, इसके ऊपर C two H five B R का रिएक्शन करा दिया तो एन ए बी आर निकल गया, ये बन गया आपका C six H five O C two H five ethyl phenyl ether या फिनेटॉल। ठीक है, सल्फोनाइलेशन, ये आपका फिनॉल है और ये है आपका टोसाइल क्लोराइड या पैराटोलुइन सल्फोनिल क्लोराइड, एच सी एल निकल जाएगा, दोनों जुड़ के प्रोडक्ट बन गया पिरिडीन की उपस्थिति में, फिनाइल टोसाइलेट, फिनाइल टोसाइलेट। अब, अब हमें फिनॉल के रिएक्शन देखने हैं जिसमें ये ओ एच को रिलीज करेगा। जिंक चूर्ण से क्रिया, ये फिनॉल है, इसका जिंक से रिएक्शन करा तो जेड एन ओ निकल जाएगा और आपको बेंजीन मिल जाएगा। पी सी एल फाइव से क्रिया, पी सी एल फाइव से क्रिया, ये तीनों बॉन्ड टूटेंगे। ठीक है, पहले यहाँ देख लो ये वाला, आपको पता है पी सी एल फाइव से जब भी क्रिया होती है ऑक्सीजन के दोनों तरफ के बॉन्ड टूट जाते हैं, एक सी एल इधर एक सी एल इधर, बीच में पी ओ सी एल थ्री बनेगा, ये क्लोरोबेंजीन बन गया, पी ओ सी एल थ्री और एच सी एल। अब ये जो आपका जो है, ये जो आपका फिनॉल था, इसके ऊपर पी ओ सी एल थ्री फिर दोबारा से रिएक्शन ऐसा कर देता है जिससे हमें ट्राईफिनाइल फॉस्फेट मिलता है। ये दूसरा स्टेप याद रखना है इसमें फिनॉल के रिएक्शन में, जब पी सी एल फाइव से क्रिया करते हैं। पी सी एल थ्री से तो रिएक्शन आती है आपको करनी, ठीक है, एन एच थ्री से क्रिया कर लोगे, एन एच थ्री से क्रिया, बुकरर अभिक्रिया, देखो एन एच थ्री को ऐसे लिख रखा है H N H two, H two O निकल गया, मेन प्रोडक्ट आ गया आपका एनिलीन इंक।
फिर उसके बाद बेंजीन रिंग के कारण अभिक्रियाएं, तीसरे तरह की अभिक्रियाएं हैं बेंजीन रिंग के कारण। और बेंजीन रिंग के कारण अभिक्रिया में आपको पता होना चाहिए OH के पास एक लॉन पेयर है, वो लॉन पेयर पूरे रिंग में घूम जाएगा, जिसकी वजह से ऑर्थो पोजीशन पैरा पोजीशन एक्टिवेट हो जाएंगी। देखो ऑर्थो और पैरा रिएक्शन यहाँ यहाँ या यहाँ होगी, ये आपको बनाना आना चाहिए अनुनाद, कई बार सिखा दिया मैंने ये। देखो जैसे हेलोजिनेशन है, ये फिनॉल है, ब्रोमीन का रिएक्शन या तो यहाँ से एच बी आर निकलेगा या तो यहाँ से, तो या तो यहाँ जुड़ेगा बी आर या तो यहाँ, ठीक है, या तो ऑर्थोब्रोमोफिनॉल या तो पैराब्रोमोफिनॉल। यदि आप इसकी ब्रोमीन वाटर की उपस्थिति में रिएक्शन कराते हो तो तीनों जगह हो जाती है रिएक्शन, यहाँ भी यहाँ भी और यहाँ भी, और फिर आपको ट्राई ब्रोमोफिनॉल मिलता है। ये दोनों रिएक्शन आपकी आनी चाहिए, आपको ज़रूर आनी चाहिए दोनों रिएक्शन। सल्फोनेशन, सल्फ्यूरिक एसिड से क्रिया, सल्फोनेशन में हम एच टू एस ओ फोर से रिएक्शन करते हैं और एच टू एस ओ फोर को सिखा रखा है कि आपको ऐसे लिखना है O H S O three H, या तो यहाँ से निकलेगा या तो यहाँ से, एस ओ थ्री एच या तो यहाँ जुड़ेगा या तो यहाँ जुड़ेगा, तो दो तरह के प्रोडक्ट का मिक्सचर मिलेगा आपको, ortho hydroxy benzene sulphonic acid और para hydroxy benzene sulphonic acid. ज़्यादा ये बनेगा वो बनेगा कम। नेक्स्ट नाइट्रेशन, नाइट्रीकरण, इसमें एच एन ओ थ्री से रिएक्शन होनी है, जिसे हम ऐसे लिखते हैं, या तो एन ओ टू यहाँ जुड़ेगा या तो यहाँ, दो तरह का मिक्सचर मिल जाएगा आपको। और यदि आप ये तो डाइल्यूट एच एन ओ थ्री था, कंसनट्रेट एच एन ओ थ्री और कंसनट्रेट एच टू एस ओ फोर की उपस्थिति में करोगे तो तीनों जगह रिएक्शन हो जाएगी और आपको क्या मिलेगा, ट्राई नाइट्रोफिनॉल, जिसे पिक्रिक एसिड भी कहते हैं, विस्फोटक पदार्थ है, पीले रंग का क्रिस्टलीय ठोस है, कड़वा है, प्रबल अम्ल है, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम नाइट्रोसोनीकरण। नाइट्रोसोनीकरण में क्या होता है कि हमारे पास ये फिनॉल है, हम रिएक्शन करते हैं एच एन ओ टू के साथ, O H N O, H two O निकलेगा, या तो एन ओ यहाँ जुड़ेगा या तो यहाँ, दो तरह के प्रोडक्ट मिलेंगे। फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन, इसमें सी एस थ्री सी एल के साथ या तो ये सी एस थ्री यहाँ जुड़ेगा या तो यहाँ, एच सी एल निकलना ही है, ठीक है बेटे। ये तो रिएक्शन सारी आती हैं आपको, ये इंपॉर्टेंट है। Friedel Craft acylation, C S three C O C L, acetyl chloride से क्रिया, या तो C S three C O C S three यहाँ जुड़ेगा या तो यहाँ, दो तरह के प्रोडक्ट का मिक्सचर मिलेगा। संघनन अभिक्रिया, संघनन अभिक्रिया में आप एसीटोन से क्रिया देख लो, ये एसीटोन है C S three C O C S three, और ये फिनॉल एक ये है एक ये, एच टू ओ निकल गया, दोनों फिनॉल इसके ऊपर जुड़ गए, ये बन गया बिसफिनॉल ए। क्या बना है, बिसफिनॉल ए। नेक्स्ट लेडेरर मानसे अभिक्रिया या बेकेलाइट का निर्माण लिखा हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इस रिएक्शन की लिखकर प्रैक्टिस जरूर कर लेना भाई। ये हमारे पास फिनॉल है, एक दो तीन चार फिनॉल, एक सी एच टू ओ ये लिया, एक ये लिया, एक ये, चार ही लिए, H two O H two O निकल गया, ये सब जुड़ गए आपस में, इसे कहते हैं बेकेलाइट, जिसके बिजली के स्विच बोर्ड बनते हैं, होल्डर बनते हैं, इंपॉर्टेंट है बेकेलाइट।
बैकेलाइट एक थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है। क्या है? थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। थैलीन अभिक्रिया, यह है थैलिक एसिड, CO और OH, यानी यहाँ भी सी डबल ओ एच है, यहाँ भी। गर्म करोगे एच टू ओ निकल जाएगा, ये बन जाएगा आपका थैलिक एनहाइड्राइड। और इसके ऊपर जब फिनॉल रिएक्शन करता है तो एच टू ओ निकल गया और ये बन गया आपका फिनोफ्थलीन। ये भी थैलीन अभिक्रिया कहते हैं इसे, इंपॉर्टेंट है ये भी। नेक्स्ट, युग्मन अभिक्रिया। युग्मन अभिक्रिया कपलिंग रिएक्शन, यह है आपका C six H five N two C L, benzene diazonium chloride, और यह है फिनॉल, एच सी एल निकल जाएगा, दोनों जुड़ गए। पैरा हाइड्रोक्सी एजोबेंजीन, ऑरेंज या रेड कलर के कलर होता है डाई। अन्य अभिक्रियाओं में आपको देखना है फ्रीस पुनर्विन्यास अभिक्रिया। यह है हमारे पास फिनॉल, ये है एसिटाइल क्लोराइड, यहाँ से क्या निकलेगा H C L, C O C S three यहाँ आ गया। उसके बाद ये फिनाइल एसीटेट जो बना है 60 डिग्री सी पर, ये C O C S three group यहाँ आ जाएगा, यहाँ से एच वहाँ चला गया और 160 पर यहाँ आ जाएगा। तो ऑर्थो हाइड्रोक्सी एसिटोफिनॉन और पैरा हाइड्रोक्सी एसिटोफिनॉन बनते हैं। हम तो सीधे इसकी रिएक्शन इसके साथ कराकर यही दिखाते हैं एसिटाइलेशन से। फ्रीडल क्राफ्ट एसिटाइलीकरण में बीच की चीज़ को तो दिखाते ही नहीं, फ्रीस ने बताया कि पहले ये बनता है फिर उसका पुनर्विन्यास होता है। उसके बाद गाटरमैन कोच एल्डिहाइड संश्लेषण इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या होता है कि कार्बन मोनोऑक्साइड जब एच सी एल से रिएक्शन करता है तो एच सी ओ सी एल बनेगा, जिसे फॉर्माइल क्लोराइड हम कहते हैं। और ये हमारे पास है फिनॉल, इसके ऊपर जब रिएक्शन होगा तो यहाँ से क्या निकल जाएगा एच सी एल, और ये आ जाएगा सी एच ओ ग्रुप यहाँ, पैरा हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड। इसके बाद राइमर टीमैन अभिक्रिया बेटे हर साल पेपर में आती है, फिनॉल क्लोरोफॉर्म एन ए ओ एच, ठीक है, समझा रखी है रिएक्शन, बहुत इंपॉर्टेंट है राइमर टीमैन अभिक्रिया। और ये भी राइमर टीमैन अभिक्रिया है, इसमें हमने क्या ले रखा है कार्बन टेट्राक्लोराइड के साथ। उसके बाद आती है ये भी रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, कोल्बे या कोल्बे स्मिट अभिक्रिया। इसमें सोडियम फिनॉक्साइड है, उसके ऊपर सी ओ टू का रिएक्शन कराओगे तो सी डबल ओ यहाँ आ जाएगा, बीच में ये आ गया, ये बन गया सोडियम फिनाइल कार्बोनेट। इसका पुनर्विन्यास होगा, ये एच वहाँ चला गया और सी डबल ओ एन यहाँ आ गया। सोडियम सैलिसाइलेट, यदि आप अम्लीय माध्यम में इसे रखोगे तो एन ए की जगह एच आ जाएगा, ये बन जाएगा सैलिसिलिक एसिड। इसे कहते हैं कोल्बे अभिक्रिया या कोल्बे स्मिट अभिक्रिया। उपयोग देखो अब इसके फिनॉल के, इसके उपयोग में कार्बनिक यौगिकों के निर्माण में, औषधियों व रंजकों के निर्माण में, विस्फोटक पदार्थ जैसे पीक्रिक एसिड बनाया, पूतिरोधी या जीवाणुनाशक के रूप में, स्याही के संरक्षण में।
यानी स्याही को खराब होने से बचाने में। तो अल्कोहल हो गया, फिनॉल हो गया, तीसरा पड़ाव इस चैप्टर का है ईथर। तीन चीज़ है ना इसमें, alcohol, phenol and ether. Ether जो है कैसे होते हैं, जब दो एल्काइल ग्रुप के बीच ओ हो, या जैसे C S three O C S three, जैसे C two H five O C two H five, जैसे C S three O C two H five, दोनों एल्काइल ग्रुप सेम भी हो सकते हैं, अलग अलग भी। एक तरफ एल्काइल एक तरफ एराइल ग्रुप भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है दोनों तरफ एराइल ग्रुप हो। ईथर का वर्गीकरण, सरल या सममित ईथर। सरल, इनमें ऑक्सीजन के दोनों ओर सेम एल्काइल ग्रुप प्रेजेंट होते हैं। देखो सेम है, दोनों तरफ सेम है एल्काइल ग्रुप, इन्हें कहते हैं सरल या सममित ईथर। मिश्रित या असममित ईथर, दोनों तरफ अलग अलग होंगे। देखो यहाँ मिथाइल है, यहाँ इथाइल है, इधर मिथाइल है, इधर प्रोपाइल है, इधर इथाइल है, इधर फिनाइल है, ठीक है। तो जब दोनों तरफ अलग अलग प्रकार के अल्काइल ग्रुप हों तो वो उसे कहते हैं मिश्रित या मिक्स्ड ईथर। एलिफेटिक ईथर, इसमें एलिफेटिक ईथर में दोनों तरफ एल्काइल ग्रुप होंगे। देखो चाहे सेम टाइप को हो चाहे अलग अलग हो, पर दोनों तरफ एल्काइल ग्रुप हैं तो इसका मतलब वो एलिफेटिक है। एरोमेटिक ईथर में क्या होता है, कोई सा एक एरोमेटिक ग्रुप आ जाता है। देखो ये फिनाइल है, कोई सा एक यहाँ इधर आ गया एरोमेटिक ग्रुप, दोनों तरफ ही आ गया, इसमें एरोमेटिक ग्रुप ये वाला आ गया। उसके बाद ईथर का नामकरण, साधारण पद्धति, एल्काइल एल्काइल ईथर, और एल्काइल के नाम ए बी सी डी के क्रम में लिखने हैं अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में। जैसे इसका नाम है मिथाइल मिथाइल ईथर, या आप इसे डाई मिथाइल ईथर ही कह दो, डाई मिथाइल ईथर कह सकते हो आप इसे, क्या कह सकते हो, डाई मिथाइल ईथर। आ जाओ आगे आ जाओ। जैसे इसे देखो, ये है मिथाइल इथाइल, तो ई पहले आता है तो इसका नाम इथाइल मिथाइल ईथर होगा, ना कि मिथाइल इथाइल ईथर। ये है आपका डाई इथाइल ईथर, और ये है आपका देखो इथाइल प्रोपाइल, ठीक है, इथाइल और नॉर्मल प्रोपाइल ईथर, क्योंकि प्रोपाइल तो नॉर्मल प्रोपाइल भी हो सकता है, आइसोप्रोपाइल भी। जैसे ये आइसोप्रोपाइल आ गया, इथाइल आइसोप्रोपाइल ईथर। अब इसे देखो, ये तो इथाइल मिथाइल है, ये फिनाइल है, एम पहले आता है पी बाद में, मिथाइल फिनाइल ईथर, इसे एनिसोल भी कहते हैं। आईयूपीएसी पद्धति कहती है नाम ऐसे लिखना है, एल्कोक्सी एल्केन, कम कार्बन वाला एल्कोक्सी, ज़्यादा कार्बन वाला एल्केन। जैसे आपका इधर एक एक ही कार्बन है, क्या कम ज़्यादा, इसे तो एल्कोक्सी, इसे तो कह दो एल्कोक्सी, इसे एल्केन, तो मिथॉक्सी मिथेन, एक कार्बन वाला एल्कोक्सी, एक कार्बन वाला ये एल्केन। अब देखो इधर ऑक्सीजन के इधर एक कार्बन है, इधर दो, तो कम कार्बन वाले को ऑक्सीजन के साथ लेकर एल्कोक्सी कह देना चाहिए। एक कार्बन वाला एल्कोक्सी मिथॉक्सी, दो कार्बन वाला एल्केन इथेन, मिथॉक्सी इथेन है इसका नाम। क्या नाम है, मिथॉक्सी इथेन।
नेक्स्ट देखना जरा, यह है आपका इथॉक्सी इथेन, यह है आपका देखो ज़्यादा कार्बन वाला एल्केन। हमें पता है कि ये मिथॉक्सी है, ये प्रोपेन है, पर मिथॉक्सी पहले कार्बन पर है तो वन मिथॉक्सी प्रोपेन कहेंगे हम इसे। देखो वन मिथॉक्सी प्रोपेन, और ये मिथॉक्सी ग्रुप दूसरे कार्बन पर है तो टू मिथॉक्सी प्रोपेन, आईयूपीएसी बात कर रहे हैं। और ये मिथॉक्सी ग्रुप दूसरे कार्बन पर है तो ये ये भी टू मिथॉक्सी प्रोपेन होगा, ये भी टू मिथॉक्सी प्रोपेन होगा। और ये ये है इथॉक्सी, इथॉक्सी, और ये तो बेंजीन है, आपको पता ही है, C six H five benzene ring ही तो होता है। तो इस तरीके से ये प्रैक्टिस नीचे है, इनकी प्रैक्टिस तो आप कर लेना। अब हम बात करते हैं समावयवता की, कि ईथर में समावयवता कौन सी देखने को हमें मिलती है। सबसे पहले क्रियात्मक समावयवता, अणुसूत्र एक जैसा होगा, क्रियात्मक समूह अलग अलग होगा। देखो इसमें ओ एच है और इसमें ओ है। ये तो एग्जाम्पल सबसे पहले सिखाया जाता है समावयवता में। मध्यावयवता, मध्यावयवता में क्या होता है, अणुसूत्र तो होता है समान, परंतु ऑक्सीजन के दोनों ओर कार्बन परमाणुओं की संख्या अलग अलग होती है। जैसे इस ऑक्सीजन के लेफ्ट साइड में दो हैं, जबकि इसके लेफ्ट साइड में एक है, है ना अलग अलग। इसके राइट साइड में दो हैं और इसके राइट साइड में तीन है, है ना अलग अलग। तो ये क्या है, एक दूसरे के मध्यावयवी हैं। फिर होती है स्थान या स्थिति समावयवता। स्थान या स्थिति समावयवता में अणुसूत्र तो समान होता है, परंतु ऑक्सीजन का स्थान होता है अलग अलग। ठीक है, देखो वन मिथॉक्सी और यहाँ two two methoxy, one methoxy, स्थान अलग अलग हो गया। और मध्यावयवता एक प्रकार की स्थान समावयवता ही होती है। मध्यावयवता को आप स्थान समावयवता भी कह सकते हो। फिर आता है हमारा ईथर के निर्माण की विधियां। ईथर को हम कैसे बना सकते हैं, अल्कोहल के निर्जलीकरण से। ये अल्कोहल है, ये अल्कोहल है। कंसंट्रेट H two S O four के साथ जब गर्म करोगे तो इसमें से एच टू ओ निकल जाएगा और आपको मिल जाएगा आर ओ आर ईथर। जैसे इसमें, इसमें और इसमें हमने यही करा है। उपरोक्त अभिक्रिया केवल प्राइमरी अल्कोहल ही देते हैं, सेकेंडरी या टर्सरी अल्कोहल इस अभिक्रिया से एल्कीन देते हैं। ये बात बताई थी अल्कोहल में। इस अभिक्रिया से मिश्रित ईथर भी बनाए जा सकते हैं। नेक्स्ट, अल्कोहल पर डाइजोमीथेन की क्रिया द्वारा, ये अल्कोहल है, ये डाइजोमीथेन है, C S three N two, N two निकल जाएगा और सी एस टू और एच सी एस थ्री, ये बन गया ईथर, बन गया ना। फिर है विलियमसन संश्लेषण द्वारा, इंपॉर्टेंट है ये रिएक्शन, देखो लिखा हुआ है इंपॉर्टेंट। ये एल्काइल हैलाइड है और ये है आपका सोडियम एल्कोक्साइड, एन ए एक्स निकल जाएगा, आर ओ आर बन जाएगा। ये नीचे के रिएक्शन सारे इसके एग्जाम्पल ही हैं। अच्छा, एक चीज़ ध्यान रखनी है आपको, ध्यान ये रखनी है कि टर्सरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड है हमारे पास, ये टर्सरी आर एक्स, इसका यदि आप, अ, C S three O N A sodium methoxide से रिएक्शन कराओगे तो ये निकल जाएगा, ठीक है, निकल गया। पर ऐसा भी होता है कि यहाँ से एच निकल जाता है, फिर यहाँ से एच और यहाँ से एच निकल गया और यहाँ से सी एस थ्री ओ है तो सी एस थ्री ओ एच भी बनेगा, और फिर यहाँ और यहाँ इसके बीच में आ जाएगा डबल बॉन्ड, ये आ गया। देखो टर्सरी आर एक्स ने दिया कोई ये रिएक्शन दिया ही नहीं है, यहाँ डबल बॉन्ड बना दिया। तो यहाँ लिखा हुआ है सेकेंडरी और टर्सरी आर एक्स से अच्छे परिणाम नहीं मिलते हैं। मिलने के नहीं, ईथर बनने का ही नहीं, जो सोच रहे हैं आप ईथर बन जाएगा, ईथर नहीं बनने का टर्सरी और सेकेंडरी और टर्सरी एल्काइल हैलाइड से। फिर एक नोट है, विलियमसन संश्लेषण में प्राइमरी एल्काइल हैलाइड की क्रियाशीलता का क्रम। सी एस थ्री एक्स सबसे बढ़िया रिएक्शन दिखाता है विलियमसन संश्लेषण में, और इथाइल हैलाइड उससे बेकार, और जितना कार्बन परमाणुओं की संख्या बढ़ेगी उतना ज़्यादा क्या होगा आपका आर एक्स विलियमसन संश्लेषण अभिक्रिया अच्छी नहीं दिखाएगा। और आर एक्स में विलोपन की प्रवृत्ति, विलोपन अभिक्रिया की, तो इसमें क्या होता है, टर्सरी आर एक्स सबसे बढ़िया दिखाता है रिएक्शन। अगला तरीका है आर एक्स को शुष्क सिल्वर ऑक्साइड के साथ गर्म करके। ये है एल्काइल हैलाइड और आप इसे सिल्वर ऑक्साइड के साथ गर्म करोगे तो ए जी एक्स निकल जाएगा और आर ओ आर बन गया ना ईथर। एक तरीका यह है ईथर बनाने का, जैसे इसका एक एग्जाम्पल दे रखा है, निम्न ईथर से उच्च ईथर का निर्माण, ठीक है, निम्न ईथर से उच्च ईथर का निर्माण लिखना चाहिए था यहाँ। यह है आपके पास एक ईथर जिसका हमने क्लोरो प्रोडक्ट ले रखा है, और ये है आपका Grignard C S three M G C L, M G C L two निकल जाएगा, इधर एक कार्बन था एक और बढ़ जाएगा, दो दो कार्बन वाला ईथर बन गया दोनों तरफ। ईथर के भौतिक गुण देखो, निम्न ईथर रंगहीन गैस या द्रव होते हैं, वाष्पशील व ज्वलनशील होते हैं, इनके क्वथनांक अल्कोहल से कम होते हैं क्योंकि इनमें हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं होते हैं। जल में कम विलय तथा कार्बनिक विलायकों में तो ज़्यादा घुलेंगे ही, जल से हल्के होते हैं। ईथर क्या होते हैं, पानी से हल्के, इनका घनत्व पानी से कम होता है। अब आ जाओ इनके रासायनिक गुणों पर। रासायनिक गुण, ईथर के रासायनिक गुण में हमें सीखना है ऑक्सीजन परमाणु के कारण अभिक्रियाएं, क्षारीय गुण। देखो ये ईथर है, ठंडा और कंसंट्रेट एच सी एल का जब भी रिएक्शन कराओगे ना तो क्या होगा, इसके पास लोन पेयर तो है ही, एक लोन पेयर दे देगा वो किसे, एच पॉजिटिव को, ये दे दिया, सी एल हो गया अलग, डाई इथाइल ऑक्सोनियम क्लोराइड बन गया, ठीक है। इसके जैसा ही रिएक्शन ये है, बिल्कुल सेम है। इथरेट का निर्माण, इथरेट का निर्माण कैसा होता है, ये ईथर है आर ओ आर। यदि आपको कोई ऐसा स्पीसीज मिल रहा है जिसके पास इलेक्ट्रॉन के जोड़े की कमी है, B F three boron trifluoride, तो ये लोन पेयर इसे दे सकता है, दे दिया उसे लोन पेयर, बोरोन ट्राईफ्लोराइड इथीरेट, ठीक है। ऐसा ही रिएक्शन सेम नीचे की तरफ है।
एल्काइल ग्रुप के कारण अभिक्रिया, ये सबसे पहले दहन, इसका भी दहन जब भी करोगे ना ऑक्सीजन के साथ गर्म करो, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और ऊष्मा भी लिख सकते हो आप उन सब में भी। हेलोजनीकरण C S three C H two O C H two C S three है, आपको पता है रिएक्शन अल्फा पोजीशन पर होनी है, यहाँ होगी यहाँ होगी, ठीक है। तो क्या होगा, एक एक मान लो आप सीधा रिएक्शन पूरा दिखा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। हमें पता है कि यहाँ दो हैं, एक तो यहाँ दिखा दो, एक यहाँ, इसलिए टू सी एल टू लिया, एक एच एक एच, यानी दो एच और दो सी एल, दो एच सी एल निकल गए। यहाँ सी एच सी एल आ जाएगा, यहाँ सी एच सी एल, ये देखो C H C L C H C L, alpha alpha dash di chloro di ethyl ether. ये ऐसा तब होता है जब अंधेरे में आप रिएक्शन कराते हो क्लोरीन की, और यदि आप प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरीन की रिएक्शन कराओगे तो तीन और दो पाँच, और तीन और दो पाँच और पाँच कितने हो गए दस, दस के दस हाइड्रोजन रिमूव हो जाएंगे यहाँ से। तो दस सी एल टू से रिएक्शन कराई, दस एच ये और दस सी एल, ये बीस है, सी एल दस दूनी बीस, और यहाँ भी पाँच के आगे सी एल और यहाँ भी पर क्लोरो डाई इथाइल ईथर मिल जाएगा आपको, पर chloro di ethyl ether. CO bond के कारण अभिक्रियाएं, जैसे जल अपघटन, डाइल्यूट एच टू एस ओ फोर से क्रिया भी कह सकते हो आप। यह है आर ओ आर डैश, यदि रिएक्शन कराओगे बॉन्ड टूट गया, यहाँ एच यहाँ ओ एच, आर ओ एच और आर डैश ओ एच, दो तरह के अल्कोहल बन गए। गर्म व कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर से क्रिया, ये आपका अल्कोहल है, सॉरी अल्कोहल नहीं ईथर, आर ओ आर। आप गर्म और कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर से रिएक्शन करोगे, ये बॉन्ड गया, ये बॉन्ड गया, इधर एच, इधर एच एस ओ फोर, इधर एच, इधर एच, एच एस ओ फोर, बीच में से क्या निकल गया H two O, R H S O four के दो अणु मिलेंगे। जैसे आप डाई इथाइल ईथर के साथ सेम रिएक्शन दिखा सकते हो, डाई इथाइल ईथर के साथ सेम रिएक्शन। ठंडे एच आई से क्रिया, ठंडे एच आई से क्रिया में क्या होगा, केवल एक बॉन्ड टूटेगा, इधर एच इधर आई, आर ओ एच आर आई, ठीक है, जैसे इसमें। और गर्म एच आई से क्रिया करोगे तो दोनों तरफ के बॉन्ड टूट जाएंगे, इधर एच इधर आई, इधर एच इधर आई, एच टू ओ निकल जाएगा, दो आर आई बनेंगे। ये हो गया गर्म एच आई से क्रिया। और पी सी एल फाइव से क्रिया तो आपको आती है, ऑक्सीजन के दोनों तरफ के बॉन्ड टूट जाएंगे। एसिटाइल क्लोराइड से क्रिया, C S three C O C L से जब भी क्रिया करोगे, एक तरफ सी एल जुड़ेगा, एक तरफ सी ओ सी एस थ्री, ये बॉन्ड गया, इधर सी एल इधर सी ओ सी एस थ्री, दो प्रोडक्ट मिल जाएंगे आपको। उसके बाद बेटे एसिटिक एनहाइड्राइड से क्रिया कर लोगे, एसिटिक एनहाइड्राइड ये होता है, आपको पता है ना, एक तरफ आर जुड़ेगा एक तरफ ओ आर, इधर आर जुड़ गया इधर O R, C S three C double O R, C S three C double O R, दोनों एल्काइल एसीटेट बनेंगे। जैसे इसके ऊपर रिएक्शन दिखा रखी है, डाई इथाइल ईथर हमारे कोर्स में है ना, तो रिएक्शन इसके ऊपर जरूर आनी चाहिए। निर्जलीकरण, ये हमारा डाई इथाइल ईथर है, एलुमिना के साथ गर्म करोगे तो यहाँ से एच, यहाँ से एच, यहाँ से ओ, ये बन जाएगा आपका प्रोडक्ट।
कार्बन मोनोऑक्साइड से क्रिया, बीच में जुड़ जाएगा, ये जुड़ गया बीच में, एस्टर बन गया, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। बस उपयोग देखो ईथर के, निश्चेतक के रूप में, प्रशीतक के रूप में, कार्बनिक विलायक के रूप में, कृत्रिम सुगंध बनाने में, अल्कोहल व ईथर के मिश्रण को पेट्रोल का काम करता है, जिसे हम कहते हैं नेटेलाइट, पेट्रोल की तरह इस्तेमाल करते हैं। ये है हमारा कंपाउंड डाई इथाइल ईथर। जितने रिएक्शन मैं यहाँ कराऊंगा ये सारे अभी हमने पढ़ लिए। डाई इथाइल ईथर या इथॉक्सी इथेन या C two H five O C two H five, निर्माण की विधियाँ। इथाइल अल्कोहल से, ये आपका इथाइल अल्कोहल है, ये भी इथाइल अल्कोहल है। कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर के साथ गर्म कर दो, एच टू ओ निकल जाएगा, बन गया प्रोडक्ट, ठीक है। ये इथाइल अल्कोहल है, ये इथाइल अल्कोहल है, एलुमिना के साथ गर्म कर दो तो भी वही बन जाएगा। ये इथाइल अल्कोहल है, ये है आपका डाइजो इथेन। एच बी एफ फोर की उपस्थिति में गर्म करोगे ये एन टू निकल जाएगा, और यहाँ भी आपका दोनों तरफ क्या आ जाएगा, इधर सी टू एच फाइव, इधर सी टू एच फोर था ना, एक एच ही है, ये बन जाएगा। एल्काइल हैलाइड से, ये है सी टू एल्काइल हैलाइड से, ये है C two H five O N A, sodium ethoxide है। क्या है? Sodium ethoxide. इसका रिएक्शन आप इथाइल आयोडाइड से कर दो, एन ए आई निकल जाएगा, सी टू एच फाइव यहाँ जुड़ जाएगा, बन जाएगा डाई इथाइल ईथर। ये ये भी वही है सेम रिएक्शन। प्रयोगशाला विधि, प्रयोगशाला विधि देखो, प्रयोगशाला विधि में क्या होता है कि आप एक गोल पेंदी वाला फ्लास्क लो और उसमें क्या करो, इथाइल अल्कोहल भरो, सांद्र एच टू एस ओ फोर भरो, ठीक है, और थोड़ा सा पानी भी चाहिए, बालू उष्मक पर डालकर उसे गर्म कर दो। गर्म करने से आपको डाई इथाइल ईथर की वाष्प मिलेगी, जिन्हें संघनित्र द्वारा ठंडा करके आप ग्राहक पात्र में एकत्र कर लोगे। ये चित्र आपको बनाना आना चाहिए। तो आपके पास C two H five O H है और C two H five O H है, कंसनट्रेट एच टू एस ओ फोर के साथ गर्म करना है, 140 डिग्री सी पर आपको डाई इथाइल ईथर मिल जाएगा। विधि लिख कर आनी है। सर्वप्रथम एक गोल पेंदी वाले फ्लास्क में इथाइल अल्कोहल व कंसनट्रेट एच टू एस ओ फोर को दो अनुपात एक के अनुपात में लेकर 140 डिग्री सी पर गर्म करते हैं, जिससे डाई इथाइल ईथर की वाष्प उत्पन्न होती है, जिसे जल संघनित्र द्वारा ठंडा करके द्रवित करते हैं तथा बर्फ में रखे ग्राहक पात्र में एकत्र करते हैं, क्योंकि ज़्यादा क्रियाशील होता है ना। इसे साफ करने का तरीका है शोधन। पहला, एन ए ओ एच से धोना। सबसे पहले हम जो हमें प्राप्त होगा उसे एन ए ओ एच से हम धो लेंगे, जिससे एच टू एस ओ फोर की अशुद्धि दूर हो जाएगी। फिर 50% कैल्शियम क्लोराइड विलयन में रखते हैं, जिससे इथाइल अल्कोहल व एच टू ओ की अशुद्धि दूर हो जाती है। फिर उसके बाद सोडियम के टुकड़े डालकर आसवन करते हैं, जिससे C two H five O H और पानी की अशुद्धि और ज़्यादा दूर हो जाती है। नमी वगैरह भी होती है ना उसमें। भौतिक गुण।
डाई इथाइल ईथर रंगहीन, वाष्पशील, ज्वलनशील तथा विशिष्ट गंध वाला द्रव है। इससे त्वचा पर ठंडक अनुभव होती है क्योंकि वाष्पशील है ना। जल में कम व कार्बनिक विलायकों में ज़्यादा घुलेगा, जल से हल्का है, सूंघने पर बेहोशी आने लगती है। रासायनिक गुण आ जाओ। डाइल्यूट H two S O four से क्रिया कर लोगे, एक तरफ का बॉन्ड टूटा। गर्म व कंसंट्रेट H two S O four से क्रिया, दोनों तरफ का बॉन्ड टूट गया। ये रिएक्शन अभी आई थी हमारे पास। ठंडे एच आई से क्रिया, एक तरफ का बॉन्ड टूटा, गर्म एच आई से दोनों तरफ का। पी सी एल फाइव से क्रिया आती है, रेड फास्फोरस और एच आई से क्रिया, दोनों तरफ के बॉन्ड तोड़ने हैं। और एसिटाइल क्लोराइड से क्रिया अभी सिखाया था, एसिटिक एनहाइड्राइड से भी सिखाया था, कार्बन मोनोऑक्साइड से भी सिखाया था, क्लोरीन से क्रिया भी सिखाया था। और ये आगे हमारे उपयोग, उपयोग तो पढ़ लोगे। कार्बनिक यौगिकों के निर्माण में कार्बनिक विलायक के रूप में, निश्चेतक के रूप में, प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में, सुगंधित पदार्थ एवं औषधियाँ बनाने में। अब इसके बाद अगला कंपाउंड है एनिसोल। एनिसोल क्या होता है? एनिसोल ऐसा होता है कि जब बेंजीन रिंग जो है हमारा उसके ऊपर जुड़ा है ओ सी एस थ्री, एनिसोल, इसे हम मिथाइल फिनाइल ईथर भी कहते हैं। बेंजीन रिंग है, ओ सी एस थ्री है, बेंजीन रिंग है, ओ सी एस थ्री है। बनाने की विधियाँ, ये है आपके पास sodium phenoxide, C S three I methyl iodide से रिएक्शन करा दो आप, एच आई निकल जाएगा, ओ सी एस थ्री जुड़ जाएगा। दूसरा है सोडियम फिनॉक्साइड है आपके पास, यदि आप इसका रिएक्शन डाई मिथाइल सल्फेट से करते हो, देखो C S three S O four, तो क्या निकलेगा, क्या निकलेगा यहाँ से एन ए और यहाँ से सी एस थ्री, ठीक है। तो क्या होगा हमारे पास, ये हो जाएगा C S three N A S O four और सी एस थ्री जुड़ जाएगा इसके साथ, बेंजीन रिंग ओ सी एस थ्री। और यदि फिनॉल है आपके पास और फिनॉल की डाइजोमीथेन से आप रिएक्शन कराते हो तो एन टू गैस निकल जाती है इसमें से, ये सी एस थ्री जुड़ेगा यहाँ, दो एच है एक ये रहा, ठीक है। एक नोट लिखा हुआ है कि यदि आपके पास ब्रोमोबेंजीन है और उसके ऊपर फिनॉल का रिएक्शन कराते हो तो आपको यहाँ जो है, और के ओ एच भी आपके पास होता है, तो आप इस रिएक्शन को ऐसे लिख सकते हो कि यहाँ एक तो के बी आर निकला और एक ओ एच और एच, एच टू ओ निकला और ये आपस में जुड़ गए दोनों, डाईफिनाइल ईथर बन गया। इसे कहते हैं उलमान अभिक्रिया। क्या कहते हैं? उलमान रिएक्शन। गुण देख लो, बनाने की विधि तो होगी एनिसोल की। गुण एच आई से क्रिया, एच आई से क्रिया तो कर ही लोगे, बॉन्ड गया इधर, एच इधर आई। इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया है, कहाँ कहाँ होंगी, कहाँ कहाँ होंगी देखो, ऑर्थो पोजीशन और पैरा पोजीशन पर रिएक्शन होगी। ये चीज़ सिखा रखी है कई बार आपको। देखो ब्रोमीनीकरण, ब्रोमीनीकरण में क्या होगा, या तो ये जो बी आर है वो यहाँ जुड़ेगा या तो यहाँ जुड़ेगा, और यदि आपने ब्रोमीन वाटर ले रखा है तो तीनों जगह रिएक्शन हो जाएगी आपकी, ये होगी तीनों जगह, और या तो यहाँ या तो यहाँ। ठीक है, डिफरेंस देखो क्या है दोनों में। यहाँ तो आपने ले रखा है F E B R three और यहाँ ले रखा है अध्रुवीय विलायक सी एच टू। ये सी एच टू की उपस्थिति में हुई, ये F E B R three की। F E B R three की उपस्थिति में होगी तो तीनों जगह हो जाएगी, और सी एच टू की उपस्थिति में या तो यहाँ बी आर या तो यहाँ। नाइट्रीकरण एच एन ओ थ्री से क्रिया करनी है, या तो एन ओ टू यहाँ जुड़ेगा या तो यहाँ, दो तरह के प्रोडक्ट का मिक्सचर मिलेगा आपको। सल्फोनीकरण में क्या होगा, आप सल्फ्यूरिक एसिड से सी एच टू की उपस्थिति में रिएक्शन कराओगे, एस ओ थ्री एच या तो यहाँ जुड़ेगा या तो यहाँ जुड़ेगा। फ्रीडल क्राफ्ट एल्किलीकरण में क्या होगा, या तो आपका सी एच थ्री यहाँ जुड़ेगा या तो यहाँ, दो तरह के प्रोडक्ट का मिक्सचर है। देखो ये रिएक्शन आनी चाहिए आपको, हर एक कंपाउंड में ये रिएक्शन है। उसके बाद है आपका फ्रीडल क्राफ्ट एसिलीकरण, सी ओ सी एच थ्री या तो यहाँ जुड़ेगा या तो यहाँ, दो तरह का मिश्रण मिला आपको। उपयोग इत्र बनाने में, फ्लेवर बनाने में, रंजक बनाने में, औषधियाँ बनाने में और विलायक बनाने में। ठीक है बेटे, तो बेटे ये हमने पूरे चैप्टर का रिवीजन कर लिया, अल्कोहल का भी, फिनॉल का भी और ईथर का भी। ये सात चैप्टर के one shot revision हमारे पूरे हो गए। अब अगले टर्न पर एक दो दिन बाद आठवां चैप्टर यानी आठवां यूनिट मिल जाएगा, फिर दो हमारे पास और बचेंगे, आठ नौ दस तीन बचे हैं ना, इनका भी बहुत जल्दी one shot revision आ जाएगा। उसके बाद करेंगे हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, ठीक है। और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ऐसा हो सकता है कि हम एप्लीकेशन पर ही कराएँ, इस बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी बहुत जल्दी, ठीक है। ऐसा कई बार हो जाता है कि बच्चे एक बारी में इतना रिवीजन नहीं कर पाते, तो थोड़ा तोड़ तोड़ के देख लिया करो लेक्चर को कि हमने जो है एक घंटे का अब देख लिया, एक घंटे का फिर देख लिया, या आधे घंटे का देख लिया, इस तरीके से कर लिया करो, ठीक है। तो best of luck for your board exam and thank you very much for watching this lecture. यदि आज का लेक्चर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो लेक्चर को लाइक ज़रूर कर देना। बस मेहनत और ईमानदारी से पढ़ाई करते रहो और अपने हैंड रिटन नोट्स बनाते रहो। तो thank you very much for watching this lecture. Okay, bye.